हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हो आप सब? मैं हूं आपके मैम इला क्रांति और आज मैं अपने सभी प्यारे बच्चों के लिए, कक्षा 10वीं के बच्चों के लिए लेकर के आई हूं भौतिक विज्ञान का हमारा चैप्टर, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन के बारे में। तो गाइस, सबसे पहले मेरे सभी प्यारे बच्चों का स्वागत करती हूं मैं आज के हमारे इस वीडियो में, जिसमें हम पूरा One Shot कवर करेंगे हमारे प्रकाश के परावर्तन तथा अपवर्तन चैप्टर का। बहुत ही मजेदार और इंपॉर्टेंट चैप्टर है हमारा ये कक्षा 10वीं में। आप सभी को इस चैप्टर से बहुत सारे क्वेश्चंस आप लोगों को एग्जाम में देखने के लिए मिलेंगे और कभी-कभी बच्चों को ये चैप्टर थोड़ा सा टफ भी लगता है, पर है मजेदार। बिल्कुल आपके आसपास होने वाली सारी चीजों के बारे में ही हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं। वैसे आप लोगों ने कक्षा 8वीं में भी प्रकाश के बारे में बहुत सारी चीजें जो है पहले इसके पहले पढ़ चुकी है, राइट? तो बिल्कुल उसके आगे अब हम डिटेल में इस चैप्टर को पूरा कक्षा 10वीं में जो है पढ़ने वाले हैं। जब आप लोग कक्षा 12वीं में जाओगे तो वहां पर भी आप लोगों को ये चैप्टर जो है बिल्कुल प्रकाशिकी के रूप में आप लोगों को ये अध्याय देखने के लिए मिलेगा। वहां पे आप लोगों को डिटेल में एक्सप्लेनेशन पढ़ना है। तो सभी बच्चों को मैं कहना चाहूंगी कि बिल्कुल आ, इस क्लास 10th में अगर आप अच्छे नंबर लेकर के आना चाहते हो, अगर आप जानना चाहते हो अपने आसपास के प्रकाश के बारे में, आ, मतलब प्रकाश की वजह से क्या होता है, कैसे आप लोग जो है इस पूरी रंग बिरंगी दुनिया को आप लोग देख रहे हो, जिसको आप आने वाले चैप्टर में पढ़ोगे, मानव नेत्र तथा रंग बिरंगा संसार, कि अपने आंखों के इस्तेमाल से ये रंग बिरंगा संसार आप देख पा रहे हो, वो सिर्फ और सिर्फ प्रकाश की वजह से देख पा रहे हो। तो पूरा डिटेल हम लोग इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो जल्दी से फटाफट सारे बच्चे क्लास में ज्वाइन हो जाएंगे। इस वीडियो की लिंक अपने सारे दोस्तों को शेयर कर देंगे, WhatsApp में, Instagram में, Telegram में, सब बच्चों को, सब दोस्तों को बुला लेंगे। फटाफट से हम इस सेशन को शुरू करते हैं, जिसमें हम ये पूरा चैप्टर एक शॉट में जो है खत्म कर देंगे, राइट। भेज दिया सभी ने वीडियो का लिंक, सारे दोस्तों को भेज दिया, तो जल्दी से थम्स अप दिखा देंगे। बिल्कुल वीडियो की कमेंट बॉक्स में आप लोगों को सभी बच्चों को थम्स अप दिखा देना है। Very good, very good, very good. जो बच्चे नए हैं हमारे इस चैनल पर, इस चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे, बेल आइकॉन जरूर हिट करेंगे ताकि आप लोगों को सारी क्लासेस की, सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन टाइमली मिलती रहे। चलो अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा प्रकाश का परावर्तन तथा अपवर्तन, ठीक है। तो भाई एक बात बताओ, आप मेरे को देख पा रहे हो, ठीक है, आप जो है अपने आसपास सारी दुनिया को आप देख पा रहे हो, कैसे, क्यों, क्या कारण है जिसके कारण आप लोग देख पा रहे हो? अच्छा एक बात बताओ, दिन के समय में आप किसी भी चीज को बहुत ही आसानी से देख लेते हो, राइट। जब रात का समय होता है तो आपको कुछ दिखाई नहीं देता, क्यों नहीं दिखाई देता, क्या कारण है इसका? तो भाई इन सभी का एक ही कारण है, प्रकाश। तो हम लोगों को जब दिन में रोशनी मिलती है तो हमारा मुख्य स्रोत क्या होता है प्रकाश का? आप लोग देख पा रहे हैं यहाँ पर डायग्राम में बिल्कुल यहाँ पर सूर्य का चित्र बना हुआ है, यहाँ पर पृथ्वी है और चंद्रमा है। तो भाई हमारा, हमारे पास जो ऊर्जा और प्रकाश दोनों के लिए ही एक मुख्य स्रोत है, प्राकृतिक स्रोत है क्या? सूर्य। तो दिन के समय में क्या होता है, जैसे ही सूर्योदय होता है सुबह सुबह, उसके बाद से हम लोगों को जैसे ही प्रकाश जो है हमारी पृथ्वी तक पहुंचना शुरू करता है, हमको सारी चीजें जो है एकदम आसानी से आराम से हम लोगों को सभी चीजें क्लियर दिखाई देती है। जैसे ही शाम ढलने लगती है, अंधेरा होने लगता है, उसके बाद हम लोगों को क्या करना पड़ता है, अपने घरों के लाइट्स ऑन करने पड़ते हैं। बिल्कुल सड़कों पर क्या होता है, सड़कों पर जो है लाइट्स जो लगी होती है वो लाइट जो है ऑन करने पड़ते हैं, तभी जाकर के हम लोगों को क्या होती है, चीजें दिखाई देती है। तो दिन में तो हम लोग प्राकृतिक प्रकाश के कारण सारी चीजों को देख पाते हैं। रात को जब हम लोग को देखना होता है तो वहां पर हम किसका इस्तेमाल करते हैं, विद्युत इस्तेमाल, विद्युत का इस्तेमाल करते हैं, जिसके बारे में भी आप आगे आने वाले चैप्टर में विद्युत के बारे में भी आप लोगों ने, आप लोग पढ़ने वाले हो, या हो सकता है कि आप लोगों ने विद्युत चैप्टर पढ़ लिया हो, तो बिल्कुल उस चैप्टर में हम लोग पढ़ते हैं, जिससे हम लोगों को क्या मिलती, प्रकाश ऊर्जा मिलती है। हमारे बल्ब जो है जलते हैं, मतलब दिमाग का तो बल्ब जलता ही जलता है, साथ ही साथ जो है हमारे चारों तरफ की जब लाइट जलती है तो प्रकाश की वजह से जो है हम लोगों को सारी चीजें दिखाई दे पाती है। और बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो ये जो लाइंस यहाँ से निकल रही है इनको जो है प्रकाश की किरण बोलते हैं, अंग्रेजी में हम बोलते हैं इनको रे। तो बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो ये व्हाइट कलर की जो लाइंस बनी हुई है यहाँ पर जो है प्रकाश की किरणें सीधी रेखा में गमन करती है, ये भी आप लोगों को दिखाई दे रहा होगा, क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। और यहाँ पर आप लोग ये जो सीधी सरल रेखा में जो गति करती हुई प्रकाश की किरण आप लोग देख रहे हो, बिल्कुल जो है ये जो है आप लोग लिख सकते हो यहाँ पर कि यहाँ पर प्रकाश जो है कैसे गति करता है, सरल रेखा में गति करता है। और बिल्कुल ये जो है प्रकाश का गुण होता है और ये बहुत ही बहुत ही अधिक चाल से एकदम हाई स्पीड से चलता है, ठीक है। तभी तो मतलब जैसे ही सूर्योदय होता है सारा प्रकाश किरण हमारे तक के पहुंच पाता है और हम लोगों को सारी वस्तुएं प्रकाश के कारण ही दिखाई दे पाती है। तो मैं बताना चाहूंगी कि प्रकाश का जो चाल होता है, प्रकाश की जो चाल होती है, ठीक है, प्रकाश की चाल इसको हम प्रदर्शित करते हैं किससे, प्रकाश की चाल को हम प्रदर्शित करते हैं सी अक्षर से, ठीक है। और इसका मान कितना होता है, तो इसका मान होता है भाई तीन गुणा दस की घात आठ मीटर प्रति सेकंड का, ठीक है। तो ये प्रकाश का स्पीड है, इतनी तेजी से जो है प्रकाश बिल्कुल सूर्य से हमारी नजरों तक के पहुंच पाते हैं। अगर किसी साधारण बल्ब से भी प्रकाश उत्पन्न हो रहा है तो वहां पर भी प्रकाश की चाल जो है बिल्कुल यही रहेगी। तो जहां पर भी होगा प्रकाश की चाल बिल्कुल वही रहेगी। तो आप लोग देख पा रहे हो कि सूर्य से पृथ्वी पर इस तरह से जो है जो हिस्सा प्रकाशित हो पा रहा है, तो जिस हिस्से में प्रकाश यहाँ पर आ रहे हैं वो हिस्सा दिन कहलाता है। तो यहाँ पर का ये हिस्सा क्या है, दिन है। और इसके पीछे का हिस्सा जहां पर जो सूर्य का प्रकाश नहीं पड़ पा रहा है, ये जो हिस्सा होता है रात होता है। बिल्कुल हमारी पृथ्वी जो है घूर्णन गति करती रहती है और बिल्कुल जो हिस्से में जो है सूर्य का प्रकाश आता है उस हिस्से में जो है दिन होता है, जो पीछे का हिस्सा होता है वो रात होता है। और बिल्कुल हम अपनी पृथ्वी से इस चंद्रमा को भी देख पाते हैं, बहुत सारे सितारों को देख पाते हैं। तो बिल्कुल इसीलिए देख पाते हैं कि भाई सूर्य ही जो है हमारे ब्रह्मांड में एक प्रकाश का मुख्य स्रोत है, जिसकी वजह से यहाँ पर पृथ्वी पर तो प्रकाश पड़ रहा है, परंतु साथ ही साथ यहाँ पर चंद्रमा पर भी प्रकाश पड़ रहा है। पर जो है मतलब प्रकाश यहाँ पर देखो पृथ्वी क्या कर रही है, इसको अपने अंदर जो है बिल्कुल ले जा रही है, जो है ऑब्जर्व कर ले रही है, सोख ले रही है, ठीक है। आप यहाँ पर देख रहे हो चंद्रमा की ये जो सतह है, तो चंद्रमा की सतह से यहाँ पर क्या हो रहा है, चंद्रमा की सतह से यहाँ पर प्रकाश का जो है परावर्तन हो पा रहा है, ठीक है, प्रकाश का जो है परावर्तन हो पा रहा है। इस घटना को हम परावर्तन कहते हैं और इसके बारे में हम लोग पूरा डिटेल में इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं कि प्रकाश का परावर्तन किसको कहते हैं। यही हमारा मेन टॉपिक है। बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो कि सूर्य की किरण जो है चंद्रमा पर वहां टकरा रही है और चंद्रमा की सतह से टकराकर पृथ्वी पर वापस आ रही है। तो या इस तरह से ये क्या हो गया, हम लोगों को चंद्रमा के दिखाई देने का कारण हो गया। इसका मतलब जैसे हम लोगों को पृथ्वी से चंद्रमा दिखाई देती है, प्रकाश वहां चंद्रमा की सतह पर टकराकर वापस आती है हमारे पृथ्वी पर। जो पृथ्वी पर रहता है वो क्या है, रात के समय में बिल्कुल क्या कर पाता है, यहाँ पर रात के समय में चंद्रमा को जो है देख पाता है। इसका मतलब क्या हुआ कि दुनिया में जितनी भी चीजें हम लोगों को दिखाई दे रही है, ये रंग बिरंगा संसार या कुछ भी जो भी चीज हमको दिखाई दे रहा है, तो बिल्कुल वो किसके कारण दिखाई दे पा रहा है, तो इस प्रकाश के परावर्तन के कारण ही दिखाई दे पा रहा है, जिसके बारे में हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं कि प्रकाश का परावर्तन जो है क्या होता है। तो बिल्कुल प्रकाश का परावर्तन हम डिटेल में पढ़ेंगे, पर उससे पहले देख लेते हैं कि इस पूरे चैप्टर में हम लोग कौन कौन से टॉपिक जो है कवर करने वाले हैं। तो प्रकाश का परावर्तन बेसिक पढ़ेंगे, किस तरह की सतहों में प्रकाश का परावर्तन होता है, तो समतल सतह, गोलीय सतह, जिसमें हम गोलीय सतह को गोलीय दर्पण कहते हैं, इसके बारे में हम पूरा डिटेल में चर्चा करेंगे कि किस तरह से इस गोलीय सतह से जो क्या होगा, गोलीय दर्पण से जो है प्रतिबिंब किरण आरेख बनेगा, उसका साइज कैसा होगा, छोटा होगा, बड़ा होगा, वास्तविक होगा, आभासी होगा, पूरा डिटेल में हम आरेख चित्र जो है पढ़ने वाले हैं। और इसके बाद हम पढ़ेंगे गोलीय दर्पण द्वारा परावर्तन के लिए चिन्ह परिपाटी की, जब हम लोगों को इस तरह से जो है कैलकुलेशन करना हो कि कितने साइज का जो है हमारा प्रतिबिंब बनता है, प्रतिबिंब क्या होता है, सारी चीजें हम लोग पढ़ेंगे। तो उसके लिए चिन्ह परिपाटी भी आप लोगों को आएगी। आगे देखेंगे कि क्या होता है। दर्पण सूत्र और आवर्धन के बारे में पढ़ेंगे कि जब मान लो कि परावर्तन होता है तो बिल्कुल किसी दर्पण की तरह की सतह से ही परावर्तन होगा, तो वहां पर मतलब उसका सूत्र क्या होगा कि जो हम गणितीय रूप में गणना करेंगे, कैलकुलेशन करेंगे, तो वो हम कैसे निकालेंगे, ये हम लोग दर्पण सूत्र में देखते हैं। आवर्धन का मतलब होता है विस्तार। तो जब मान लो कि दर्पण में क्या होता है, दर्पण से जो है सतह से टकराकर प्रकाश की किरणें हमारी आंखों में जब पड़ती है, तो जब परावर्तन होता है तो जो प्रतिबिंब हमारी आंखों में बनता है, ठीक है, जो प्रतिबिंब बनता है किसी भी वस्तु का, तो उसका विस्तार कैसा होता है, बड़ा होता है, छोटा होता है, आभासी होता है, ये सारी चीजें हम लोग जो है यहाँ पर आवर्धन में पढ़ने वाले हैं। प्रकाश का अपवर्तन, ये हमारा जो है नेक्स्ट टॉपिक होगा। जैसे हम प्रकाश का परावर्तन पढ़ रहे थे, वैसे ही हम इसके बाद प्रकाश का अपवर्तन पढ़ेंगे।
और अपवर्तन में बिल्कुल हम लोग देखेंगे कि अपवर्तन के कारण किस तरह से हम लोगों को प्रतिबिंब बनता है, कैसा दिखाई देता है, इसमें पूरा अपवर्तनांक का डिटेल पढ़ने वाले हैं हम लोग। क्या होता है अपवर्तनांक बिल्कुल हम पढ़ेंगे जब हमारा टॉपिक आएगा। तो जैसे हम लोगों ने गोलीय दर्पण पढ़ा उसी तरीके से हम लोग यहाँ पर जो है गोलीय लेंस के बारे में पढ़ेंगे और उसके कारण किस तरह से किरण आरेख बनता है, इसकी पूरी डिटेल जो है हम इस चैप्टर में पढ़ने वाले हैं, ठीक है। इसके बाद लेंस के द्वारा प्रतिबिंब कैसे बनता है ये पूरा हम डिटेल में पढ़ेंगे, कितने प्रकार के लेंस होते हैं, लेंस का प्रतिबिंब आरेख कैसा बनता है, और इसके लिए भी हम लोगों को क्या पढ़नी है, चिन्ह परिपाटी पढ़नी है, जैसे हम लोगों ने दर्पण के लिए पढ़ा है और बिल्कुल दर्पण सूत्र जैसे हम लोगों ने पढ़ा उसी तरह से हम लोगों को यहाँ पर लेंस सूत्र भी पढ़ना होगा। और जो है लेंस के द्वारा जब प्रतिबिंब बनता है तो उसका आवर्धन या विस्तार कैसा होता है, छोटा बड़ा, किस साइज का होता है, आकार का होता है, और उसके लिए सूत्र क्या है, अगर हमारे पास केवल सूत्र है तो हम कैसे ज्ञात कर सकते हैं, विभिन्न मतलब जितने भी हम लोगों को जो है मान दिए गए दिए गए मान है उनसे कैसे हम ज्ञात कर सकते हैं, ये पूरा हम डिटेल में चर्चा करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं हम प्रकाश का परावर्तन। तो वैसे तो मैंने आप लोगों को बिल्कुल इंट्रोडक्शन में ही बता दिया था कि प्रकाश का परावर्तन ऐसी घटना है जिसकी वजह से हम पूरे इस रंग बिरंगे संसार को देखने वाले हैं। जैसे कि आगे चल के आप लोग आने वाले चैप्टर में मानव नेत्र या रंग बिरंगा संसार आप पढ़ते हो, ठीक है, तो बिल्कुल वो रंग बिरंगा जो संसार है बिल्कुल हमें जो दिखाई दे पा रहा है, सीधी सीधी बात है कि वो केवल और केवल प्रकाश के कारण ही दिखाई दे पा रहा है और प्रकाश किसी सतह से परावर्तित होकर के वापस हमारी आंखों पर पड़ता है, जिसकी वजह से हमें क्या होता है, कोई भी वस्तु दिखाई देती है। रात के समय कोई भी प्रकाश नहीं होता तो कोई परावर्तन भी होगा नहीं होगा और ना ही कोई अपवर्तन होगा। तो बिना प्रकाश के परावर्तन और अपवर्तन भी संभव नहीं है। तो भाई इसको हम लोग जो है वीडियो के माध्यम से बिल्कुल डिटेल में हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं कि प्रकाश का परावर्तन होता कैसे है। तो जैसे कि मैंने आप लोगों को प्रकाश के परावर्तन के लिए प्रकाश का जो मुख्य सोर्स है, मैंने क्या बताया कि सूर्य जो है प्रकाश का बिल्कुल मुख्य सोर्स होता है। तो यहाँ पर जो है हम एक बल्ब को प्रकाश के सोर्स के रूप में ले रहे हैं कि यहाँ पर इस बल्ब से जो है बिल्कुल प्रकाश की सीधी रेखाएं, सरल रेखा, प्रकाश की किरणें बिल्कुल किरणें निकल रही होती है और ये किरण जो है बिल्कुल सरल रेखा में निकल रही होती है इस बल्ब से। और जब प्रकाश की किरण जो है देखो ये देखो ये बिल्कुल जो है एक दूसरे के समानांतर लाइन में निकल रही है और देखो यहाँ पर किसी पिंड, किसी वस्तु पर यहाँ पर जब पड़ रही है, ठीक है, तो किसी वस्तु पर जब हम यहाँ पड़ रही है तो प्रकाश की वजह से जो है ये वस्तु हमें क्या दिखाई देगी, ये वस्तु जो है हमें दिखाई देगी। और बिल्कुल अगले अध्याय में जो है आप इसके कलर के बारे में भी पढ़ोगे कि किस कलर का क्यों दिखाई देता है और विभिन्न सतहों पर निर्भर करता है कि कैसा दिखाई देगा। मतलब कि देखो कुछ सतहें क्या करती है, बिल्कुल इसको अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेती है मेटल की सतह, और बिल्कुल इस तरह की सतहें जो है बिल्कुल हमारी आंखों में क्या करती है, उसको परावर्तित करती है। जैसे यहाँ पर कांच लिया गया है, ठीक है, कांच ये कांच ऐसा कांच है जो पारदर्शी नहीं है, ठीक है, ये बिल्कुल भी कैसा नहीं है, ये कांच जो है पारदर्शी नहीं है, पारदर्शी ना होकर के ये कैसा है, चिकना सतह है, इसके पीछे जो है सिल्वर की परत चढ़ा दी गई है, जिसकी वजह से सामने ऊपर का हिस्सा क्या दिखाई दे रहा है। फिर से इस वीडियो को मैं थोड़ा पीछे करती हूँ, ठीक है, चिकना सतह है ये बिल्कुल, जिसके पीछे क्या कर दिया गया है, इसके पीछे जो है बिल्कुल पॉलिश कर दिया गया है और पॉलिश पॉलिश की वजह से ये सतह चमकीली दिखाई दे रही है। और यहाँ पर देख पा रहे हो कि जो प्रकाश की समानांतर किरणें हैं, ठीक है, फिर से दिखाई दे रही हूं, दिखा रही हूं आप लोगों को, यहाँ पे ये देख लो, ये क्या हुआ, ये बिल्कुल अलग अलग जो है वस्तुओं पर प्रकाश की किरण पड़ रही है। ये जो है मेटल की तरह की वस्तुओं पर जब पड़ रही है तो ये बिल्कुल मेटल भी चमकती है क्योंकि उसका सतह उसी तरीके का होता है, पर लकड़ी की सतह जो है बिल्कुल चमकती नहीं है। क्यों नहीं चमकती है? क्योंकि वो अपने अंदर क्या करती है, प्रकाश की किरणों को सोख लेती है, जबकि यहाँ पर जो मेटल की सतह है क्या करती है, परावर्तित करती है। तो ये परावर्तन क्या होता है इसको हम डिटेल में अभी जब समझेंगे तो हम लोग क्या लेंगे, हम लोग लेंगे एक दर्पण लेंगे, ठीक है, एक दर्पण लेंगे। बिल्कुल दर्पण जब हम लोग लेंगे तो वहां पर पीछे के सतह में सिल्वर कलर की पॉलिश चढ़ी होती है और इस सिल्वर कलर की पॉलिश चढ़ी होने के कारण इसका ऊपरी सतह चमकीला दिखाई देता है। प्रकाश की किरणें इस तरह से देखो समानांतर यहाँ पर जब आपतित होती है तो यहाँ पर दर्पण के किसी बिंदु से क्या होती है, ये एक बिंदु से क्या होती है, परावर्तित होती है और परावर्तित होकर के क्या दिखाई देती है, बिल्कुल जो है परावर्तित होकर के जो भी वस्तुएं हैं वो हम लोगों को, मतलब कि जो भी प्रतिबिंब है यहाँ पर हम लोगों को किसी भी वस्तु का क्या दिखाई देता है, प्रतिबिंब दिखाई देता है, ठीक है। तो प्रतिबिंब क्यों दिखाई दे रहा है यहाँ पर? जब मतलब प्रकाश किरण अपने अंदर सोख लेती है तब वहां पर हमें उस सतह पर कोई भी प्रतिबिंब नहीं दिखाई देगा। पर आप लोगों ने देखा होगा घर में जो आपके बर्तन रखे होते हैं, ठीक है, तो घरों में जो बर्तन रखे होते हैं जैसे कि थाली मान लो कि उसमें आप लोगों को अपना प्रतिबिंब बिल्कुल दिखाई देता है और ये निर्भर करता है कि वह किस तरह की सतह है। थाली में एकदम बहुत अच्छे से नहीं दिखाई देता है, परंतु अगर आप लोग जो है मतलब कोई भी तरह का अगर दर्पण लोगे तो आप लोगों को उसमें बहुत ही अच्छे से प्रतिबिंब दिखाई देगा। प्रकाश का परावर्तन का परिभाषा बिल्कुल मैं आप लोगों को नोट करवा दूंगी, पर आगे हम लोग जो है और चीजें देख लेते हैं कि किस तरह से यहाँ पर किरण जो है आपतित होगी, फिर परावर्तित होगी और ये जो बिंदु होगा तो आप लोग देख पा रहे हो ये जो आपतित हो रही है यहाँ पर प्रकाश, इसको हम बोलते हैं क्या, आपतित किरण बोलते हैं, ठीक है, क्या बोलते हैं इसको हम, आपतित किरण। और यहाँ पर एक सीधी लाइन खींचते हैं, इसको हम अभिलंब बोलते हैं और इस अभिलंब से आपतित किरण के बीच में जो कोण बनता है उसको आपतन कोण। ठीक इसी तरह से यहाँ पर ये वाली लाइन जो वापस जा रही होती है परावर्तन के पश्चात, इसको परावर्तित किरण बोलते हैं और अभिलंब से परावर्तित किरण के बीच का कोण जो है परावर्तन कोण कहलाता है, आई और आर से प्रदर्शित करते हैं। इसका रेखा चित्र डायग्राम मैं आप लोगों को पूरा बता दूंगी। और यहाँ पर जो है इसके दो नियम भी होते हैं, तो इसके दो नियम आप लोग यहाँ पर वीडियो में देख लेना और बिल्कुल आप लोगों को जो है मैं स्लाइड्स में भी आप लोगों को दिखाऊंगी कि कैसे आप लोगों को ये रेखा चित्र बनाना है। आप लोग देख पा रहे हो कि बीच में हम लोगों ने जो है बिल्कुल सतह के अभिलंबवत, ठीक है, सतह के अभिलंबवत मतलब कि 90 डिग्री के कोण पे हम लोगों ने एक लाइन खींची है यहाँ पर, और इस लाइन से हम लोगों ने आपतित किरण के साथ एक कोण देखा, परावर्तित किरण के साथ एक कोण देखा, और ये दोनों कोण आप लोगों को दिखाई दे रहे होंगे कि एक दूसरे के बराबर है। आपतित कोण जो है परावर्त, आपतन कोण जो है परावर्तन कोण के यहाँ पर बराबर है। तो ये जो है परावर्तन का पहला नियम होता है और इसको हम और डिटेल में पढ़ेंगे, पर एक ये वीडियो को हम पहले पूरा देख लेते हैं, बिल्कुल समझ लेते हैं। देखो वीडियो के माध्यम से आपको समझाने का कारण बस एक ही है, ताकि आप क्या कर पाओ, बिल्कुल ताकि आप इमेजिन कर पाओ, है ना, आप चीजों को जो है अपनी आंखों में जो है बिल्कुल मतलब आंखों से जब देखोगे होता हुआ तब आप लोगों को बहुत अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर होगा। दूसरा यहाँ पर जो है बिल्कुल आप लोग देखोगे दूसरे वाले जो लॉ है, नियम जो है, दूसरे वाले नियम में ये बिल्कुल तीनों लाइंस जो है एक ही सतह पर स्थित होती है, ये आप लोगों को दिखाई दे रहा है। तो ये वाला इमेज मैं बिल्कुल पॉज करके आपको दिखाती हूँ, ठीक है, ये इमेज आप बिल्कुल पॉज करके देख लो। इसको जब मैं थ्योरी में पढ़ाऊंगी तो बिल्कुल आप लोगों को ये जो है क्लियर होना चाहिए। देख पा रहे हो हो क्या रहा है, इसके कहने का मतलब ये है कि जो आपतित किरण यहाँ पर सतह पर आ रही है, चमकीली सतह पर, मतलब कि दर्पण कर, और इससे टकरा करके जो वापस जा रही है, देखो अगर वो चमकीली सतह नहीं होगी तो क्या होगी, वो अपने अंदर जो है किरण को सोख लेगी, पर चमकीली सतह है इसका मतलब क्या करेगी, वो बिल्कुल इस तरह से परावर्तित करेगी, ठीक है। तो जब ये सोख लेगी तब भी हम लोगों को प्रकाश के किरण की वजह से ही क्या दिखाई देता है, कोई भी वस्तु दिखाई देता है। और जब ये जो है वा, वा, वापस से इसको भेज देती है, परावर्तित कर देती है, तो बिल्कुल यहां पर भी हम लोगों को क्या दिखाई देता है, उसका प्रतिबिंब भी दिखाई देता है। क्या दिखाई देता है, उसका प्रतिबिंब भी दिखाई देता है, बिल्कुल। और इसका पहला नियम हम लोगों ने देखा वीडियो में, ये दूसरा नियम आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर ये तीनों जो है, ये अभिलंब जो हम लोगों ने खींचा है, आपतित किरण और परावर्तित किरण, ठीक है, ये तीनों क्या है, एक ही सतह पर दिखाई दे रहे हैं। तो बिल्कुल आप लोगों को यहाँ पर एक ब्लू कलर का इमेज दिखाई दे रहा है, धुंधला सा बिल्कुल झिल्ली की तरह आप लोगों को दिखाई दे रहा है। ये दर्शा रहा है कि एक ही सतह पर तीनों उपस्थित होते हैं, ये नियम है, ऐसा होना फिक्स है, ठीक है। तो ये तो आप लोगों ने देख लिया। इस चीज को और अच्छे से जो है एक और वीडियो के नाम माध्यम से जो है हम इस प्रकाश के परावर्तन को बिल्कुल यहां पर समझते हैं। देखो बिल्कुल यहां पर ठीक उसी तरीके से क्या लिया गया है, एक दर्पण लिया गया है। क्या लिया गया है, एक दर्पण लिया गया है। और इस दर्पण में क्या दिखाया जाएगा आप लोगों को, देखो कैसे होता है, एक बार मैं आप लोगों को और दिखाना चाहूंगी। यहां पर देख लो, ठीक है। चलो यहां पर एक टॉर्च से हम लोगों ने क्या किया, बिल्कुल एक टॉर्च से हम लोगों ने इस दर्पण की सतह पर जो है एक किरण भेजी, प्रकाश की किरण भेजी, वो जो है यहाँ पर एक बिंदु से टकरा करके वापस से क्या हो गई, परावर्तित हो गई, ठीक है। और बिल्कुल, और इसके ही इस परावर्तन के नियम भी हैं।
तो इस नियम में आप लोग इस वीडियो में भी देख पा रहे हो कि किस तरह से जो आपतन कोण और परावर्तन कोण यहाँ पर बन रहा है वो क्या है, दोनों ही एक जैसा यहाँ पर बनता हुआ बिल्कुल दिखाई दे रहा है। बिल्कुल आप लोगों को बिल्कुल क्लियर हो गया होगा, आप लोगों को टॉर्च देख करके बिल्कुल ही क्लियर हो गया होगा। और यहाँ पर आप लोग देखो कि जब हम लोग जो है इस तरह से जब दर्पण में देख रहे हैं तो हम लोगों को एक नियमित प्रतिबिंब दिखाई दे रहा था। बिल्कुल एक बार वापस से दिखाती हूँ आप लोगों को, यहाँ देखना, हाँ ध्यान से देखो, बिल्कुल नियमित परावर्तन, दर्पण पर यहाँ पर प्रकाश की किरण पड़ रही है तो हम लोगों को जैसे अपने आप को जब हम दर्पण में देखते हैं तो हम लोग को एक बार एकदम बराबर क्लियर दिखाई देता है। पर वहीं पर अगर आप थाली पर देखोगे या फिर किसी ऐसे सरफेस पर देखोगे जो खुरदुरी सतह होगी तो यहाँ पर क्या होता है, अनियमित परावर्तन होता है और हम लोगों को जो प्रतिबिंब है वो पूरा एक जैसा दिखाई नहीं देता है, बिल्कुल एक जैसा दिखाई नहीं देता है। यहाँ पर जिस बिंदु पर जो है प्रकाश किरण आती है इसको हम आपतन बिंदु बोलते हैं और बिल्कुल इसी बिंदु से क्या होती है, प्रकाश जो है परावर्तित होती है और इस आपतन बिंदु के अभिलंबवत मतलब कि 90 डिग्री पर ही हम क्या बनाते हैं, अभिलंब बनाते हैं, इसको नॉर्मल भी कहा जाता है। और इससे ही हम लोग क्या करते हैं, आपतन कोण देखते हैं कि कितना आपतन कोण इस आपतित किरण के साथ बन पा रहा है और कितना परावर्तन कोण इस परावर्तित किरण के साथ बन रहा है, यही हम लोग क्या करते हैं, बिल्कुल चेक करते हैं। तो बिल्कुल मैंने आप लोगों को जो है वीडियो के माध्यम से बहुत ही आसानी से मैंने जो है आप लोगों को दिखाया और ये सारी चीजें आप लोगों को प्रकाश के परावर्तन के बारे में बिल्कुल समझ आ पा रही होगी। तो जैसे कि अगर आप लोगों को परीक्षा में पूछेगा कि प्रकाश का परावर्तन क्या होता है तो बिल्कुल आप उसकी परिभाषा यहाँ पर लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो कि जब प्रकाश की किरण किसी एक माध्यम से संचरित होती हुई, ठीक है, एक माध्यम से मतलब कि या तो वायु होगा या तो कुछ होगा, कोई भी एक माध्यम होगा, ठीक है। दो माध्यम कब आएंगे, जब हम प्रकाश के अपवर्तन की बात करेंगे तो वहां पर दो माध्यम की बात होगी। तो यहां पर सिर्फ हम किसकी बात कर रहे हैं, परावर्तन में एक माध्यम की बात कर रहे हैं। तो जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से संचरित होती है और किसी अपारदर्शी तल, तो अपारदर्शी तल का मतलब यह है, देखो पारदर्शी तल का मतलब आर पार चला जाएगा, प्रकाश का किरण कैसे चला जाएगा, आर पार चला जाएगा। जैसे कि आप लोगों ने गाड़ी का कांच देखा होगा तो वहां से क्या होता है, प्रकाश किरण आर पार चला जाता है, हम लोगों को परावर्तित होकर के प्रतिबिंब दिखाई नहीं देता। पर गाड़ी के साइड के मिरर में या फिर गाड़ी के अंदर का जो मिरर होता है, बिल्कुल अगर आप जो है टू व्हीलर्स की बात करोगे तो साइड में जो मिरर्स लगे होते हैं तो वहां पर हम लोगों को क्या दिखाई देता है, बिल्कुल प्रतिबिंब दिखाई देता है। अपने घरों के मिरर पे जिसमें बिल्कुल हम जो है रेडी होते हैं तो उन मिरर में भी हम लोगों को प्रतिबिंब दिखाई देता है। तो उस तरह के तल को हम अपारदर्शी तल बोलते हैं। अपारदर्शी तल क्यों कहते हैं, हम अपारदर्शी तल इसलिए कहते हैं कि इस दर्पण के पीछे का जो हिस्सा है यहाँ पर हम लोग इस सिल्वर की एक परत चढ़ा देते हैं और सिल्वर की एक परत चढ़ी होने के कारण जो इसके ऊपर का हिस्सा है, ये वाला हिस्सा, ये सतह कैसा दिखता है, ये सतह हम लोगों को चमकीला दिखाई देता है। और इस तरह के चमकीले सतह से बिल्कुल आप लोगों के लिए यहाँ पर लिख देती हूँ, मे भी आप लोगों को वहां पे दिखाई नहीं दे रहा होगा।
इस तरह के चमकीले सतह से ही क्या होता है, परावर्तन होता है। तो देखना, थाली का जो सतह है या चम्मच, आपके घरों में थाली या चम्मच की अगर मैं बात करूं तो बिल्कुल वो चिकने सतह होते हैं, थोड़े अपारदर्शी भी होते हैं, इसी कारण उसका हम लोगों को अनियमित प्रकार का प्रतिबिंब दिखाई देता है, पर दिखाई देता है प्रतिबिंब, ठीक है। तो वापस से हम अपनी परिभाषा में आ जाते हैं कि जब प्रकाश किरण किसी एक माध्यम से संचरित होती हुई किसी अप-, अपारदर्शी तल से टकराकर वापस उसी माध्यम में लौट जाती है, क्या करती है, वापस उसी माध्यम में लौट जाती है, तो इस घटना को, प्रकाश की इस घटना को हम लोग क्या कहते हैं, प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। प्रकाश की इस घटना को हम प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। गाइस, बहुत ही मजेदार एग्जाम्पल्स हम लोग क्लास में देखने वाले हैं, तो सभी बच्चों को शुरू से लेकर आखिरी तक के इस वीडियो में, इस लेक्चर में बने रहना है। आप लोगों को बहुत ही मजेदार तरीके से एग्जाम्पल्स के माध्यम से आप लोगों को ये पूरा चैप्टर इतना आसान हो जाएगा कि आप लोगों को पता ही नहीं चलेगा। क्यों भाई, है कि नहीं? जल्दी से जिन बच्चों को समझ में आ रहा है बिल्कुल कमेंट के माध्यम से बिल्कुल थम्स अप दिखाते रहेंगे और लगातार वीडियो में बने रहेंगे, ठीक है। तो बिल्कुल हम आगे बढ़ते हैं और यहां पर देखते हैं कि किस तरह से यहां पर आपतित किरण जो है, यहां पर जो है आपतन बिंदु, ये बिंदु क्या है, आपतन बिंदु है। तो इस आपतन बिंदु पर यहां पर आती है और बिल्कुल इस आपतन बिंदु से उसी माध्यम में क्या हो जाती है, परावर्तित हो जाती है। तो इसको हम क्या बोलते हैं, परावर्तित किरण बोलते हैं। और बिल्कुल इस आपतन बिंदु के अभिलंबवत क्या करते हैं, आपतन बिंदु के अभिलंबवत मतलब 90 डिग्री के कोण पर हम लोग जो है एक अभिलंब बनाते हैं। इसको एन अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। हम किससे प्रदर्शित करते हैं, एन अक्षर से, क्योंकि अंग्रेजी में इसको हम बोलते हैं नॉर्मल, ठीक है। तो एन फॉर नॉर्मल, बिल्कुल। तो यहां पर जब यहां पर ये अभिलंब बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। क्यों इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है? क्योंकि यहां पर इस अभिलंब से ही आपतित किरण के साथ हम जो कोण लेते हैं इसको हम आपतन कोण बोलते हैं, और परावर्तित किरण के साथ जो हम कोण लेते हैं इसको हम क्या बोलते हैं, इसको हम बोलते हैं परावर्तन कोण, ठीक है। अब बिल्कुल हम इनके नियम के बारे में पढ़ेंगे तो ऑलरेडी हम लोगों ने वीडियो में देख लिया है, पर बिल्कुल अगर आप लोगों को बोला जाएगा कि प्रकाश के परावर्तन के नियम समझाइए तो आप लोग लिखेंगे कि प्रकाश के परावर्तन के दो नियम होते हैं। तो पहला नियम होता है कि आपतन कोण और परावर्तन कोण हमेशा कैसा होता है, बराबर होता है। आपतन कोण और परावर्तन कोण, तो आपतन कोण किसको बोलते हैं, जब आपतित किरण का अभिलंब के साथ हम लोग क्या बनाते हैं, कोण बनाते हैं, तो ये कोण जो है आपतन कोण कहलाता है, ठीक है। इसको अंग्रेजी में बोलते हैं क्या, इंसिडेंट रे। क्या बोलते हैं, आने वाली रेखा को इंसिडेंट रे, मतलब रे मतलब किरण और आपतित किरण मतलब आपतित मतलब इंसिडेंट, ठीक है। तो इस वजह से इस आपतन कोण को हम लोग क्या करते हैं, थीटा आई से प्रदर्शित करते हैं, I for incident. क्या, I for incident. समझ में आ रहा है? बिल्कुल आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से एकदम जीरो से पूरा कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूं। जो पहली बार इस चैप्टर को पढ़ रहा है उसके लिए भी ये चैप्टर बिल्कुल आसान हो जाएगा, ठीक है। ठीक है बच्चा लोग, ओके।
चलो फिर इसके बाद यहाँ पर जो है बिल्कुल इस आपतन बिंदु, ये क्या है? आपतन बिंदु। इस आपतन बिंदु से क्या होता है कि यहाँ पर ये प्रकाश की किरण जो है टकराती है। ये सतह को हम लोग परावर्तक सतह बोलते हैं। परावर्तक सतह का मतलब चमकीला सतह जिसके पीछे में पॉलिश लगी हो, ठीक है। परावर्तक सतह मतलब चमकीला सतह जिसके पीछे में बिल्कुल पॉलिश लगी हो। और यहाँ पर से जब परावर्तित हो रही है तो वापस उसी माध्यम में जा रही है, तो इस किरण को हम लोग क्या बोलते हैं? परावर्तित किरण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इस किरण को हम परावर्तित किरण बोलते हैं। और परावर्तन अंग्रेजी में कहलाता है रिफ्लेक्शन, ठीक है। और ये जो किरण कहलाएगी रिफ्लेक्टेड रे कहलाएगी। क्या कहलाएगी? रिफ्लेक्टेड, रिफ्लेक्टेड रे, ठीक है। तो बिल्कुल इस वजह से यहाँ पर अभिलंब के साथ जो कोण बनेगा, क्या बनेगा? जो अभिलंब के साथ यहाँ पर कोण बनेगा, तो इस कोण को हम लोग क्या करते हैं? थीटा आर से प्रदर्शित करते हैं। तो यहाँ पर आर फॉर रिफ्लेक्शन, क्या? आर फॉर रिफ्लेक्शन। तो थीटा आर क्या है? परावर्तन कोण है। थीटा आर क्या है ये यहाँ पर? परावर्तन कोण। और पहला नियम क्या कहता है? पहला नियम कहता है प्रकाश के परावर्तन का पहला नियम कि जो आपतन कोण है वो क्या होता है? जो आपतन कोण है वो क्या होता है? बराबर होता है परावर्तन कोण के। तो ये हमेशा लागू होगा, ये परावर्तन का पहला नियम है। जिस सतह से दुनिया में परावर्तन होगा उस हर सतह के लिए ये लागू होता है। तो आपतन कोण बराबर होता है परावर्तन कोण के। पहला नियम हम लोगों ने देख लिया। दूसरे नियम की हम बात करते हैं तो बिल्कुल यहाँ पर परावर्तक सतह ली गई है, जिसको हम यहाँ पर दर्पण कह सकते हैं या किसी भी तरह का परावर्तक सतह हो सकता है जहां जहां से रिफ्लेक्शन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है बिल्कुल आपतित किरण और परावर्तित किरण और अभिलंब हम लोगों ने बनाया है। ये हमारा आपतन कोण है और ये हमारा क्या है? परावर्तन कोण है। और बिल्कुल ये जो दूसरा नियम है ये कहता है कि यहाँ पर ये आपतित किरण, अभिलंब और ये जो परावर्तित किरण है तीनों कहां पर होती है? बिल्कुल एक ही सतह पर होती है। आपतित किरण, परावर्तित किरण और यहाँ पर अभिलंब बन रहा है। यहाँ पर कहां से? इस आपतन बिंदु से। कहां से बन रहा है? इस आपतन बिंदु से। और ये तीनों कहां पर होगी? एक ही माध्यम पर होगी और एक ही सतह पर होगी। एक ही सतह पर होगी मतलब एक ही तल हम कह सकते हैं इसको। और आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर ये जो बना हुआ है बिल्कुल ये दर्शा रहा है कि ये जो बना हुआ है वो क्या है? एक तल है। ये जो बना हुआ है क्या है? वो एक तल है। तीनों एक ही तल पर रहेगी। तो ये जो दो नियम है आगे आप लोगों को बहुत ज्यादा काम आते हैं जब आप प्रकाश के परावर्तन के बारे में डिटेल में जब आप समझते हो, स्टडी करते हो, तो ये दोनों नियम वहां पर लागू होंगे, तभी प्रकाश का क्या हो रहा होगा? परावर्तन हो रहा होगा, ठीक है। बट यहां पर आप एक प्यारी सी इमेज देख रहे होगे, ये बच्चा अपने आप को किस तरह से खिलखिलाते हुए यहाँ पर क्या कर रहा है, मिरर में देख रहा है। बिल्कुल हम सब बड़े होने के बाद तो और भी ज्यादा बिल्कुल हम लोगों को जो है बिल्कुल इस चीज का वो रहता है कि भाई हम सुंदर दिखने चाहिए, हम अच्छे दिखने चाहिए। और बार बार बच्चे क्या करते हैं, जैसे ही आपके एज ग्रुप में आते हैं, टीन एज में जब आते हैं, या तो एकदम छोटा बच्चा या टीन एज में जब कोई बच्चा आ रहा होता है तो वहां पर बिल्कुल बार बार अपने आप को क्या करेगा, मिरर में देखेगा। तो हम लोगों को यहाँ पर अपना क्या दिखाई देता है, प्रतिबिंब दिखाई देता है, इमेज दिखाई देती है हम लोगों को बिल्कुल यहाँ पर प्रतिबिंब। अब ये प्रतिबिंब हम लोगों को जो यहाँ पर दिखाई दे रही है, ये बिल्कुल हम लोगों को जो है क्लियर दिखाई दे रहा है, बिल्कुल एकदम अच्छे से दिखाई दे रहा है, जैसे हम दिख रहे हैं वैसे ही हम लोगों को यहाँ पर दर्पण में दिखाई दे रहा है। क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि ये जो दर्पण का सतह होता है, ये सतह बिल्कुल कैसा होता है, चिकना सतह होता है। और इस तरह के चिकने सतह पर, चिकने चमकीले सतह पर, कैसे चिकने और चमकीले सतह पर जो हम लोगों को प्रतिबिंब दिखाई देती है वो एकदम जो है क्लियर दिखाई देती है, ठीक है, क्लियर दिखाई देती है। तो इस तरह के प्रतिबिंब को हम लोग क्या कहते हैं, नियमित प्रतिबिंब कहते हैं। क्या कहते हैं, नियमित प्रतिबिंब, मतलब एकदम प्रॉपर हम लोगों को अच्छे से दिखाई दे रहा है। और मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि जैसे कि हम लोग जो मार्केट से मिरर खरीदते हैं ना, उस मिरर की भी बहुत सारी क्वालिटीज आती है। अगर आप अच्छी क्वालिटी का मिरर खरीदोगे तो आप उसमें ज्यादा क्लियर दिखाई दोगे, बिल्कुल सुंदर दिखाई दोगे। और बिल्कुल इसी तरह से हमारे आंखों पर भी प्रतिबिंब बनता है। जैसे कि आप जब मानव नेत्र की संरचना आप जब पढ़ोगे या पढ़े होगे तो वहां पर भी आप लोगों की आंखों में क्या होता है, बिल्कुल पीछे में रेटिना का, रेटिना नाम का एक हिस्सा होता है, जहां पर हम लोगों को जो है उल्टा और वास्तविक प्रतिबिंब हमारी आंखों के अंदर बनता है, जो कि हमारी दिमाग पर बिल्कुल, दिमाग तक जो है बिल्कुल जो है मांसपेशियों के माध्यम से पहुंचता है। तो उसी तरह से यहां पर दर्पण पर भी क्या बन रहा है, प्रतिबिंब बन रहा है, जो एकदम क्लियर बन रहा है। और जब हमारी मतलब आंखों में चश्मा लग जाता है या किसी प्रकार का कुछ हो जाता है तो हम लोगों को क्लियर इमेज दिखाई नहीं देता, अनियमित रूप से दिखाई देता है, धुंधला दिखाई देता है। तो बिल्कुल अनियमित प्रकाश, अनियमित प्रकाश। वैसे आजकल मैंने एक गाना भी सुना है, सब कुछ धुंधला है धुंधला है, सब कुछ धुंधला धुंधला, बिल्कुल इस तरह का एक गाना भी आजकल शायद आया हुआ है, अगर आप लोग देखोगे तो, कोई पंजाबी सॉन्ग है I think. तो बिल्कुल, तो सब कुछ धुंधला कब दिखाई देता है, जब अनियमित प्रकार का प्रतिबिंब बनता है। तो अनियमित प्रकार का प्रतिबिंब से हम लोगों को क्या दिखाई देता है, ये बिल्कुल धुंधला दिखाई देता है। और ये धुंधला जब जो सतह पर प्रतिबिंब बन रहा होता है, जैसे कि यहाँ पर पानी की सतह है, ठीक है, और इस पिक्चर में आप लोग देख पा रहे हो कि पानी की सतह पर जब आप अपने आप को देखोगे, या फिर बिल्कुल ये जो है खूबसूरत सा जो है हमारा नेचुरल पिक आप लोग देख पा रहे हो कि पीछे पहाड़ है और बिल्कुल यहाँ पर बहुत सारे पेड़ है, और यहाँ पर बिल्कुल पानी की सतह पर इनका जो प्रतिबिंब बन रहा है वो बिल्कुल झिलमिला सा बन रहा है। कैसा बन रहा है? झिलमिला सा, या फिर सब कुछ धुंधला है धुंधला है, सब कुछ धुंधला है धुंधला है। तो भाई बिल्कुल धुंधला प्रतिबिंब आप लोगों को यहाँ पर दिखाई दे रहा है। तो क्यों दिखाई दे रहा है? क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा कि पानी की जो सतह होती है उसमें वेव्स होते हैं, बिल्कुल तरंग तरंगे होती है पानी की सतह में बिल्कुल, क्योंकि वो चिकनी सतह नहीं होती, प्लेन सतह नहीं होती, खुरदुरी सतह होती है। इस वजह से वहां पर क्या दिखाई देती है? अनियमित प्रकार की प्रतिबिंब दिखाई देती है। तो आप लोग यहां पर देख सकते हो, जो हम लोगों ने देखा नियमित प्रतिबिंब हम लोगों को दर्पण पर दिखाई दे रहा है, बिल्कुल जो है जैसे प्रकाश की किरणें आपतित हो रही है ठीक वैसे ही क्या हो रही है, परावर्तित हो रही है। यहां पर जो है आप लोगों का परावर्तन का नियम भी लागू होगा, आपतन कोण परावर्तन कोण के बराबर होगा, ठीक है, क्योंकि यहां पर नियमित रूप से प्रतिबिंब बनाई बन रहा है। और यहां पर अगर आप लोग देखोगे तो यहां पर बिल्कुल खुरदुरी सतह है, ठीक है, यहां पर जैसे कि चिकनी सतह है वैसे ही यहां पर क्या है, यहां पर क्या है, खुरदुरी सतह है। तो खुरदुरे सतह पर क्या हो रहा है, खुरदुरे सतह पर भी यहाँ पर आप लोगों का क्या होगा, यहाँ पर आपतन और परावर्तन का जो नियम है वो बिल्कुल लागू होगा, क्योंकि हम लोग क्या करते हैं, इस आपतन बिंदु से अभिलंब बनाते हैं। तो जहां जहां पर किरणें आपतित हो रही ना, हर आपतन बिंदु से यहाँ पर अभिलंब बनेगा और आपतन कोण और परावर्तन कोण जो है बराबर होगा, नियम लागू होगा, बिल्कुल होगा। परंतु मतलब कि जैसे ये जो है एक दूसरे के समानांतर किरणें आ रही थी उसी तरह से एक दूसरे के समानांतर किरणें नहीं जाती है, बिल्कुल इधर उधर बिखरी हुई जाती है। इसीलिए हम लोगों को बिल्कुल जो प्रतिबिंब दिखाई देता है वो कैसा दिखाई देता है, सब कुछ धुंधला दिखाई देता है, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोगों को नियमित प्रतिबिंब अनियमित प्रतिबिंब भी आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है। अब आप लोग देखना, ये चम्मच ही ले लो, कम से कम चम्मच के दोनों साइड आप लोग प्रतिबिंब देखना। आगे मैं वो आप लोगों को इमेजिन करवाऊंगी, वो पिक्चर भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, पर फिलहाल आप लोग यहां पर देखो, जैसे कि जो है एक ये जो है एक तरह का अलग तरह का मिरर है, ठीक है, एक अलग तरह का मिरर है। इसके बारे में भी हम लोग जो है डिटेल में पढ़ेंगे, दर्पण कहते हैं जिसको, और ये जो है आप लोगों का समतल दर्पण है, इसके बारे में भी हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे आगे। ये समतल दर्पण है, ये क्या है, गोलीय दर्पण आएगा आगे, ठीक है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है, एक गुलाब है, ठीक है, एक गुलाब है यहाँ पर, ये जो है वस्तु। अब इस वस्तु का क्या बन रहा है, इस दर्पण से जो है प्रतिबिंब बन रहा है। तो जब इस दर्पण से यहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है तो ये प्रतिबिंब उल्टा बन रहा है। कैसा बन रहा है, उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है। बिल्कुल यहाँ से आपतित हो रही है किरणें, यहाँ पर क्या हो रही है, आपतित किरण है ये, आपतित किरण, और यहाँ पर ये क्या है, परावर्तित किरण। क्या है ये, परावर्तित किरण, ठीक है, परावर्तित किरण, ठीक। और यहां पर कैसा बन रहा है ये, बिल्कुल उल्टा, तो ये जो उल्टा प्रतिबिंब बन रहा है इसको हम क्या बोलते हैं, वास्तविक प्रतिबिंब बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम, वास्तविक प्रतिबिंब बोलते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल दर्पण के सामने बन रहा है। तो ये जो उल्टा प्रतिबिंब यहाँ पर बनता है, इस, ये वास्तविक प्रतिबिंब बनता है और बिल्कुल ये जो है इस तरह के, इस तरह के दर्पण के लिए ही बनता है, ये दूसरे दर्पणों में संभव नहीं होता है। ठीक है, जैसे कि अगर हम अपने जो आ, ये वास्तविक यहाँ पर देख पा रहे हैं प्रतिबिंब को, तो ये वास्तविक प्रतिबिंब है। ठीक है, मतलब अभी तक हम क्या देख रहे थे, मतलब परावर्तन के कारण प्रतिबिंब देख रहे थे दर्पण में। तो यहाँ पर दर्पण में जो प्रतिबिंब के भी प्रकार हम देख पा रहे हैं, जिसमें एक हम लोगों को वास्तविक प्रतिबिंब मिल रहा है। यहाँ पर अगर हम सामान्य दर्पण की बात करें तो यहाँ पर सामान्य दर्पण में भी क्या होता है, परावर्तन होता है। जैसे कि अभी तक हम लोगों ने सामान्य दर्पण में ही परावर्तन, परावर्तन के नियमों के बारे में समझा, अनियमित परावर्तन, नियमित परावर्तन हम लोगों ने समझा। ठीक है, पर यहाँ पर जब परावर्तन के पश्चात हमें यहाँ पर जो है प्रतिबिंब जो दिखाई दे रही है ना, तो ये प्रतिबिंब दर्पण में कहां पर बनती है, दर्पण में पीछे की ओर बनती है, दर्पण में पीछे की ओर बनती है। और ये जो है आभासी प्रतिबिंब कहलाती है। ठीक है, आभासी प्रतिबिंब मतलब जब भी दर्पण में पीछे की ओर प्रतिबिंब बनेगा वो बिल्कुल आभासी और कैसा बनेगा, आभासी और सीधा बनेगा। ठीक है, और जब भी वास्तविक प्रतिबिंब बनेगा तो ये वास्तविक प्रतिबिंब कैसा बनता है, तो ये वास्तविक प्रतिबिंब दर्पण के सामने बनता है और उल्टा बनता है। तो इस तरह से हम लोगों ने क्या देखा, प्रतिबिंब के बारे में हम लोगों ने समझा कि हर प्रकार के चमकीली सतह से हम लोगों को परावर्तन के पश्चात क्या प्राप्त हो रही थी, हमारी आंखों में एक प्रतिबिंब बन रहा था। ठीक है, तो इस प्रतिबिंब की परिभाषा हम लोग देख लेते हैं। प्रतिबिंब क्या होता है, किसी बिंदु से चलने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तन या फिर अपवर्तन, जो हम लोग आगे पढ़ने वाले हैं, पर अपवर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर क्या होती है, मिलती है। ठीक है, देखो यहाँ पर जिस बिंदु पर सारी किरणें क्या हो रही हैं, मिल रही हैं, यहाँ पर भी जिस बिंदु पर सारी किरणें मिल रही हैं, तो जिस यहाँ पर मिलती है, जिस बिंदु से अपसरित फैलती हुई क्या जिस बिंदु पर मिलती है या फिर जिस बिंदु से फैलती हुई प्रतीत होती है, उस बिंदु को क्या कहते हैं हम लोग, वस्तु का प्रतिबिंब कहते हैं। ठीक है, वस्तु का प्रतिबिंब मतलब कि यहाँ पर या तो मिल रही है, ठीक है, या तो मिल, मिल रही है या तो फैलती हुई प्रतीत हो रही है। देखो यहाँ पर ये आभासी प्रतिबिंब जब बन रहा है तो यहाँ पर कैसी प्रतीत हो रही है, बिल्कुल यहाँ पर जो है बिल्कुल जो है फैलती हुई प्रतीत होती है। कैसी प्रतीत होती है, फैलती हुई प्रतीत हो रही है। और यहाँ पर कैसी प्रतीत हो रही है, मिलती हुई प्रतीत हो रही है। तो चाहे मिलते हुए प्रतीत हो चाहे फैलते हुए प्रतीत हो, दोनों ही परिस्थिति में हम लोगों को क्या मिलेगा, प्रतिबिंब मिलेगा। जब फैलते हुए प्रतीत हो रही है तो हम लोगों को आभासी प्रतिबिंब मिल रहा है क्योंकि दर्पण के पीछे की ओर जाकर के मिल रहा है। जबकि यहाँ पर जब मिलते हुए प्रतीत हो रहा है मतलब कि हम लोगों को यहाँ पर दर्पण के सामने उल्टा और यहाँ पर वास्तविक प्रतिबिंब मिल रहा है। ठीक है, तो बिल्कुल किसी बिंदु से असंख्य किरणें निकलती है, किसी बिंदु से असंख्य किरणें निकलती है, किंतु प्रतिबिंब की स्थिति ज्ञात करने के लिए केवल दो ही किरणें पर्याप्त होती है। मतलब कि अगर हम लोगों को प्रतिबिंब किस दर्पण में, समतल दर्पण में या फिर गोलीय दर्पण, अभी हम लोगों ने दो प्रकार का दर्पण देखा, आगे हम लोग डिटेल पे पढ़ेंगे, तो कहाँ पर जो है बनेगा प्रतिबिंब, इसके लिए हम लोगों को कम से कम केवल और केवल दो किरणें अगर हमारे पास होना, तो उन दो किरणों के कारण ही हम लोग पूरा जो है अध्ययन कर सकते हैं, स्टडी कर सकते हैं कि कहाँ पर बनेगा, कैसा बनेगा। ठीक है, तो अब हम देख लेते हैं प्रतिबिंब के प्रकार। तो हम लोगों ने जो है इसके पहले प्रतिबिंब दो प्रकार के देखे, वास्तविक और आभासी। तो वास्तविक प्रतिबिंब कब बन रहा है? जब जब किसी बिंदु से चलने वाली प्रकाश की किरणें परावर्तन या फिर अपवर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर मिलती मिलती है, ठीक है, जिस बिंदु पर क्या होती है, जिस बिंदु पर मिलती है उस बिंदु पर बना प्रतिबिंब उस वस्तु का क्या कहलाता है? वास्तविक प्रतिबिंब कहलाता है। और ये वास्तविक प्रतिबिंब कैसा बनता है? सदैव उल्टा बनता है और इसे पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। कैसे प्राप्त किया जा सकता है? पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है। और वास्तविक प्रतिबिंब सदैव अवतल दर्पण में बनता है। तो बिल्कुल अवतल दर्पण मतलब कि यहाँ पर ये जो दर्पण है ये कौन से प्रकार का दर्पण है? यहाँ पर ये जो दर्पण है आपका अवतल दर्पण है। कैसा दर्पण है? अवतल दर्पण। तो अभी हम लोग दर्पण के प्रकार पढ़ेंगे आगे डिटेल में, पर फिलहाल आप देख सकते हो कि अवतल दर्पण में ही केवल हम लोगों को यहाँ पर वास्तविक प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है। और वास्तविक प्रतिबिंब कैसा बनता है? हमेशा उल्टा बनता है। कैसा बनता है? हमेशा उल्टा बनता है। हमारी आंखों, मानव नेत्र में भी क्या बनता है? प्रतिबिंब बनता है, पर वो हमारे आंखों के लेंस की वजह से बनता है। मतलब हमारे आंखों में दर्पण नहीं है, हमारे आंखों में लेंस है। तो लेंस के बारे में हम आगे आने वाले टॉपिक में पढ़ेंगे जब हम लोग प्रकाश का अपवर्तन पढ़ेंगे। फिलहाल हम जो है यहाँ पर दर्पण के बारे में पढ़ रहे हैं, जहां पर उल्टा और वास्तविक प्रतिबिंब केवल अवतल दर्पण में प्राप्त होता है। इसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे आभासी प्रतिबिंब के बारे में। तो आभासी प्रतिबिंब किसको बोलते हैं? जब किसी बिंदु से चलने वाली प्रकाश की किरण परावर्तन के पश्चात जो है, परावर्तन या फिर अपवर्तन के पश्चात जिस बिंदु पर मिलती नहीं है बल्कि आती हुई प्रतीत होती है, ठीक है, मिलती नहीं है बल्कि फैलती हुई प्रतीत होती है, है ना, और वो पीछे तो उस बिंदु पर बना जो प्रतिबिंब है वो क्या कहलाता है? आभासी प्रतिबिंब कहलाता है। आभासी प्रतिबिंब कैसा बनता है? सदैव सीधा बनता है और इसे पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता क्योंकि ये दर्पण के पीछे बनता है, ठीक है। तो अगर आप कोई सामने में पर्दा लगा दोगे तो वहां पर तो मिलेगा नहीं, वो कहां पर बनता है? दर्पण के पीछे बनता है, बिल्कुल, ठीक है। तो ये जो है बिल्कुल उत्तल और अवतल दोनों प्रकार के दर्पण में भी बन सकता है और समतल दर्पण में भी कैसे प्रकार का बनता है? आभासी प्रकार का प्रतिबिंब बनता है। तो बिल्कुल अभी हम लोगों ने समतल दर्पण के लिए देखा, जब अभी हम लोग किरण आरेख देखेंगे पूरा डिटेल में तब हम लोग वहां पर देखेंगे कि प्रतिबिंब कैसे बन रहा है, कहां पर बन रहा है। क्लियर है बिल्कुल आप लोगों को आभासी और उल्टा और वास्तविक प्रतिबिंब और सीधा प्रतिबिंब, क्योंकि आगे जब हम लोग विभिन्न प्रकार के दर्पण के बारे में पढ़ने वाले हैं ना, तो वहां पर आप लोगों को जो क्वेश्चंस आते हैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन, तो आप लोगों को वहां पर प्रतिबिंब सीधा बन रहा है कि उल्टा बन रहा है, आभासी बन रहा है कि वास्तविक बन रहा है, पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है कि पर्दे पर प्राप्त नहीं किया जा सकता है, तो इस पर आधारित ही प्रश्न होंगे। तो बिल्कुल ये बेसिक है, अगर आप लोगों को ये चीज क्लियर नहीं होगा तो आगे का किरण आरेख बिल्कुल भी समझ में नहीं आएगा। और इसके संबंधित आप लोगों को अंतर से संबंधित प्रश्न भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है हम लोग लिख देते हैं कि यहाँ पर जो प्रतिबिंब बन रहा है इसको क्या कर सकते हैं हम, पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं, प्राप्त कर सकते हैं, ठीक है। अब यहां पर जो है क्या होता है, पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते, पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते, ठीक है, पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं और पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते। बिल्कुल इसके संबंधित जो है और एक आ, मतलब कॉन्सेप्ट हम लोग देख लेते हैं कि जैसे कि अभी हम लोगों ने दर्पण के बारे में पढ़ा, ठीक है, बल्कि एक चमकीली सतह के बारे में पढ़ा, चिकनी सतह के बारे में पढ़ा, जहां पर क्या हो रहा है, प्रकाश का परावर्तन जरूर हो रहा है, पर आप लोग देख पा रहे हो कि यहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है और ये प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, ये प्रतिबिंब आभासी बन रहा है, बिल्कुल दर्पण के पीछे बन रहा है, और कैसा बन रहा है, सीधा सीधा आभासी और दर्पण के पीछे बन रहा है, बिल्कुल ठीक है, सीधा आभासी और दर्पण के पीछे बन रहा है। तो ये जो बन रहा है वो क्या है, प्रतिबिंब है। इस चित्र में आप देख सकते हो कि ये जो बन रहा है वो क्या है, प्रतिबिंब है। पर आप इस चित्र में अगर देखोगे तो क्या ये प्रतिबिंब है, कौन बताएगा क्या ये प्रतिबिंब है, ये कौन है, ये मान लो कौन है, ये मान लो शिवाय है, ठीक है, कौन है ये, इसका नाम है शिवा। शिवा क्या नाम है इसका, शिवा, बिल्कुल, इसका नाम क्या है, शिवा। तो भाई आप लोग शिवा वाला वैसे कार्टून भी आता है, आई थिंक आप लोगों ने देखा होगा, बिल्कुल। तो यहाँ पर शिवा है, शिवा खड़ा हुआ है और यहाँ पर ये जो बन रहा है वो प्रतिबिंब है कि क्या है, कौन बताएगा भाई, ये है छाया। क्या है ये, इस शिवा की छाया है। तो भाई अगर आपको आपके दिमाग में अगर ऐसा सवाल आता है तो ये केवल समझाने के लिए, आपके सिलेबस का पार्ट बिल्कुल भी नहीं है। प्रतिबिंब और छाया अलग-अलग होता है, ठीक है। इस तरह से जब ये यहाँ पर बन रहा है वो क्या कहलाता है, प्रतिबिंब कहला रहा है। और ये जो है बिल्कुल प्रकाश के कारण जो उसके पीछे में एक अंधेलापन छा गया है, क्योंकि यहाँ पर प्रकाश यहाँ तक के पहुंच नहीं पा रहा है, ये प्रकाश को रोक दे रहा है, बिल्कुल प्रकाश को रोक दे रहा है, जिसकी वजह से यहाँ पर क्या बन गई है, छाया बन गई है। तो प्रतिबिंब और छाया अलग अलग चीजें हैं। आप लोग देख सकते हो कि किसी वस्तु से निकलने वाली प्रकाश की किरण दर्पण से परावर्तन के बाद जिस बिंदु पर मिलती है, जिस बिंदु पर मिलती है या फिर जिस बिंदु से आती हुई प्रतीत होती है, तो उस बिंदु पर क्या बनता है, वस्तु का प्रतिबिंब। जैसे कि यहां पर बन रहा है वस्तु का प्रतिबिंब। तो इसके अलावा किसी प्रकाशीय स्रोत से सामने एक अपारदर्शक वस्तु है, मतलब कि सामने यहां पर कौन खड़ा है, शिवा खड़ा है, ठीक है। तो यहां पर ये क्या है, अपारदर्शक वस्तु है। ये कौन है, ये अपारदर्शक वस्तु, ठीक है। अब ये जो अपारदर्शक वस्तु है जिसकी वजह से प्रकाश की किरण वस्तु को पार नहीं कर पाती, तो मतलब यहां से जो प्रकाश की किरण आ रही है ये क्या है, अपारदर्शक वस्तु है, अपारदर्शक वस्तु जिसकी वजह से क्या हो रहा है, प्रकाश की किरण इधर पहुंच नहीं पा रही है, जिसकी वजह से वो भाग कैसा दिखाई देता है, पीछे यहाँ पर जो है इसके सामने का भाग, मतलब कि ये प्रकाश आ रहा है तो ये प्रकाश के यहाँ पर ये जो है पीछे का, वस्तु के पीछे का भाग है, है ना, वस्तु के पीछे का भाग, क्योंकि प्रकाश इधर आ रहा है तो प्रकाश के लिए ये सामने कहला रहा है, ठीक है। तो शब्दों में कंफ्यूज मत होना, बहुत ही आसान चीज है कि भाई जहां पर प्रकाश आ रहा है ये जो है शिवा जो है अपने बैक साइड से जो है पीछे की तरफ से रोक दे रहा है प्रकाश को, तो जिधर प्रकाश आ रहा है उसके पीछे का हिस्सा जो है प्रकाश वहां तक पहुंच नहीं पा रहा है, जिसके कारण वो भाग अंधकार में दिखाई दे रहा है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, छाया कहते हैं। तो प्रतिबिंब और छाया दो अलग-अलग चीजें हैं। बिल्कुल वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब के बारे में जो हम लोगों ने पढ़ा है, ये आप लोगों की परीक्षा में प्रश्न आता है कि इन दोनों में अंतर लिखो। तो इस अध्याय से बहुत सारे ऐसे टॉपिक है, बहुत सारे ऐसे पॉइंट्स है जिसमें आप लोगों को अंतर से संबंधित प्रश्न जो है बोर्ड की परीक्षा में आप लोगों को आते ही आते हैं। तो बिल्कुल आप लोगों को ध्यान रखना है। और हो सकता है कि आप लोग जो है आगे चल करके पॉलिटेक्निक का परीक्षा दो, क्योंकि दसवीं की कक्षा के बाद पॉलिटेक्निक की भी परीक्षा दी जाती है। कक्षा ग्यारहवीं में आने के बाद बच्चे पूछते हैं तो उन लोगों को पता नहीं होता है। तो बिल्कुल इस दौरान मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आप लोगों को दसवीं में ही नौवीं दसवीं का पूरा सिलेबस को साइंस का अच्छे से प्रिपेयर करना चाहिए, और ताकि आप लोग जो है बिल्कुल वो परीक्षा दे सको। जून के महीने में होता है, दसवीं की परीक्षा के बाद जो जून का महीना आएगा, मई जून के महीने में लगभग होता है, तो बिल्कुल आप लोगों को उसके लिए भी प्रिपेयर रहना है। और बहुत से कंपटीशन एग्जाम, कई एग्जाम दसवीं के बाद भी होते हैं, तो उन सारी चीजों की आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए। तो बोर्ड परीक्षा की तो तैयारी करनी ही है, पर छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स को भी आप लोगों को समझने हैं कि अगर आप लोगों को जो है वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न अगर कहीं पर आए तो वहां पर अगर आप लोगों के कॉन्सेप्ट क्लियर रहेंगे तभी आप लोग क्या करोगे, उन प्रश्नों को जो है अटेम्प्ट कर पाओगे। और कई लोगों के बोर्ड परीक्षा में जो है वस्तुनिष्ठ प्रकार के भी प्रश्न दिए जाते हैं, तो बिल्कुल इस अध्याय से आपके बहुत सारे वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न बनते हैं। और अंतर के जैसा भी, मतलब कुछ दो चीजों में अंतर बताओ, इस तरह के सवाल भी बहुत ज्यादा बनते हैं और थ्योरी क्वेश्चंस भी बहुत ज़्यादा बनते हैं, कुछ न्यूमेरिकल क्वेश्चंस भी बनते हैं। तो बिल्कुल आप लोगों को सबको इन चीज़ों के लिए तैयार रहना है। और बिल्कुल हम यहाँ पर देखते हैं वास्तविक प्रतिबिंब और आभासी प्रतिबिंब में अंदर सारी चीज़ें हम लोगों ने ऑलरेडी पढ़ ली है, बस यहाँ पर देख लेंगे एक नज़र कि वास्तविक प्रतिबिंब तब बनता है जब प्रकाश की किरण वास्तव में प्रतिच्छेदित होती है। कैसी होती है? वास्तव में प्रतिच्छेदित होती है, तब वास्तविक प्रतिबिंब बनता है। वास्तव में प्रतिच्छेदित होती है मतलब कि एक बिंदु पर एक दूसरे को आकर के काटती है, इस तरह से काट रही थी ना जब हम लोगों को यहाँ पर उल्टा प्रतिबिंब बन रहा था तो, तो ये क्या कर रही है, एक दूसरे की, एक दूसरे बिंदु को क्या कर रही है, एक दूसरे प्रकाश की परावर्तित किरण को वास्तव में प्रतिच्छेदित कर रही है। जबकि आभासी प्रतिबिंब कब बनता है कि जब प्रकाश की किरण प्रतिच्छेदित करते हुए प्रतीत होती है, प्रतिच्छेदित करते हुए क्या होती है, प्रतीत होती है, वास्तव में प्रतिच्छेदित नहीं करती है, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर क्या हो रही थी, किरणें जो है बिल्कुल यहाँ पर परावर्तित होकर के इस तरह से फैल रही थी, तो अगर किरणें फैल रही है तो ये एक दूसरे को कभी भी प्रतिच्छेदित नहीं करेगी। परंतु यहाँ पर दर्पण के पीछे हम लोगों को क्या करता होता है, यहाँ पर इस बिंदु पर प्रतिच्छेदित होता हुआ प्रतीत होता है, तो वहां पर आभासी प्रतिबिंब बनता है। और इसको वास्तविक प्रतिबिंब को पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, इसको हम पर्दे पर प्राप्त नहीं कर सकते। यहाँ पर वास्तविक प्रतिबिंब कैसा बनता है, उल्टा बनता है, जबकि आभासी प्रतिबिंब कैसा बनता है, सीधा बनता है। इसके तीन अंतर से ज्यादा अंतर भी आप लिख सकते हो, बिल्कुल इसको होमवर्क की तरह नोट कर लो। और क्या अंतर हो सकता है आपको कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिख करके बताना है। और क्या अंतर आप लोगों ने देखा यहाँ पर, ये देख लो। और क्या अंतर आप लोगों ने देखा तो बिल्कुल आप लोगों को कमेंट बॉक्स में लिख करके बताना है, लिख करके जरूर बताना है। आगे बढ़ते हैं हम दर्पण के प्रकार में। तो वैसे तो अभी तक के जो भी हम लोगों ने पढ़ा वहां पर ही हम लोगों ने जो है दर्पण के प्रकार देख लिए थे, पर कोई बात नहीं, इसको अब हम डिटेल में इसकी थ्योरी पढ़ने वाले हैं, समझने वाले हैं पूरा। तो पहला दर्पण का प्रकार होता है समतल दर्पण, ठीक है। समतल दर्पण मतलब कि जैसे कि जो मिरर हम लोग देखते हैं, या फिर जैसे कि थाली की सतह है वो बिल्कुल समतल है, और हम लोग जो देखने के लिए, अपने आप को देखने के लिए इस्तेमाल करते हैं वो भी समतल दर्पण होता है। और बिल्कुल आप लोग जो है चिकनी सतह, जो सीधी सतह होती है जहां से हम लोगों को नियमित प्रतिबिंब प्राप्त होता है, वो सारी कैसी कहलाती है, समतल दर्पण कहलाती है। क्या कहलाती है, समतल दर्पण कहलाती है। गोलीय दर्पण की बात करें तो गोलीय दर्पण मतलब कि मतलब जिसका आकार बिल्कुल इस तरह से जो है मतलब अंदर की ओर, अंदर की ओर अगर होता है, या तो फिर कैसा होता है, बाहर की ओर अगर होता है, ठीक है। मतलब कि यहाँ पर जो ये ये वाला जो हिस्सा है ना, इसका मतलब ये जो है यहाँ पर क्या किया है हम लोगों ने, ये वाला जो हिस्सा, ये जो लाइंस हम लोग खींचते हैं, इसका मतलब है यहाँ पर हम लोगों ने पॉलिश किया है, यहाँ पर हम लोगों ने सिल्वर कलर का पॉलिश किया है। तो ये जो हम लोग बनाते हैं ना, ये प्रदर्शित करता है कि पॉलिश्ड साइड है, जिधर पॉलिश किया गया है वो साइड को दर्शाता है। तो यहाँ पर इस तरफ पॉलिश किया गया है, मतलब कि किरण यहाँ पर आएगी और यहाँ से जो है परावर्तित होगी। यहाँ पर इस साइड पॉलिश किया गया है तो किरण यहाँ पर आएगी, इधर परावर्तित होगी, ठीक है। तो इस प्रकार के दर्पण को हम क्या बोलते हैं, इस प्रकार के दर्पण को हम लोग बोलते हैं समतल दर्पण, और इस तरह के दर्पणों को बोलते हैं हम लोग गोलीय दर्पण। और गोलीय दर्पण भी दो प्रकार के होते हैं, आप लोग देख पा रहे हो, ये एक है, ये दूसरा प्रकार है। तो एक प्रकार कहलाता है उत्तल दर्पण और दूसरा प्रकार क्या कहलाता है, अवतल दर्पण। तो इसको डिटेल में हम डायग्राम के माध्यम से समझेंगे कि कैसे बनता है। समझना चाहते हो? कौन कौन समझना चाहता है? देखो ये टॉपिक बहुत ही ज्यादा इंटरेस्टिंग, मजेदार है और समझने वाला टॉपिक है, तो बिल्कुल आप लोगों को फोकस्ड होके ध्यान से सभी बच्चों को सुनना है। क्या सभी बच्चे सुन रहे हैं? जल्दी से थम्स अप दिखाएंगे। क्या सभी बच्चे सुन रहे हैं? बिल्कुल जल्दी से थम्स अप दिखाते हुए मुझे बताएंगे क्या सभी बच्चे सुन रहे हैं। बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर एक समतल दर्पण है और यहाँ पर गोलीय दर्पण का उदाहरण दिया गया है, जिसको एक को हम उत्तल कहते हैं, एक को हम अवतल कहते हैं। तो यहाँ पर नामों में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन होता है, पर बिल्कुल भी चिंता करने वाली बात नहीं है। मैं आप लोगों को बहुत ही आसान तरीके से आप लोगों को बताऊंगी, बिल्कुल भी आप लोगों को कंफ्यूजन नहीं होगा। यहाँ पर आप देख पा रहे हो कि जो समतल दर्पण की हम बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर ये जो समतल दर्पण है, तो इस समतल दर्पण में मान लो कौन खड़ा है, मान लो यहाँ पर कौन खड़ा है, कौन खड़ा है, मान लो यहाँ के पतलू खड़ा है। कौन खड़ा है यहाँ पर, मान लो कि एक पतलू खड़ा है। मोटू पतलू तो आप लोगों ने देखा ही होगा, है कि नहीं। तो मान लो यहाँ पर कौन खड़ा है, एक पतलू खड़ा है, ठीक है। अब ये पतलू यहाँ पर जब खड़ा है तो अपने आप को जब ये देख रहा है तो यहाँ पर क्या बन रहा है कि यहाँ पर इसका प्रतिबिंब बन रहा है, यहाँ पर दर्पण के पीछे बन रहा है और आभासी बन रहा है। जैसे कि आप लोगों ने आभासी प्रतिबिंब में पढ़ा, तो बिल्कुल समतल दर्पण में यहाँ पर जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसा बनता है, आभासी प्रतिबिंब बनता है, ठीक है। और यहाँ पर ये जो आभासी प्रतिबिंब बन रहा है तो यहाँ पर जो दर्पण के सामने ये पतलू जो खड़ा है बिल्कुल इसी के साइज का बनेगा, है ना। और आप लोग यहाँ पर दर्पण में देख पा रहे हो कि इसका जो दायां हाथ है, इसका जो दायां हाथ है दर्पण में कैसा दिखाएगा, प्रतिबिंब जो बनेगा उसमें बायां हाथ के रूप में दिखाई देगा, क्योंकि यहाँ पर आभासी प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है। ये आ, मतलब कि आभासी और सीधा बन रहा है, तो इसी वजह से ये दायां बायां दिखाई देगा, बायां जो है वो दायां दिखाई देगा, बिल्कुल। अब जब हम यहाँ पे गोलीय दर्पण की बात करते हैं तो गोलीय दर्पण जो है आप लोग देख पा रहे हो ये चिकना सतह अभी बिल्कुल मैंने आप लोगों को बताया, यहाँ पर पीछे हम लोगों ने क्या कर दिया होता है, बिल्कुल ये दर्शाता है कि पीछे जो है बिल्कुल जो है सिल्वर की पॉलिश कर दी गई है और जिसकी वजह से सामने का सतह यहाँ पर चमकीला सतह बन रहा है। तो जब हम उत्तल दर्पण की बात करते हैं तो उत्तल दर्पण में आप लोग देख सकते हो कि उभरा हुआ, ठीक है, यहाँ पर कैसा सतह होता है, बिल्कुल उभरा हुआ सतह हुआ है, ठीक है। उभरा हुआ मतलब इसका पेट निकल गया है, पेटू है ये, कौन है ये, पेटू है, कौन है ये, पेटू है, बिल्कुल, ठीक है। तो ये पेटू है और यहाँ पर बाहरी तल जो है कैसा है, परावर्तक। अब इसको बाहरी तल क्यों बोल रहे हैं ये भी मैं बताऊंगी, ठंड रखो, बताऊंगी, बिल्कुल बताऊंगी। अब यहाँ पर इसको भीतरी तल बोल रहे हैं, तो भीतरी तल क्यों बोल रहे हैं ये भी मैं आप लोगों को बताऊंगी, पर समझना आपको ये है कि यहाँ पर जो ये जो है पेटू जो था इधर है ना, वो क्या था, वो इसका चमकीला सतह था और पेटू के अंदर में पॉलिश किया गया था। अब यहाँ पर क्या किया गया है, ये मान लो कि ये बेचारा कौन है, ये पतलू है, इसका पेट अंदर घुसा हुआ है, ठीक है, तो बिल्कुल पेट अंदर घुसा हुआ है, तो यहाँ पर जो है इधर के तरफ जो है पॉलिश किया गया है और अंदर की तरफ यहाँ पर प्रकाश की किरण आ रही है और यहाँ पर प्रकाश की किरण क्या हो रही है, परावर्तित हो रही है। तो इसका जो तल है ये परावर्तक तल है, इसको हम भीतरी तल को परावर्तक तल बोलते हैं। तो बाहरी और भीतरी तल हम क्यों बोलते हैं, तो इसको हम लोगों को समझना है कि जैसे कि मान लो कि हम लोगों ने जो उत्तल दर्पण बनाया है और जो अवतल दर्पण बनाया है, कि मान लो कि वो पूरे एक कांच के गोले का हिस्सा है, कांच का गोला ले लो या इस तरीके से एक बॉल ले लो, ठीक है, या इस तरीके से क्या ले लो, एक बॉल ले लो। तो जैसे कि बॉल को हम लोग का अगर हिस्सा एक साइड का जैसे कट कर दे, वैसे ही मान लो कि यहाँ पर कांच का एक गोला है, इसको अगर हम क्या करें, बिल्कुल साइड से कट कर दे, इधर से एक को कट कर दे, इधर से एक को कट कर दिए, ठीक है, बिल्कुल दो, दोनों हिस्से को हम लोगों ने कट कर दिया, ठीक है। तो ये जो है गोले का ये जो है बायां हिस्सा है और ये क्या है, ये दायां हिस्सा है, ठीक है, और ये कैसा हिस्सा है, बायां हिस्सा है। तो इस बायां हिस्सा में हम लोगों ने क्या किया, उभरे हुए तल, मतलब ये जो पेटू है, ठीक है, बिल्कुल ये क्या है, पेटू है, इस उभरे हुए तल को हम लोग क्या बना देते हैं, उत्तल दर्पण बना देते हैं। अब इसको उत्तल दर्पण बनाने के लिए हमको क्या करना पड़ता है, अंदर पॉलिश करना पड़ता है। हम लोग कैसे करते हैं, अंदर पॉलिश करते हैं। अंदर पॉलिश यहाँ पे लिखा हुआ है, भीतरी तल को क्या किया गया है, भीतरी तल को पॉलिश किया गया है। और यहाँ पर ये जो है कैसा है, बाहरी तल जो है ये परावर्तक तल है, बाहरी तल है ना, बाहरी परावर्तक तल है। तो ये क्या कहलाता है, ये जो है कहलाता है आप लोगों का उत्तल। ये क्या कहलाता है, उत्तल, ठीक है। तो पेटू मतलब उत्तल, कंफ्यूज बिल्कुल भी नहीं होना है। यहाँ पे पेटू मतलब उत्तल और यहाँ पे पतलू मतलब अवतल। अवतल में क्या कर रहे हैं, तो आप लोग देख सकते हो कि ये कांच के गोले का इस साइड का हिस्सा, दायां हिस्सा बिल्कुल हम लोगों ने जो है अवतल दर्पण बनाने के लिए लिया। और अवतल मतलब कि यहाँ पर क्या है, इसका पेट अंदर है, बिल्कुल इसका पेट अंदर घुसा हुआ है। और यहाँ पर जो है इस साइड जो है क्या किया गया है, बाहरी तल को पॉलिश किया गया है। और भीतरी सतह पर यहाँ पर क्या है, भीतरी सतह जो है, ये भीतरी सतह जो है वो क्या है, पेटू, ये पतलू है, ठीक है, भीतरी सतह परावर्तक तल है, भीतरी परावर्तक तल। ये तो उत्तल दर्पण क्या है, पेटू है, तो ये क्या है, पतलू, ठीक है, मोटू पतलू की जोड़ी, मोटू पतलू की जोड़ी बना दी भाई हमने, ठीक है। तो बिल्कुल ये वही डायग्राम है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जैसे कि कांच के टुकड़े का दोनों हिस्से का हम लोगों ने जब ऐसे काटा तो किस तरह से हम लोगों ने उत्तल और अवतल प्राप्त किया, ठीक है। अब यही डायग्राम है, यहाँ पर उत्तल और अवतल से जो है हम लोग जब इसको प्रदर्शित करते हैं, जब हम किरण आरेख वगैरह जो भी पढ़ेंगे तो सामान्य हम उत्तल और अवतल को इस तरह से बना करके प्रदर्शित करते हैं, ठीक है। तो ये जो है हमारा उत्तल दर्पण हो गया और ये उत्तल के जो पीछे का भाग है ये जो है पॉलिश्ड सतह हो गई, अंदर का हिस्सा पॉलिश किया गया है और बाहरी तल कैसा है, परावर्तक तल है। और यहाँ पर जो है आ, भीतरी तल जो है, यहाँ पर भीतरी तल परावर्तक है और यहाँ पे हम लोगों ने पॉलिश कहाँ पर किया है, बिल्कुल बाहर की तरफ पॉलिश किया है। तो ये जो बाहर की तरफ जब पॉलिश किया है तो ये अवतल, अब जब अंदर की तरफ पॉलिश किया है तो उत्तल। उत्तल और अवतल में क्या कोई कंफ्यूज होगा, हाँ कि ना, जल्दी से बताएंगे, हाँ कि ना, जल्दी से बताएंगे, बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। और डिटेल में हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो यहाँ पर ये क्या है, ये हमारा समतल दर्पण है। तो समतल दर्पण में किस तरह से प्रतिबिंब बनता है इसको हम लोग यहाँ पर डिटेल में पढ़ेंगे। ये आप लोगों का सवाल पूछ भी सकता है कि समतल दर्पण में प्रतिबिंब जो बनता है उसको पूरा आप जो है आ, मतलब एक्सप्लेन करिए, पूरा समझाइए और पूरा स्टेप बाय स्टेप आप लोगों को जो भी मैं अभी समझाऊंगी वो आप लोगों को नंबर में वन टू थ्री फोर लिख करके आप लोगों को क्या करना है, समझाते जाना है। तो बिल्कुल समतल सतह, समतल दर्पण, समतल दर्पण पर मतलब जो प्रतिबिंब बनता है वो कैसे बनता है, क्या होता है, तो वास्तविक और आभासी हम लोगों ने जो पढ़ा था उसी तरीके का है, पर ये हमारा टॉपिक अलग है, तो चीजें हम वही समझेंगे जो ऑलरेडी समझ चुके हैं। पर हम लोगों को जब समतल दर्पण का सवाल आएगा और यहाँ पर जब एक्सप्लेनेशन करना होगा तो कैसे करेंगे, आइए देखते हैं, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पर समतल दर्पण हम लोगों ने जो है प्रकाश के परावर्तन के बारे में जब पढ़ा था तो हम लोगों ने देख लिया था, ठीक है। तो समतल दर्पण में यहाँ पर कौन खड़ा है, मान लो यहाँ पर ये कौन खड़ा है भाई, मान लो ये कौन है, आप में से ही कोई, मान लो कि ये बच्चा है, क्या नाम है इसका, आकाश नाम है, मान लो क्या नाम है इसका, आकाश नाम है, ठीक है। तो ये आकाश यहाँ पर क्या है, खड़ा हुआ है, ठीक है। आ, अब ये आकाश जब ये दर्पण के सामने खड़ा है, ठीक है, तो क्या कर रहा है, अपने आप को देख करके बढ़िया से स्माइल दे रहा है। क्या कर रहा है, बढ़िया से स्माइल दे रहा है, मुस्कुरा रहा है कि अरे यार मैं तो बड़ा हैंडसम लग रहा हूँ, नया कपड़ा ट्राई कर रहा है क्या ये लगता है, नहीं, कुछ भी हो, बिल्कुल अपने आप को ये क्या कर रहा है, यहाँ पर दर्पण में देख रहा है और बड़ी सी स्माइल फेंक रहा है। और ये जब स्माइल फेंक रहा है, क्यों फेंक रहा है, क्या बन रहा है इसका, प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है। अब ये प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, तो आप लोग देख पा रहे हो कि समतल सतह, समतल दर्पण में मतलब क्या होता है, पीछे का तल जो है चिकना होता है, यहाँ पर ये वाली सतह जो है क्या होगी, पॉलिश्ड होगी, और चमकीली सतह सामने वाला हिस्सा क्या होगा, चमकीला सतह होगा। तो यहाँ पर क्या होगा, बिल्कुल जब ये अपना प्रतिबिंब देखेगा तो यहाँ पर क्या हो रहा है, प्रकाश का परावर्तन हो रहा है जरूर, पर इसका प्रतिबिंब दर्पण में कैसे बन रहा है, दर्पण में बन रहा है, दर्पण के पीछे की ओर बन रहा है, दर्पण के पीछे की ओर बन रहा है, ठीक है। और कैसा बन रहा है, ये आभासी प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है, आभासी प्रतिबिंब बन रहा है। और हमने ऑलरेडी पढ़ लिया है कि जब भी आभासी प्रतिबिंब बनता है तो कैसा बनता है, ये हमेशा सीधा प्रतिबिंब बनता है, ठीक है, सीधा प्रतिबिंब बनता है। और जब हम समतल दर्पण की बात कर रहे होते हैं तो समतल दर्पण के केस में क्या होता है कि ये जितने साइज का यहाँ पर आकाश नाम का लड़का खड़ा हुआ है, उतने ही साइज का यहाँ पर क्या बनेगा, उतने ही सेम साइज का प्रतिबिंब बनेगा यहाँ पर। और जो है जितनी दूरी से ये दर्पण के सामने खड़ा हुआ है, दर्पण के पीछे भी क्या बनेगा, समान दूरी पर बनेगा, दर्पण के पीछे समान दूरी पर। तो बिल्कुल मैंने आप लोगों को तीन चार स्टेप्स अभी बता दिया है। आप लोग अगर परीक्षा में लिखोगे, बिल्कुल पुस्तक पढ़ना अनिवार्य है, पुस्तक पढ़ोगे तो चीजें अच्छे से आप लोगों को और समझ में आएंगी। तो जो भी चीजें मैंने अपने आपको समझाई है तो यही चीजों को आप लोगों को परीक्षा में लिखना है। अगर आप लोगों को वस्तुनिष्ठ प्रकार के प्रश्न आएंगे तो इनसे ही संबंधित आएंगे। आभासी बनेगा, सीधा बनेगा, उसकी दूरी कितनी होगी, तो दर्पण के सामने जितनी दूरी पर खड़ा है दर्पण के पीछे भी उतनी ही दूरी पर क्या बनेगा, उसका प्रतिबिंब बनेगा, ठीक है। तो इस तरह से समतल दर्पण में प्रतिबिंब जो है बनता है। बिल्कुल अगर हम कैंडल की बात करें तो कैंडल के केस में भी वही हो रहा है, जैसे कि हम लोग क्या कर रहे हैं, यहाँ से हम लोग देख रहे हैं। अब यहाँ से क्या हो रहा है, इस कैंडल से प्रकाश की किरण जो है इस दर्पण पर टकरा रही है, और यहाँ पर दर्पण पर टकराने के पश्चात हम लोगों को क्या हो रहा है कि मान लो कि कैंडल जो है किसी दर्पण के सामने रखा है, ये क्या है, दर्पण का जो है पॉलिश्ड सतह है और सामने का हिस्सा चिकना सतह है, ठीक है, सामने का हिस्सा क्या है, चिकना सतह है। तो मान लो यहाँ पर दर्पण जैसे रखा हुआ है, ये सॉरी दर्पण रखा हुआ है, दर्पण के सामने हम लोगों ने कैंडल रख दिया। अब हमारी आंखों में जैसे पहले तो हम क्या कर रहे थे, यहाँ पर आकाश अपने आप को खुद देख रहा था, ठीक है। अब मान लो कि ये आकाश की ही आंखें हैं, आकाश क्या कर रहा है, दर्पण में के सामने रखे हुए कैंडल को दर्पण में देख रहा है, ठीक है, दर्पण के सामने रखे हुए कैंडल को देख रहा है आकाश। तो इसको कैसा दिखाई दे रहा है, बिल्कुल यहाँ पर जो है यहाँ पर सतह से क्या होता है, यहाँ पर किरणों का परावर्तन होता है। किससे? इस कैंडल से निकलने वाली प्रकाश किरणों का परावर्तन होता है और इसका प्रतिबिंब हमको यहाँ पर दिखाई देता है। ये कैसा प्रतिबिंब है? आभासी प्रतिबिंब है। और यहाँ पर आभासी प्रतिबिंब में क्या होता है, बिल्कुल जो भी आप लोगों ने आभासी प्रतिबिंब में जो प्रकार पर, परावर्तित किरणें मिलती हुई प्रतीत होती है, बट एक्चुअल में क्या हो रही है, वो फैल रही है, जो हमारी आंखों तक पहुंच करके हम लोगों को यहाँ पर प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है। ये सीधा प्रतिबिंब है। कैसा प्रतिबिंब है? सीधा है। और कैसा है? सीधा प्रतिबिंब है और आभासी प्रतिबिंब है। और ये कैसे बन रहा है? दर्पण के पीछे बन रहा है। तो जितनी दूरी पर कैंडल रखा हुआ है उतनी ही दूरी पर दर्पण के पीछे हम लोगों को क्या दिखाई देगा? प्रतिबिंब दिखाई देगा। तो ये हम लोगों ने पूरा डिटेल पढ़ लिया है। अब हम बात करेंगे गोलीय दर्पण के बारे में। तो आप लोगों के सामने यहाँ पर इमेज दिखाई दे रही है, बिल्कुल यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि गोलीय दर्पण में जो अवतल दर्पण और उत्तल दर्पण दो प्रकार होते हैं गोलीय दर्पण के, वो कैसे बनते हैं। तो बिल्कुल अगर आप, जैसे कि मैंने इसके पहले भी बताया है, बॉल का अगर एक साइड का हिस्सा अगर आप कट कर दोगे तो एक बार अगर आप अंदर को पेंट करोगे तो एक प्रकार का दर्पण बनेगा, अगर बाहर को पेंट करोगे तो दूसरे प्रकार का दर्पण बनेगा। और बहुत सारे आप लोग यहाँ पर एग्जाम्पल्स देख सकते हो जो आसपास, अपने आसपास आप लोगों ने अपनी लाइफ में जो है ये सारी चीजें देखी होंगी जो, जो है इस्तेमाल होती है। ये बिल्कुल गोलीय दर्पण के ही प्रकार है। कौन सा दर्पण गोलीय दर्पण होता है, कौन सा दर्पण उत्तल दर्पण होता है, इसके बारे में हम पूरा डिटेल में समझेंगे। जब हम लोग उत्तल और अवतल दर्पण के किरण आरेख को समझ जाएंगे तो ये सारी चीजें हम लोगों को समझ में आएगी। पहले मैं आप लोगों को इंटरेस्टिंग चीज मैं आप लोगों को बता देती हूँ, जैसे कि आप लोगों ने कभी पहाड़ी एरिया में जो है ट्रैवल जरूर किया होगा या आप लोगों ने मूवीज में या पिक्चर में जरूर देखा होगा कि बहुत ज्यादा खतरनाक मोड़ जब रहते हैं तो वहां पर क्या होता है कि जब ड्राइवर कार चला रहा होता है या कोई चार बड़ी गाड़ी चला रही हो चला रहे होते हैं तो होता क्या है कि तीक्ष्ण मोड़ में उनको जो है आगे का दिखाई नहीं दे रहा होता है। तो वहां पर क्या लगाता है लगा होता है, इस तरह के दर्पण लगे होते हैं, जहां पर क्या होता है कि ड्राइवर जो है आगे का जो तीक्ष्ण मोड़ का हिस्सा है तो वहां से कोई गाड़ी आ रही है या नहीं आ रही है, इस चीज को इस दर्पण के माध्यम से देख सकता है। तो है ना इंटरेस्टिंग, बड़ा ही मजेदार है। पर ये बताओ, कौन बता सकता है कि ये उत्तल दर्पण है कि अवतल दर्पण? क्या कोई बच्चे बता सकते हैं कि ये उत्तल दर्पण है या अवतल दर्पण? अगर बता सकते हैं तो जल्दी से मेरे को कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएंगे। उसी तरह से आप लोगों ने कार के साइड में इस तरह का एक दर्पण देखा होगा, जहां पर ड्राइवर क्या करता है कि अगर उसको राइट मोड़ना होता है, लेफ्ट मोड़ना होता है, जो भी आगे जब बढ़ना होता है तो बिल्कुल अपनी सुरक्षा के लिए सेफ्टी पर्पज से वो यहाँ पर जो है साइड के मिरर्स में, दर्पण में जो है पीछे आ रही गाड़ियों को देखता है। ठीक है, तो जब पीछे आ रही गाड़ियों को यहाँ पर देखता है, चाहे वो बाइक हो, एक्टिवा हो, कोई भी प्रकार की गाड़ी हो, हर प्रकार की गाड़ियों में दो साइड में ये दर्पण लगे होते हैं जो कि पीछे के गाड़ियों को देखने के लिए काम में आते हैं, जहां पर जो प्रतिबिंब हम लोगों को दिखाई देता है वो कैसा प्रतिबिंब दिखाई देता है, दूर की वस्तु भी हम लोगों को बहुत ही छोटे से रूप में हम लोगों को प्रतिबिंब के रूप में दिखाई देती है। और बिल्कुल यहां पर भी एक गोलीय दर्पण ही लगा हुआ है, आप लोग देख पा रहे हो कि यहां पर मतलब कि आ, मतलब किसी दरवाजे का इमेज, बहुत बड़ा सा इमेज छोटा होकर के दिखाई दे रहा है। और इसी तरह से कई बार क्या होता है कि घरों में सेफ्टी के लिए दरवाजों के पास एक छोटा सा दर्पण लगाया जाता है। उसमें क्या होता है कि जैसे कि मान लो कि आ, मतलब घर पे लेडीज अगर अकेली होती है तो बिल्कुल सेफ्टी पर्पज से इस चीज को लगाया जाता है कि कोई अगर नॉक करता है, खटखटाता है दरवाजा, तो दरवाजे के बाहर कौन आया है इस चीज को देखने के लिए बिल्कुल छोटा सा कैमरा लगा होता है। जरूर आप लोग आगे उसकी भी चित्र आप लोग देखोगे, इमेज में आप लोगों को दिखाऊंगी। तो उस चित्र में क्या होता है कि बहुत मतलब कि जो बड़ा सा इंसान है वो बिल्कुल छोटा सा होकर के दिखाई देता है, तो बिल्कुल वो भी गोलीय दर्पण का ही उदाहरण है। और बिल्कुल इस तरह से आप लोगों ने टाटा स्काई या फिर डिश टीवी भी देखा होगा। और इस तरह के जो है मतलब सोलर रिलेटेड जो है सोलर आ, सोलर यंत्र भी इस तरह के शेप में जो है बनाए जाते हैं। तो बिल्कुल पहले तो मैं आप लोगों को टाटा स्काई का एग्जाम्पल देना चाहूंगी, क्योंकि हर घर में टाटा स्काई जरूर लगा होता है। अगर नहीं लगा हो तो पड़ोसी के घर में तो जरूर देखा होगा, क्यों भाई, है कि नहीं? जल्दी से बताओ, पड़ोसी के घर में तो जरूर देखा ही होगा। और होता क्या है कि जब सिग्नल नहीं आता या कभी क्या होता है कि हवा तूफान की वजह से यहां पर जो ऊपर के हिस्से में एक फोकस जो लगा होता है अगर वो हिल जाता है तो करते क्या है, बिल्कुल जो है एक भाई ऊपर चढ़ा होता है और एक सिस्टर जो होती है बिल्कुल रिमोट के पास होती है और बिल्कुल इस तरह से चिल्ला करके बोलती है कि भाई पूछता है कि आया आया क्या सिग्नल आया, क्या क्लियर इमेज आई, क्या टीवी में हम लोगों को जो है क्लियर दिखाई दे रहा है, झिलमिला तो नहीं रहा है। तो बिल्कुल इस तरह की कहानी तो हर घर में होती है, मेरे घर में भी होती थी बचपन के टाइम पे। तो बिल्कुल अब तो टीवी देखना ही बंद हो गया, क्योंकि जब आप बाहर जाना स्टार्ट करते हो पढ़ाई करने के लिए तो फिर मौका ही नहीं मिलता, समय ही नहीं मिलता है कि आप लोग टीवी के सामने बहुत ज्यादा बैठ सको। बट ये बिल्कुल बचपन की एक मेमोरीज है, काफी ज्यादा मजा भी आता था, बहुत चिल्लम चिल्ली भी होती थी। तो बिल्कुल करते क्या थे हम, यहाँ पर फोकस को सेट करते थे। प्रॉपर फोकस जब एक जगह सेट होता था तो होता क्या है इसमें कि सिग्नल जो है इस माइक पर ऊपर लगे माइक पर एक जगह इकट्ठे हो पाता है, जब हम लोगों को जो है हमारे टीवी पर जो पिक्चर है वो बहुत ही क्लियर दिखाई देती है। ठीक है, तो ये कैसा कॉन्सेप्ट होता है, तो बिल्कुल ये जो है आप लोगों का उत्तल दर्पण अवतल दर्पण के कॉन्सेप्ट पर ही डिपेंड करता है। तो बिल्कुल इतने सारे जो एग्जाम्पल्स मैंने आप लोगों को बताए हैं ये सब कैसे काम करते हैं, आइए देखते हैं अवतल और उत्तल दर्पण के एक्सप्लेनेशन से। तो यहां पर आप लोगों को अवतल दर्पण दिखाई दे रहा है, तो बिल्कुल इसके पहले भी मैंने आप लोगों को एक डायग्राम दिखा करके बताया था। बिल्कुल यहां पर मैंने आप लोगों को बताया था कि जब हम क्या करते हैं अंदरी सतह पर क्या कर देते हैं, यहां पर अगर हम पॉलिश कर देते हैं तो ये जो मोटू है, कौन है ये, ये जो मोटू है वो क्या कहलाता है, उत्तल दर्पण कहलाता है। बाहरी तल यहां पर परावर्तक का कार्य करता है और अवतल दर्पण में जो है यहां पर जो है गोले की बाहरी सतह जो है यहां पर जो है पॉलिश्ड होती है और यहाँ पर ये जो है पतलू है, है ना, इसका पेट अंदर घुसा हुआ है, अंदर दबा हुआ है, अवतल, अवतल, ठीक है, अंदर घुसा हुआ। उत्तल मतलब बाहर, उत्तल बाहर मतलब कि बाहर का तल परावर्तक तल, और यहाँ अवतल में अंदर का तल, अवतल मतलब अंदर का तल जो होता है वो क्या होता है, परावर्तक तल का कार्य करता है। और बिल्कुल इस चित्र में आप लोग देख सकते हो कि ये जो एक गोले का हिस्सा होता है, इस हिस्से में हम लोगों ने बाहर के तल को क्या किया हुआ है, बाहर के तल को हम लोगों ने पॉलिश किया हुआ है, अंदर का तल जो है क्या कर रहा है, परावर्तक का कार्य कर रहा है। और ये किसी एक गोले का हिस्सा है, साइड का टुकड़ा, जिसे मैंने आप लोगों को बॉल को कट करके जो है एक पिक्चर में दिखाया बिल्कुल। और इसका जो केंद्र होता है वो क्या कहलाता है, जो गोले का केंद्र है इस दर्पण का वक्रता केंद्र कहलाता है, जिसको हम सी से प्रदर्शित करते हैं। और यहां पर ये जो वक्रता केंद्र की जो अक्ष की लाइन होती है, बिल्कुल इसको हम लोग क्या कहते हैं, मुख्य अक्ष कहते हैं। और यहां पर दर्पण के बिल्कुल बीच वाला जो ये बिंदु है, जिसको हम क्या करते हैं, इस पी अक्षर से प्रदर्शित करते हैं, ये कहलाता है क्या, ध्रुव। क्या कहलाता है, ध्रुव कहलाता है। और बिल्कुल दर्पण के ऊपरी और नीचे सिरे को जो है हम यहाँ पर एम और एम डैश से दर्शा रहे हैं, ए ए डैश से भी दर्शा सकते हो। नामांकन करना है, चित्र आप लोगों को परीक्षा में नामांकित चित्र ही बनाना है, पर बिल्कुल हम लोगों ने यहाँ पर देखा कि मतलब क्या क्या यहाँ पर जो है राशियां क्या क्या कहलाती है। और बिल्कुल वक्रता केंद्र से इस ध्रुव के जो बीच की दूरी है वो क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है। क्या कहलाती है, इस दर्पण की त्रिज्या कहलाती है। और बिल्कुल एक किसी खोखले कांच के गोले के हिस्से के समान होता है। तो ये तो अवतल दर्पण की आकृति हो गई। उत्तल दर्पण की बात करें तो उत्तल दर्पण में क्या होता है कि ये बिल्कुल ये भी जो है खोखले कांच के गोले का हिस्सा है। इस खोखले गोले का जो केंद्र है वो इस दर्पण का केंद्र कहलाता है, जिसको हम क्या करते हैं यहाँ पर सी अक्षर से प्रदर्शित करते हैं। और बिल्कुल इस दर्पण का जो ये अक्ष का जो ये जो है मुख्य अक्ष, ये तो मैंने बता ही दिया, और ये वाला बिंदु ध्रुव जैसे अवतल दर्पण में देखा था ठीक उसी प्रकार से। और यहाँ पर ये जो है वो क्या कहलाती है, वक्रता त्रिज्या कहलाती है। सॉरी, ये वक्रता त्रिज्या कहलाती है। बिल्कुल वक्रता केंद्र से यहां तक ध्रुव तक की दूरी, वक्रता केंद्र से ध्रुव तक की दूरी वक्रता त्रिज्या कहला रही है। तो अवतल और उत्तल दर्पण दोनों के लिए हम लोगों ने देख लिया। और इसको समझने के लिए एक और बहुत ही बेस्ट एग्जाम्पल लेते हैं। हम अपने घर के किचन से एक चम्मच अगर उठाए तो बिल्कुल आप लोगों को पता है कि अगर कोई अच्छा सा चम्मच हो तो बिल्कुल मोटा शाइनिंग करता हुआ चम्मच है, ठीक है। तो अगर आप उसमें अपना चित्र देखने की कोशिश करोगे तो जाओ एक काम करो, जाओ किचन से चम्मच उठा के लाओ, ठीक है, जाओ किचन से चम्मच उठा के लाओ, या फिर बिल्कुल आप ट्राई करना, इसको जरूर ट्राई करना, अलट पलट के देखना, ठीक है। तो जिस हिस्से से आप खाते हो, ठीक है, जिस हिस्से से खाते हो, तो I think ये वाला हिस्सा जो है जिससे आप लोग खाते हो, ठीक है, तो ये वाला जो हिस्सा है जिससे आप लोग खाते हो, तो यहाँ पर आप लोगों को अपना चेहरा बिल्कुल दिखाई दे रहा है इस तरह से। ये जो है किसका, ये जो कौन सा है, ये अवतल दर्पण। अवतल दर्पण का मतलब ये हो गया कि जिस हिस्से से आप खाना खाते हो वो गड्ढा वाला जो हिस्सा होता है, बिल्कुल इसका पेट अंदर की तरफ होता है, किधर होता है, अंदर की तरफ होता है। और ये अवतल दर्पण का कार्य करता है, जिसमें आप लोगों को अपना जो छवि है, अपना जो प्रतिबिंब है आप लोगों को इस तरह से दिखाई देगा। और इसी प्रकार अगर आप दूसरे साइड की बात करोगे तो ये वाला सिरा, ठीक है, जो पीछे का जो सिरा होता है जो उत्तल दर्पण की तरह कार्य करेगा, यहां पर आप लोगों को अपना प्रतिबिंब जो है इस तरह से उल्टा दिखाई देगा। तो ऐसा क्यों होता है, ऐसा क्यों होता है, इस बात को समझने के लिए हम लोग किरण आरेख की बात करेंगे। और किरण आरेख बनता कैसे है उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण यानी कि गोलीय दर्पण के लिए, तो उसके पहले हम लोगों को किरण आरेख बनने या फिर प्रतिबिंब के बनने के नियम को समझना होगा। क्या समझना होगा? प्रतिबिंब के बनने के नियम को समझना होगा। तो नियम को समझने के लिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पर चित्र में देख रहे हैं कि अवतल और उत्तल के जो फोकस बिंदु है वो कहां पर होंगे। फोकस बिंदु की बात कर रही हूं तो भाई फोकस, जैसे कि आप लोगों को अपने पढ़ाई पर फोकस करना होता है, बिल्कुल अगर आप लोगों का एक लक्ष्य पर अगर अपना फोकस रहेगा, अगर आप लोगों को पता रहेगा कि जिंदगी में क्या करना है और उस चीज पर अगर आप फोकस करोगे तो आप लोगों को जो है जरूर जो है सक्सेस मिलेगा। ठीक उसी तरीके से यहां पर भी हमारे अवतल और उत्तल दर्पण में भी फोकस बिंदु होता है, जो मैं आप लोगों को बता रही थी टाटा स्काई का वो फोकस वाला पॉइंट जिसको जा करके सेट करते, तो इसीलिए करते हैं कि होता क्या है, अनंत से, अनंत मतलब कि काफी दूर से, मतलब इस दर्पण के तुलना में काफी दूर से जो है सिग्नल्स आ रहे होते हैं, हमारे टीवी के सिग्नल्स जो उस छतरी पर आकर के टकराते हैं और टकरा कर हमको क्या करना होता है, इसको बिल्कुल फोकस बिंदु पर फोकस करना होता है ताकि हम लोगों को टीवी में जो पिक्चर है, जो चित्र है वो बिल्कुल क्लियर क्लियर दिखाई दे। तो उसी तरह से यहां पर हम लोगों को दर्पण में जो फोकस फोकस होता है उसको हम लोगों को यहां पर समझना है। इसको हम लोग प्रिंसिपल फोकस बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको? हम लोग प्रिंसिपल फोकस बोलते हैं। और यहां पर कौन उत्तल है कौन अवतल, बताओ जल्दी से। मैंने आप लोगों को बताया था, देखो यहाँ पर अंदर की तरफ पॉलिश करी गई है, ये वाला हिस्सा जो है कैसा है, ये वाले हिस्से में पॉलिश करा गया है और ये बाहर का जो हिस्सा है ये क्या है, चमकीला हिस्सा है। और इस बाहर के चमकीले हिस्से में क्या हो रही है, प्रकाश की किरणें जो है काफी दूर से आ रही है, अनंत से आ रही प्रकाश की किरणें क्या होती है, यहाँ पर जो है बिल्कुल यहाँ पर टकराती है। और ये बीच वाली लाइन जो है मुख्य अक्ष है, आप लोगों को पता है, ये जो है आ, मतलब कि खोखले गोले का वक्रता केंद्र, जो इस दर्पण का भी वक्रता केंद्र होगा। जल्दी से बताओ कि ये अवतल है कि उत्तल? पेटू है, पेटू है मतलब कि उत्तल है। क्या है? पेटू है मतलब कि उत्तल है। तो बिल्कुल हाँ, ये उत्तल दर्पण है। और इस उत्तल दर्पण में क्या हो रहा है कि यहां पर टकराकर प्रकाश की किरणें बिल्कुल परावर्तन के नियम का पालन कर रही है, परावर्तन के नियम का पालन कर रही है। इसका मतलब क्या है, आपतन कोण और परावर्तन कोण यहां पर बराबर होगा। कैसे बराबर होगा? क्योंकि देखो इस बिंदु पर जब आ रही है तो ये आपतन बिंदु कहलाएगा और आपतन बिंदु से बिल्कुल अगर आप अभिलंब बना करके देखोगे तो हर जगह पर ये जो है इस तरह से अभिलंब बनेगा और यहां पर आपतन कोण और परावर्तन कोण का मान बराबर होगा। तो भाई ये जो परावर्तन का नियम है हर जगह फॉलो होगा। तो अगर आप लोगों को याद नहीं रहता है परीक्षा में कि उत्तल दर्पण से हमको चित्र कैसे बनेगा, तो बिल्कुल अगर आप बेसिक कॉन्सेप्ट आप लोगों का क्लियर होगा ना, तो आप खुद से बिना याद किए भी बना सकते हो। बात समझ में आ रही है बेटा? सभी बच्चों को समझ में आ रही है बात? बिना याद रखे अगर आपको कॉन्सेप्ट क्लियर है, अगर आपने सही ढंग से पढ़ा है, अगर जो मैडम ने आपको समझाया है उसको आपने ध्यान से सुना है और पुस्तक में ध्यान से सेल्फ स्टडी किया है, तो जरूर ये आप लोगों को समझ में आएगा और बिल्कुल परावर्तन के नियम का पालन कर रही है। और यहां पर हो क्या रहा है, ये देखो कि ये जो है एक्चुअल में मतलब असलियत में ये प्रकाश किरणें जो है फैल रही है, है ना, मिल नहीं रही है, ये असलियत में फैल रही है। बल्कि यहां पर अगर हम लोग पीछे की ओर इन लाइंस को बढ़ाएं तो पीछे की ओर क्या होगी, ये मिलती हुई प्रतीत होंगी। पीछे की ओर जब ये मिलती हुई प्रतीत होंगी तो सारी किरणें किसी एक बिंदु पर, किसी एक बिंदु पर इकट्ठी हो रही है। तो यहां जहां पर इकट्ठी हो रही है वही बिंदु क्या कहलाता है, फोकस बिंदु कहलाता है। ये क्या है, उत्तल दर्पण का फोकस बिंदु है। क्या है ये, उत्तल दर्पण का फोकस बिंदु। ठीक है, अब इसी तरह से हम यहां पर बात करेंगे अवतल दर्पण की। तो ये देखो बेचारा पतलू, इसका पेट अंदर घुसा हुआ है बिल्कुल। या यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो है पॉलिश करी गई है इसके पीछे के हिस्से में। और जब यहाँ पर क्या हो रहा है कि जब यहाँ पर प्रकाश की किरणें आपतित हो रही है तो बिल्कुल हम लोगों को देखो डायग्राम आप लोगों को परीक्षा में बनाना है तो एरो का साइन जरूर लगाना है। क्या करना है, एरो का साइन जरूर लगाना है। कहीं पर भी एरो का साइन नहीं भूलोगे। यहां पर हम भूल गए हैं तो लगा लेते हैं, कोई बात नहीं। अनंत से आ रही है प्रकाश किरणें, इसका मतलब यह है कि इस दर्पण की तुलना में काफी दूर से आ रही है, इस दर्पण की तुलना में काफी दूर से आ रही है। ठीक है, तो उसको हम लोग अनंत बोलते हैं। तो अनंत से आ रही प्रकाश की किरणें इस दर्पण से टकराती है और यहां पर आपतन बिंदु से ठीक जो है परावर्तन के नियम का पालन करते हुए ये क्या होती है, परावर्तन के नियम का पालन करते हुए परावर्तित हो जाती है। और यहां पर क्या हो रही है, ये किसी एक बिंदु पर मिल रही है और इस बिंदु को हम लोग क्या बोलते हैं, फोकस बिंदु बोलते हैं। और यहां पर सारी किरणें वास्तव में इकट्ठी हो रही है। ठीक है, तो यहां पर वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है। ठीक है, बिंदु रूप में बन रहा है, वास्तव में इकट्ठी हो रही है। और यहां पर ये जो है क्या कहलाता है, इस अवतल दर्पण का फोकस बिंदु कहलाता है। क्या कहलाता है, अवतल दर्पण का फोकस बिंदु, है कि नहीं। और बिल्कुल वक्रता केंद्र तो वक्रता केंद्र ही है, खोखले गोले का केंद्र वक्रता केंद्र है। अगर आप लोग देखोगे तो ये वक्रता केंद्र से ये ध्रुव के बीच की जो दूरी है ये वक्रता त्रिज्या कहला रही थी। और अगर यहाँ पर अगर आप ध्यान से समझोगे, ध्यान से देखोगे तो आप लोगों को देखकर ही समझ में आ जा रहा होगा कि ये जो वक्रता त्रिज्या है, ठीक है, बिल्कुल दो गुना है किसका, इस फोकस का, इस फोकस का फोकस दूरी का, फोकस दूरी का दो गुना है। तो यहां पर अगर आप लोगों को समझ में आएगा तो बिल्कुल आप लोग यहां पर लिख सकते हो कि जो फोकस दूरी है ध्रुव से, कहां से, ध्रुव से जो फोकस दूरी है वो क्या है, जो हमारी वक्रता त्रिज्या है उसकी आधी है। क्या है, इस वक्रता त्रिज्या की आधी है। या तो आप ये लिख सकते हो कि जो फोकस है, या तो फिर ये लिख सकते हो कि जो त्रिज्या है, वक्रता त्रिज्या है वो क्या है, फोकस दूरी का दो गुना है। त्रिज्या है वो फोकस दूरी का दो गुना। तो बिल्कुल ये आप लोग जब ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करोगे, जब आप न्यूमेरिकल्स करोगे, छोटे-छोटे आंकिक प्रश्न हल करोगे, तो वहां पे आप लोगों को जरूर काम आएगा। तो बिल्कुल इस चीज का ध्यान रखना है। गोलीय दर्पण से प्रतिबिंब बनने के लिए और कौन-कौन से नियम होते हैं, तो इन नियमों को भी हम लोग समझ लेते हैं। तो यहां पर पहला नियम क्या बोल रहा है कि मुख्य अक्ष के समानांतर आने वाली सभी प्रकाश किरणें केवल फोकस से होकर जाएगी अथवा जाती हुई प्रतीत होगी। बिल्कुल यहां पर भी देखो मुख्य अक्ष के समानांतर, ये देखो ये क्या है हमारा, ये वाला जो है वो क्या है, मुख्य अक्ष है। और सारी किरणें जब यहां पर आ रही थी तो कैसी आ रही थी, मुख्य अक्ष के समानांतर ही आ रही थी। और ये जब वापस परावर्तित होकर के जा रही थी तो कैसे हो जा रही थी, फोकस से होकर जा रही थी या फिर जाती हुई प्रतीत हो रही थी। दूसरा नियम क्या है, फोकस से होकर जाने वाली अथवा फोकस की ओर आने वाली सभी प्रकाश किरणें मुख्य अक्ष के समानांतर परावर्तित होती है। इसका मतलब यह है कि अगर किरणें फोकस से होकर के आएंगी तो जाएगी कैसे, समानांतर होके जाएगी। किसके समानांतर, तो मुख्य अक्ष के समानांतर होकर के जाएगी। तो बिल्कुल इसके लिए भी हम यहाँ पर चित्र देख लेते हैं। तो जो हम नियम पढ़ रहे हैं यहाँ पर हम चित्र के माध्यम से समझेंगे। देखो पहला नियम क्या था, देखो थ्योरी में आप लोगों को बता दूंगी। एक काम करते हैं, यहाँ पर हम डायग्राम से पूरा समझ लेते हैं। देखो फिजिक्स बहुत आसान है बेटा, अगर आपको जो है इमेजिन करना आ गया, अगर आपको दिमाग में रेखा चित्र पिक्चर आप लोगों को इमेजिन करना आ गया तो फिजिक्स से सरल कोई सब्जेक्ट नहीं है और फिजिक्स से इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट नहीं है। होता क्या है कि जब बचपन में हम लोगों को जो है आ, समझ नहीं आता है तो हमको वो टफ लगता है या फिर बोरिंग लगता है, जबकि सबसे इंटरेस्टिंग सब्जेक्ट है हमारा फिजिक्स। बहुत ही आसान और बहुत ही मजेदार, और आप सबके लिए इसको मैं और भी आसान बनाना चाहती हूँ। कैसे आसान बनाएंगे, तो हम इन चीजों को बहुत ही अच्छे से रेखा चित्र के माध्यम से इमेजिन करके, बिल्कुल मैं बीच-बीच में अगर जरूरत पड़ता है तो आप लोगों को वीडियोस भी दिखाती रहती हूँ, तो उसके माध्यम से हम क्या करेंगे, इसको बहुत ही सरल बनाएंगे। तो ये हमारा पहला नियम है। क्या है ये हमारा पहला नियम है। पहला नियम क्या कह रहा है कि यहां पर जो है क्या कर रहा है, ये मुख्य अक्ष है हमारा। क्या है ये मुख्य अक्ष। तो मुख्य अक्ष के समानांतर जब हम लोगों के पास यहां पर क्या हो रही है, मुख्य अक्ष के समानांतर जब किरण आ रही है और यहां पर आकर के दर्पण से टकरा रही है, चाहे वो उत्तल दर्पण हो चाहे वो अवतल। देखो ये हम लोगों अवतल के लिए देख रहे हैं, ये हमारा क्या है, उत्तल दर्पण है। देखो बचपन में उत्तल और अवतल में ही इतना दिमाग घूम जाता है कि समझ में नहीं आता। मैंने आप लोगों के लिए बहुत ही आसान कर दिया है। उत्तल उभरा हुआ, पेटू है ना, अवतल अंदर है जिसका पेट अंदर घुसा हुआ है, बेचारा खाता नहीं है, पतलू है, ठीक है। तो यहाँ पे ये अवतल है, ये उत्तल है, और दोनों के ही केस में अगर मुख्य अक्ष के समांतर कोई प्रकाश की किरण आती है तो परावर्तन के पश्चात क्या होती है, फोकस से होकर के जाती है, या फिर परावर्तन के पश्चात फोकस से होकर के जाती हुई प्रतीत होती है। जाती हुई प्रतीत होती है का मतलब यह है कि जब हम लोग इसको पीछे की तरफ बढ़ाते हैं तो ये बिंदु आकर के कहां पर मिलती है, फोकस बिंदु पर ही आकर के मिलती है। तो ये हमारा पहला नियम हो गया, ठीक है। दूसरा नियम क्या बोल रहा है कि फोकस से होकर जाने वाली, मतलब फोकस से होकर आने वाली जो किरणें हैं वो समान परावर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समानांतर जाती है। तो देखो ये वाला जो है हमारा दूसरा नियम, तो ये दूसरे वाले में आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर प्रकाश किरण है, फोकस बिंदु को क्रॉस करके आ रही है। यहाँ पर किसको क्रॉस करके आ रही है? ये प्रकाश किरण इस फोकस बिंदु को क्रॉस करके आ रही है। और जब ये फोकस बिंदु को क्रॉस करके आ रही है तो परावर्तन के पश्चात ये कैसे जा रही है? मुख्य अक्ष के समानांतर। कैसे जा रही है? मुख्य अक्ष के समानांतर। और बिल्कुल उत्तल दर्पण के लिए भी सेम होगा, तो दोनों के लिए नियम सेम होंगे, चाहे अवतल रहे चाहे उत्तल रहे। तो यहाँ पर जो है बिल्कुल फोकस से होकर आती हुई प्रतीत हो रही है। कैसे? जब इसको पीछे की तरफ बढ़ाएंगे तो फोकस से होकर आती हुई प्रतीत होगी और जाएगी कैसे? मुख्य अक्ष के समानांतर जाएगी। तो नियम दोनों के लिए ही लागू होंगे। दो नियम हम लोगों ने पढ़ लिए हैं। तीसरा आप लोग देख सकते हो यहाँ पर, तीसरा जो है क्या बोल रहा है कि अगर यहाँ पर आपतित किरण, मतलब कि अगर मान लो कि प्रकाश की किरण आ रही है और ये वक्रता केंद्र से होकर के आ रही है, कहां से होकर के आ रही है? अगर ये जो है क्या है, वक्रता केंद्र है, ठीक है, ये वक्रता केंद्र, ये फोकस बिंदु और ये ध्रुव, ठीक है। तो वक्रता केंद्र से जब आ रही है तो वापस भी कहां से जाएगी? तो बिल्कुल ये वापस जाएगी तो बिल्कुल वक्रता केंद्र से ही होकर के जाएगी। वापस किधर से जाएगी? वक्रता केंद्र से ही होकर के जाएगी। अगर हम बात करें उत्तल दर्पण की, तो उत्तल दर्पण के केस में भी यही होगा। यहां पर किरण आपतित हो रही है और बिल्कुल परावर्तित जब होगी तो बिल्कुल ये भी क्या है, पीछे की ओर जब आगे बढ़ाएंगे तो यहां पर आप लोगों को पता चलेगा कि वक्रता केंद्र से ही वापस जा रही है, ठीक है। तो ये तीसरा नियम हम यहां पर देख लेते हैं कि वक्रता केंद्र से गुजरने वाली अथवा वक्रता केंद्र की ओर आने वाली प्रकाश की किरण अपनी मार्ग पर वापस लौट जाती है। जिस रास्ते से आएगा उसी रास्ते पे नाक की सीध में वापस चला जाएगा। कैसे चला जाएगा? नाक की सीध में बिल्कुल वापस चला जाएगा बेचारा, ठीक है। और यहां पर अब देखो, यहां पर आप लोग देख सकते थे कि यहां पर आपतन बिंदु था, तो बिल्कुल आपतन बिंदु में प्रकाश के परावर्तन का नियम का पालन यहां पर भी हो रहा है। आपतन कोण शून्य था तो परावर्तन कोण भी क्या है यहां पर शून्य है। जिस रास्ते से आया उसी रास्ते से चला गया, क्योंकि ये बिंदु जो है बिल्कुल इस दर्पण के अभिलंब का कार्य करता है। तो अभिलंब मान लो कि ये समतल दर्पण में जैसे हम लोगों ने जो नियम पढ़ा था, तो यहाँ पर मान लो कि ये अभिलंब से किरण आ रही है, ठीक है, अभिलंब से किरण अगर आ रही है तो ये इसी से होकर के वापस चली जाएगी। ठीक वही चीज यहां पर हो रहा है और वक्रता केंद्र से गुजरते हुए वो आ रही थी, ठीक है। तो यहां पर जो है आखिरी नियम हम लोग समझेंगे, चौथा नियम। चौथा नियम यहां पर अगर अवतल दर्पण की बात करें तो अगर अवतल दर्पण में अगर प्रकाश की किरण कहां पर आ रही है, इस ध्रुव पर आ रही है, कहां पर आ रही है, इस ध्रुव पर आ रही है, मतलब मुख्य अक्ष का वह बिंदु जो बिल्कुल जो है दर्पण के बीचों बीच है, जिसको हम लोग ध्रुव कह रहे हैं, तो यहां पर आएगी तो बिल्कुल परावर्तन कोण, परावर्तन के नियम का पालन करते हुए ये क्या करेगी, जितना आपतन कोण है उतना ही परावर्तन कोण बनाते हुए I equals to are बनाते हुए क्या हो जाएगी, ये उसी रास्ते से वापस लौट जाएगी जिस रास्ते से आई थी।
और जब हम उत्तल दर्पण की बात करेंगे तो उत्तल दर्पण में भी बिल्कुल ऐसा ही होगा और यहाँ पर भी क्या होगा, आपतन कोण बराबर परावर्तन कोण, तो बिल्कुल ये जो है परावर्तन के नियम का पालन करेगा। तो बिल्कुल ये भी जो है कहां पर आ रहा था, ध्रुव पर आ रहा था। तो इस तरह से चार नियम हम लोगों ने देख लिए। यदि आने वाली प्रकाश की किरण गोलीय दर्पण के ध्रुव पर आ रही है तो आकर टकराए तो आपतन कोण के बराबर परावर्तन कोण का मान लेकर के क्या हो जाती है, परावर्तित हो जाती है। बिल्कुल मैं साइड हो रही हूं, चाहो तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो बेटा लोग, जल्दी से हम आगे बढ़ेंगे। हम गोलीय दर्पण के प्रतिबिंब के बनने का नियम हम लोगों ने देख लिया है। बिल्कुल हम लोगों ने जो है ये जो फोकस का जो है देख लिया था कि फोकस बिंदु कहां पर होता है, ये देख लिया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये जो फॉर्मूला मैंने बताया है, वक्रता और त्रिज्या बराबर दो गुना होता है फोकस दूरी का, किसका, फोकस दूरी का। इसके बाद आगे हम क्या देखेंगे कि अवतल दर्पण से किरण आरेख कैसे बनते हैं। तो देखो अवतल दर्पण से किरण आरेख जब बनते हैं तो ऑलरेडी हम लोगों ने ये देख लिया है और बिल्कुल एक वापस से एक बार मैं आप लोगों को बता रही हूँ क्योंकि ये चीज आप लोगों को समझ में आना बहुत जरूरी है। बिल्कुल ये कांच के खोखले गोले का ये वक्रता केंद्र सी और बिल्कुल ये जो है क्या है, बीच का बिंदु ध्रुव और ये मुख्य अक्ष है और इन दोनों के बीच हम लोगों को क्या मिलता है, बिल्कुल इन दोनों के बीच हम लोगों को फोकस, फोकस बिंदु मिलता है। और जो ध्रुव से फोकस दूरी होती है, क्या होती है, ध्रुव से फोकस दूरी, इसको हम स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं और ये वक्रता त्रिज्या है, इसको हम लोग क्या करते हैं, आर से प्रदर्शित करते हैं। और यहाँ पर क्या होता है, वक्रता त्रिज्या की जो दूरी होती है वो क्या होती है, फोकस दूरी का दो गुना होती है, फोकस दूरी का दो गुना होती है। बिल्कुल अवतल दर्पण के किरण आरेख के लिए इन सारे चीजें जो है हमारे काम आएगी। सबसे पहले जब हम अवतल दर्पण का किरण आरेख समझते हैं तो अगर हम अपनी वस्तु को कहां पर ले रहे हैं, यहाँ पर अगर हम अपनी वस्तु को यहाँ पर देखो किसी भी एक साइड से शुरू कर सकते हो अगर आप लोगों को जो है पढ़ना है, समझना है या आप लोगों को परीक्षा में एक्सप्लेनेशन करना है, ठीक है। हमारे पास कौन कौन से बिंदु है, एक वक्रता केंद्र है, एक फोकस बिंदु है, ठीक है, और एक क्या है हमारे पास, ध्रुव है। क्या है हमारे पास, एक ध्रुव है, ठीक है। तो या तो आप बिल्कुल यहां से लेकर के जाते हुए वहां तक के लेकर के जा सकते हो या वहां से यहां पर लेकर के आ जाते हो, ठीक है। तो पहला हम लोगों ने यहां पर क्या लिया है कि अगर फोकस बिंदु और ध्रुव के बीच में अगर हो तो आप लोग देख सकते हो कि यहां पर कौन खड़ा है, कौन खड़ा है भाई, कौन खड़ा है बताओ, कौन खड़ा है, इंद्रजीत खड़ा है, शिवा खड़ा है कि कौन खड़ा है। चलो भाई शिवा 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 शिवा, तो मैं शिवा को ही लेती हूँ। आप लोग बहुत सारे बच्चे शिवा के कार्टून्स भी देखे होंगे। तो यहाँ पर मान लो कौन खड़ा है, यहाँ पर मान लो कि शिवा खड़ा है और शिवा जब यहाँ पर किसके किसके बीच खड़ा है, तो बिल्कुल ये जो खड़ा है वो ध्रुव और फोकस बिंदु के बीच यहाँ पर शिवा खड़ा हुआ है। और जब ये यहाँ पर खड़ा हुआ है तो बिल्कुल यहाँ पर जो है ये अवतल दर्पण में जब प्रकाश की किरण आपतित होती है तो किरण आरेख बनाने के लिए दो ही किरणें काफी हैं। किरण आरेख बनाने के लिए दो ही किरणें का, काफी है। तो ये दो किरण हम लोग ले लिए, ठीक है। अब ये जो है ये दो किरण हम लोगों ने ले लिया, एक किरण जो है कहां से होकर गुजर रही है, केंद्र से होकर गुजर रही है, और एक जो है फोकस से होकर के गुजर रही है। तो केंद्र से होकर के गुजर रही है वो क्या होगी, केंद्र के रास्ते से ही वापस चली जाएगी। अभी अभी हम लोगों ने गोलीय दर्पण का नियम पढ़ा था और जो फोकस से होकर के जाएगी वो क्या होगी, जो फोकस से होकर के जाएगी वो क्या होगी, यहाँ पर बिल्कुल किस तरह से जा रही है देखो, जो आ, मतलब कि यहाँ पर क्या है, ये जो है ये वाला किरण आप लोग अगर आप देखोगे, ये वाला ध्यान से देखो, ये जो है मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही है। कैसे आ रही है? मुख्य अक्ष के समानांतर। तो जब हम लोगों ने नियम पढ़ा था कि जब मुख्य अक्ष के समानांतर अगर कोई रेखा आती है तो कहां से होकर के जाती है, फोकस से होकर के जाती है। तो बिल्कुल जब ये किरण आरेख यहाँ पर बन रहा है तो बिल्कुल नियम का पालन करते हुए बन रहा है, बिल्कुल कहां से जा रही है, फोकस से होकर के ये वापस जा रही है। और जब ये फोकस से होकर के वापस जा रही है तो आप लोग देख सकते हो कि यहां पर जो है ये फैल रही है, ठीक है, फैल रही है। और दर्पण के पीछे अगर हम लोग इसको आगे बढ़ाएंगे, दर्पण के पीछे अगर हम इसको आगे बढ़ाएंगे तो क्या होगी, यहां पर किसी बिंदु पर जो है क्या होगी, मिलती हुई प्रतीत होगी। और ये शिवा यहां पर बड़ा सा इमेज बना करके खड़ा हो गया है। तो इस तरह से दर्पण में अगर हम लोग देखेंगे तो क्या बनेगा, छोटा सा जो शिवा है वो बहुत ही बड़ा होकर के हम लोगों को दिखाई देगा। और आप लोग यहां पर देख सकते हो कि इस तरह के अवतल दर्पण का इस्तेमाल जो है बिल्कुल जो दांत के डॉक्टर होते हैं, ठीक है, दांत के जो डॉक्टर होते हैं, डेंटिस्ट जो होते हैं, तो वो क्या करते हैं भाई, अंदर हमारा दांत है, देखो मेरे को दांतों की परेशानी तो बहुत होती है भाई, आप लोगों ने भी देखा होगा कि आप लोगों के घरों में किसी ना किसी को होती होगी, डेंटिस्ट के पास जाने में भी खूब डर लगता है, पर क्या करें, वो इस तरह के औजार रखे होते हैं। सबसे पहले वो जो है इस दर्पण के माध्यम से जो है आपके दांतों को देखते हैं। आ, बिल्कुल दांतों को जब देखेंगे तो होगा क्या कि जो हमारे छोटे छोटे दांत है यहाँ पर लगे हुए हैं, बिल्कुल उनको बड़ा सा चित्र जो है दिखाई देगा, जैसे यहाँ पर शिवा बड़ा होकर दिखाई दे रहा है अवतल दर्पण की सहायता से। तो तब जाकर के वो क्या है, जितनी जो भी बीमारी है, जो भी इलाज है वो देखते हैं, करते हैं, तो बिल्कुल उसका जो है इस्तेमाल यहाँ पर होता है, ठीक है। और इसी तरह से अगर हम क्या करें, देखो अभी हम लोगों ने क्या पढ़ा, जब हम लोगों ने यहां पर रखा था, कहां पर, बिल्कुल यहां पर रखा था फोकस और ध्रुव के बीच में जब हम लोगों ने रखा था, अब हम अब इसको खिसका देंगे, कहां पर खिसका देंगे, इसको थोड़ा आगे खिसका देंगे, इसको फोकस बिंदु पर ले आएंगे हम। किसको, शिवा को हम लोगों ने कहां पर ले आया, शिवा को हम लोगों ने ये फोकस बिंदु पर लेकर के आ गया, ठीक है। फोकस बिंदु पर जब हम इसको लेकर के आए तो इससे हम लोग दो किरणें लेंगे। कौन कौन सी किरणें लेंगे, एक किरण जो मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही हो, एक किरण जो वक्रता केंद्र के समानांतर आ रही हो, और बिल्कुल जो है गोलीय दर्पण के जो किरण आरेख का जो नियम हम लोगों ने पढ़ा था वही नियम लागू होगा। सिर्फ दो किरणें काफी है किरण आरेख को समझने के लिए, ठीक है। तो यहां पर यहां पर मान लो कि शिवा से एक किरण जो है इस दर्पण पर आकर के इस तरह से टकरा रही है, तो वक्रता केंद्र से आती हुई प्रतीत हो रही है, तो ये वापस जब लौटेगी, क्या जब ये वापस लौटेगी तो किधर से होकर के जाएगी, तो बिल्कुल ये वक्रता केंद्र से ही होकर के यहां पर वापस जाएगी। कहां से, वक्रता केंद्र से वापस जाएगी, ठीक है। और दूसरी किरण आप लोग देख सकते हो कि यहां पर दूसरी किरण जो है आ रही है, मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित हो रही है अवतल दर्पण पर, और ये जब वापस जाएगी तो मुख्य अक्ष से आने वाली किरण कहाँ से होकर के जाती है, बिल्कुल फोकस दूर, फोकस बिंदु से होकर के जाती है। और जब ये किरणें जा रही है तो हम लोग देख रहे हैं कि ये दोनों किरणें कैसे जा रही है, एक दूसरे के समानांतर जा रही है, ठीक है। तो जब ये एक दूसरे के समानांतर जाएगी तो यहाँ पर प्रतिबिंब कैसा बनेगा, देखो यहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है, काफी दूर में बन रहा है, बिल्कुल एक तरह से समानांतर जा रहा है, और इस तरह से जो है किरणें जाती है। तो सबसे पहले या तो हम टॉर्च के लिए, या तो आप लोग देख सकते हो कि जो गाड़ी के हेडलाइट्स होते हैं, क्या होते हैं, जो गाड़ी के हेडलाइट्स होते हैं, या फिर टॉर्च भी आप इसका जो है एग्जाम्पल है। जब आप टॉर्च का इस्तेमाल करते हो तो टॉर्च में भी क्या होता है, जब टॉर्च की लाइट जलाते हो, ठीक है, तो क्या होता है कि प्रकाश की किरण समानांतर जो है दूर तक फैलती है, अनंत तक फैलती है। बिल्कुल उसी तरीके से ये जो गाड़ी है यहाँ पर, यहाँ पर भी क्या होता है, हेडलाइट जब हम जलाते हैं तो बिल्कुल ये क्या होते हैं, समानांतर जो है अनंत तक फैलते हैं। इसका मतलब क्या है, यहाँ पर अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है, अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जाता है, और बिल्कुल उसके अंदर जो बल्ब लगा होता है तो उस बल्ब को जो है अवतल दर्पण के से ऐसे सेट किया जाता है कि वो जो है उस अवतल गोलीय दर्पण के फोकस बिंदु पर रखी हो, ऐसा सेट किया जाता है बल्ब को, ठीक है। तो यहां पर अगर हम इन दोनों ही केस में देखेंगे तो आप लोग देख सकते हो कि यहां पर जब प्रतिबिंब बन रहा है तो यहां पर प्रतिबिंब कैसे बन रहा है, दर्पण के पीछे। कैसे बन रहा है, दर्पण के पीछे बन रहा है, और कैसा बन रहा है, सीधा बन रहा है, ठीक है। और जब भी प्रतिबिंब कैसा बनता है, सीधा बनता है, इसका मतलब वो प्रतिबिंब क्या होता है, आभासी प्रतिबिंब होता है। मैंने गुलाब के फूल के एग्जाम्पल से आप लोगों को समझाया था, और ये कैसा प्रतिबिंब है, आभासी प्रतिबिंब है, ठीक है। आभासी सीधा दर्पण के पीछे बन रहा है, ठीक है। बिल्कुल इस तरह से हम लोग जो है इसको एक्सप्लेन करेंगे, इसका टेबल भी हम बनाएंगे, इसके रिलेटेड क्वेश्चन आपको सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं। अगर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, थ्योरी क्वेश्चन है, दो नंबर तीन नंबर की थ्योरी भी आएगी तो वो केसेस आपको दे देंगे। या तो देखो अवतल दर्पण के छह केसेस बनते हैं तो बोल देगा कि छहों केसेस को एक्सप्लेन करो, या तो बोल देगा किसी एक या दो केस के लिए स्पेसिफिक दे देगा कि आप लोगों को फोकस बिंदु से लेकर के ध्रुव के बीच का निकालना है या कहां का निकालना है, वो नाम लिख करके दे देगा। या तो फिर आप लोगों को ऑब्जेक्टिव में जो है सवाल पूछेगा। बिल्कुल मैं क्वेश्चन भी ऑब्जेक्टिव आप लोगों को कराऊंगी जिससे आप लोगों को समझ में आ जाएगा कि कैसे करना है, ठीक है। मजा आ रहा है? कौन खड़े होना चाहता है यहां पर मिरर के सामने इस तरह से? बिल्कुल कौन खड़े होना चाहता है बिल्कुल इस तरह से? तो बिल्कुल आप लोगों, आप, आप तो नहीं, आपके दांत खड़े हो सकते हैं, पर बिल्कुल दांत को संभाल के रखना है, ऐसी नौबत ना आए। पर हाँ समझ लेना है जरूर, कभी अगर जाओगे डेंटिस्ट के यहाँ तो बिल्कुल उसके मिरर को जो है छू करके खेल करके तो जरूर देख लेना, हाँ भाई हम लोगों ने साइंस में पढ़ा था, ठीक है। और हेडलाइट, कार की हेडलाइट हो चाहे बाइक की हेडलाइट हो, ये तो आप लोग देखते रहते हो। टॉर्च तो जो है सबके घरों में होता है, तो ये वाला सेकेंड वाला तो बहुत ही ज्यादा आसान है, इससे तो आसानी से आप जो है पढ़ सकते हो, ठीक है। थर्ड वाला अगर हम लोग देखें, तीसरा अगर हम देखें तो वस्तु यदि वक्रता केंद्र और फोकस दूरी के मध्य हो, मतलब कि पहले हम लोगों ने सबसे पहले इन दोनों के बीच यहां पर शिवा को खड़े कराया, फिर हम लोगों ने कहां पर खड़े कराया, फोकस पर खड़े कराया।
अब हम इसको कहां पर लेकर के आ गए, यहां पर हम लोग इसको वक्रता केंद्र और फोकस के बीच में लेकर के आ गए, किसको, शिवा को। तो जो ये शिवा यहां पर आया, कहां पर आया, ये फोकस बिंदु और वक्रता केंद्र के बीच में जब आया, ठीक है, दूर हटा, धीरे धीरे, पहले ध्रुव के पास था, धीरे धीरे हम इसको क्या कर रहे हैं, दूर लेकर के जा रहे हैं, ठीक है। तो जब ये देखो इस तरह से जब गया, ठीक है, इस तरह से गया, यहाँ पर एक समानांतर किरण हम लोगों ने ली, जो मुख्य अक्ष के समानांतर है वो कहाँ से होकर के जाएगी, तो बिल्कुल ये जो है जाएगी वापस परावर्तन के पश्चात जो है फोकस बिंदु से होकर के जाएगी, ठीक है, फोकस बिंदु से होकर के जाएगी। एक किरण हम लेंगे जो क्या होगी, केंद्र से होकर के जाएगी, तो केंद्र से होकर के जाएगी तो क्या होगी, उसी रास्ते में वापस लौट जाएगी। क्या हो जाएगी, उसी रास्ते में वापस लौट जाएगी। तो लौटा देते हैं हम इसको, क्या करते हैं, उसी रास्ते में वापस लौटा देते हैं। तो आप लोग देख पा रहे हो कि जब इस तरह से जब लौट रही है तो क्या हो रहा है, कुछ दूरी पर जाकर के ये वास्तविकता में मिल रहे हैं। कैसे मिल रहे हैं, कुछ दूरी पर जाके दोनों ही किरणें वास्तविकता में मिल रहे हैं, मिलते हुए प्रतीत नहीं हो रहे हैं। अभी तक क्या हो रहा था, मिलते हुए प्रतीत हो रहा था, बिल्कुल इसके पहले आप देख सकते हो, देखो यहाँ पर समानांतर है तो ये तो कभी मिलेगा ही नहीं, ये तो कभी मिलेगा ही नहीं, बस हम लोगों को जो है प्रतिबिंब दिखाई देगा, अनंत पे दिखाई देगा, ठीक है। इसके पहले क्या हो रहा था, मिलते हुए दर्पण के पीछे प्रतीत हो रहा था, पर अब तीसरे केस में क्या हो रहा है, यहाँ पर वास्तविकता में मिल रहा है। इसका मतलब क्या हो गया, वास्तविकता में मिल रहा है, मतलब यहाँ पर जो प्रतिबिंब है वो कैसा प्रतिबिंब बनेगा, वास्तविक प्रतिबिंब। हम लोगों ने वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब देखे देखा था, वास्तविक प्रतिबिंब यहाँ पर बनेगा। इसको क्या कर सकते हैं हम, पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं। मैंने आप लोगों को अंतर भी समझाया था वास्तविक और आभासी प्रतिबिंब का, ठीक है। वास्तविक प्रतिबिंब है, पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है, पर्दे पर प्राप्त कर सकते हैं। और क्या है, और क्या बन रहा है, देखो पहला पॉइंट है, दूसरा पॉइंट है उल्टा बन रहा है, ठीक है, उल्टा बन रहा है। और कहां पर बन रहा है, वक्रता केंद्र के आगे। कहां पर बन रहा है, वक्रता केंद्र के आगे, वक्रता केंद्र के आगे। तो बिल्कुल किरण आरेख बहुत ही आसान है, लगता है बच्चों को कठिन, पर अगर आप देखो हम लोग जो है बड़े ही आसानी से एकदम मस्ती मस्ती में मजे मजे में जो है आसानी से सीख गए। मुझे लगता है कि बिल्कुल आप लोग यहाँ पर शिवा को देख करके बहुत ही आसानी से सीख गए होंगे। और इस तरह से आप लोगों को सवाल पूछता है कि वास्तविक बनेगा, आभासी बनेगा, उल्टा बनेगा, सीधा बनेगा, पर्दे पर प्राप्त किया जा सकता है कि पर्दे पर प्राप्त किया नहीं जा सकता है, ये आपका सवाल होगा वहां पर जब पूछेगा तो। और पोजिशन पूछेगा कि किस स्थिति में, मतलब किस जगह पर, किस जगह पर प्रतिबिंब हमको प्राप्त हो रहा है। तो यहां पर आप देख सकते हो कि वक्रता केंद्र के आगे हमको यहां पर प्रतिबिंब प्राप्त हो रहा है। इसी तरह से अगर हम अगला केस देखेंगे तो अगले केस में हम क्या करेंगे, यहां पर यदि वस्तु को हम वक्रता केंद्र पर ले आए, ठीक है, तो देखो सबसे पहले केस में हम लोगों ने क्या किया था, यहां पर रखा था, कहां पर, फोकस और ध्रुव के बीच में, फिर हम लोगों ने फोकस पर रखा। तीसरे पोजीशन में हम लोगों ने क्या किया, तीसरे पोजीशन में फोकस और केंद्र के बीच में रखा, ठीक है। अब हम कहां ले आए शिवा को, शिवा को हम लोगों ने अब खड़े करा दिया कहां पर, केंद्र पर। कहां पर खड़े करा दिया, अब हम लोगों ने केंद्र पर खड़े करा दिया। तो जब हम लोगों ने इसको केंद्र पर खड़े कराया, ठीक है, तो अब इसे जब दो किरणें ली तो एक किरण हम लोगों ने यहां पर ली क्या, एक किरण ली हम लोगों ने यहाँ पर मुख्य अक्ष के समानांतर, ठीक है, एक किरण मुख्य अक्ष के समानांतर और दूसरी किरण, अब देखो ये खुद केंद्र पर है तो केंद्र से आती हुई किरण तो हमने यहाँ पर ली ही नहीं, ठीक है। तो अब क्या करेंगे हम, चार नियम पढ़े थे तो दो अभी तक इस्तेमाल कर रहे थे, अब हम नेक्स्ट इस्तेमाल करेंगे। नेक्स्ट कौन सा इस्तेमाल करेंगे, तो नेक्स्ट में हम यहाँ पर फोकस से होकर के आती हुई किरण लेंगे, ठीक है। तो फोकस से होकर के जो आ रही किरणें हैं, फोकस से होकर के जो आ रही किरणें हैं, ठीक है, ये मान लो कि फोकस बिंदु है, तो ये कहां से जाती है, मुख्य अक्ष के समानांतर जाती है। कहां से जाती है, मुख्य अक्ष के समानांतर वापस जाती है, ठीक है। और इसके अलावा हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि अगर मुख्य अक्ष से आती है तो कहां से जाती है, फोकस से होकर के जाती है। कहां से होकर के जाती है, फोकस से होकर के जाती है। तो बिल्कुल यही चीज है, आप लोग देख सकते हो कि यहां पर जो है ये आ, कहां से होकर जा रही है, फोकस से होकर के जा रही है, और जो फोकस से आ रही है वो मुख्य अक्ष के समानांतर जा रही है, मुख्य अक्ष के समानांतर जा रही है। देख लो यहाँ पर ध्यान से देख लो। अब जब ये इस तरह से जा रही है, ये इधर जा रही है और ये इधर जा रही है, तो बिल्कुल आप लोगों को क्लियरली दिखाई दे रहा होगा कि यहाँ पर जो प्रतिबिंब बन रहा है, बिल्कुल यहाँ पर जो प्रतिबिंब बन रहा है शिवा का कैसा बन रहा है, उल्टा बन रहा है। और उल्टा प्रतिबिंब है मतलब कि वास्तविक है, क्योंकि यहाँ पे वास्तव में दोनों किरणें मिल रही है, प्रतीत नहीं हो रही है, वास्तविकता में मिल रही है। मतलब कि यहाँ पर प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है, और कैसा बन रहा है, उल्टा बन रहा है, ठीक है। और कैसा बन रहा है, बिल्कुल शिवा के बराबर बन रहा है। कैसा बन रहा है, शिवा के बराबर, ठीक है, शिवा के बराबर बन रहा है। और कहां पर बन रहा है, वक्रता केंद्र पर बन रहा है। कहां पर बन रहा है, वक्रता केंद्र पर बन रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल ये सारी चीजें, मतलब कि वास्तविक है कि आभासी, उल्टा है कि सीधा। तो देखो वास्तविक होगा तो उल्टा होगा, आभासी होगा तो सीधा होगा, सीधा मतलब आभासी, उल्टा मतलब वास्तविक, ठीक है। अब साइज की बात करें तो साइज तो आप लोग देख ही सकते हो कि बड़ा है कि छोटा है, और कैसा बन रहा है, बिल्कुल शिवा के बराबर बन रहा है। कैसा, शिवा के बराबर बन रहा है। कहां पर बन रहा है, वक्रता केंद्र पर बन रहा है। ठीक इसी तरीके से हम लोग यहां पर भी एक्सप्लेनेशन में यहां पर लिख सकते हैं, यहां इसके पहले के एक्सप्लेनेशन में, जैसे कि जो पहला वाला केस हम लोगों ने देखा था तो यहां पर क्या बन रहा था, उल्टा बन रहा था, और यहां पर लिख लो कि कैसा बन रहा था, वस्तु से बड़ा, ये मिस हो गया था तो ये ऐड कर सकती हो, वस्तु से बड़ा ऐड कर लो यहाँ पर, वस्तु से बड़ा, जब हम लोगों ने इसके पहले वाला तीसरा केस पढ़ा था तो, और ये पॉइंट आप लोगों को ऐड करना है। और इसके पहले यहाँ पर देख सकते हैं कि समानांतर रेखा जा रही है तो अनंत पर बनेगा प्रतिबिंब। कहां पर बनेगा, अनंत पर प्रतिबिंब बनेगा, और कैसा बनेगा, वस्तु के बराबर ही बनेगा। कैसा बनेगा, वस्तु के बराबर, ठीक है, और बिल्कुल उल्टा ही बनेगा, उल्टा ही बनेगा, इधर जा रहा है तो ठीक। अब पहले वाले में देखें, पहले के वाले में देखें तो दर्पण के पीछे बन रहा था, सीधा बन रहा था, और कैसा बन रहा था, वस्तु से बड़ा, वस्तु से बड़ा, ठीक है। तो बड़ा छोटा भी हम लोग लिखना भूल गए थे, तो बिल्कुल ऐड कर सकते हो, ठीक है, फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ केसेस के लिए। तो उम्मीद करती हूँ कि आप लोगों को चारों केसेस बहुत ही आसान तरीके से समझ में आ गए होंगे। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि वस्तु यदि अनंत से वक्रता केंद्र के मध्य पर हो, ठीक है, मतलब कि यहाँ पर हम लोगों ने अभी तक के सबसे पहले यहाँ फर्स्ट पोजिशन यहाँ पर था, सेकंड पोजिशन फोकस पर था, थर्ड पोजिशन जो है फोकस और केंद्र के बीच में था, चौथा पोजीशन जो था कहां पर था, केंद्र पर था। अब पांचवा पोजीशन कहां पर है, पांचवा पोजीशन है वक्रता केंद्र के आगे, अनंत और वक्रता केंद्र के बीच पर। अब शिवा को मैंने क्या करा दिया यहां पर, अनंत और वक्रता केंद्र के बीच में जब मैंने खड़ा करा दिया इसको, तो अब क्या हो रहा है, यहां से किरण आरेख बनाने के लिए दो किरणें लेंगे, तो एक तो मुख्य अक्ष के समानांतर हर बार लेते हैं, इस बार भी ले लिया, ठीक है। अब इस बार जो है केंद्र से हम किरण गुजार सकते हैं, ठीक है। तो इस बार सच में केंद्र से होकर के गुजर रही है, तो यहाँ पर केंद्र से होकर के जा रही है और इस दर्पण पर टकरा रही है, तो परावर्तन के पश्चात क्या होगी, उसी मार्ग पर वापस लौट जाएगी। कहाँ हो जाएगी, उसी मार्ग पर वापस लौट जाएगी। और जो मुख्य अक्ष के समानांतर आई थी, ये क्या होगी, मुख्य अक्ष के समानांतर जो आती है वो कहाँ से होकर के जाती है, फोकस से होकर के जाती है, ठीक है। कहाँ से होकर जाती है, फोकस से होकर के जाती है। तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो शिवा का प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है, ये हमारा शिवा बेचारा अब कैसा दिखाई दे रहा है, बिल्कुल छोटा दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर प्रतिबिंब कैसा बनता है, वस्तु से छोटा, वस्तु से छोटा और कैसा बनता है, उल्टा बनता है। उल्टा प्रतिबिंब है मतलब कि वास्तविक प्रतिबिंब है, क्योंकि वास्तव में किरणें जो है एक दूसरे से मिल रही हैं, मिलती हुई प्रतीत नहीं हो रही है, बल्कि वास्तव में मिल रही है। वस्तु से छोटा, उल्टा और वास्तविक, और कैसा, और क्या बोल सकते हैं, कहां पर, हाँ इसकी स्थिति कहां पर है, तो आप लोग बिल्कुल देख सकते हो कि फोकस बिंदु और वक्रता केंद्र के मध्य बन रहा है। कहां पर बन रहा है, फोकस बिंदु और वक्रता केंद्र के मध्य, बिंदु और वक्रता केंद्र के मध्य, ठीक है, फोकस बिंदु और वक्रता केंद्र के मध्य, ठीक है, सभी को क्लियर है। देखो अब आखिरी केस, आखिरी केस बिल्कुल आपका dish TV antenna Tata Sky आ गया है, जो कहानी मैं आप लोगों को बता रही हूँ, हर घर की कहानी है, घर घर की कहानी है। तो यदि वस्तु अनंत पर हो, क्या हो, यदि वस्तु अगर अनंत पर रखी हो, तो आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, पहले इस चित्र में आप समझो, ये हमारा क्या है, अवतल दर्पण है। अवतल दर्पण मतलब कि पेट अंदर घुसा हुआ है, बेचारा पतलू है, और यहाँ पर क्या हो रही है, अनंत से किरणें आ रही है। तो जब अनंत से किरणें आ रही होती है तो कैसे आती है, ये मुख्य अक्ष के समानांतर आती है। और ऐसा पोजीशन तो हम लोगों ने ऑलरेडी जब हम लोगों ने फोकस बिंदु और फोकस दूरी के बारे में समझा था तब वहां पर पढ़ लिया था। और बिल्कुल जब अनंत से यहाँ पर किरणें आ रही है तो परावर्तन के पश्चात ये कहाँ पर मिल रही है, तो बिल्कुल परावर्तन को दूसरे कलर से ले लेती हूँ ताकि आपको समझ में आए। तो परावर्तन के पश्चात आप लोग देख सकते हो कि इस तरह से एक बिंदु पर मिल रही है। ये कौन सा बिंदु है? फोकस बिंदु है, इसको हम लोग प्रिंसिपल फोकस भी बोलते हैं, ठीक है। फोकस बिंदु पर मिल रही है, इकट्ठी हो रही है, बिंदु रूप में यहाँ पर हम लोगों को क्या प्राप्त होगा? प्रतिबिंब प्राप्त होगा, बिंदु रूप में प्रतिबिंब प्राप्त होगा। और बिल्कुल यहाँ पर आप लोगों को वही रिलेशन मिलेगा कि जो वक्रता त्रिज्या है, मतलब कि यहाँ वक्रता त्रिज्या तो ठीक है, ये तो वैसे हर जगह पर ही होगा, पर यहाँ पर प्रतिबिंब जो हम लोगों को प्राप्त होगा कैसा प्राप्त होगा? बिल्कुल बिंदु रूप में प्राप्त होगा, एक जगह इकट्ठा होकर के प्राप्त होगा। आप लोगों ने देखा होगा कि कभी-कभी ऐसा एक लेंस होता है, ठीक है, जब अगर धूप के सामने अगर प्रकाश की किरणों को उस पर इकट्ठा करा जाए और बिल्कुल एक पेपर के सामने रखा जाए तो क्या होती है, पेपर में वो किसी फोकस बिंदु पर इकट्ठी हो जाती है और पेपर को जला देती है, ठीक है। उसी तरीके से ये जो है आप लोगों का क्या है, डिश टीवी या एंटीना है, ठीक है, बिल्कुल डिश टीवी या टाटा स्काई है। यहाँ पर क्या हो रहा है, ये बिल्कुल आप लोगों का अवतल दर्पण की तरह कार्य करता है। होता क्या है, अनंत से यहाँ पर क्या होती है, सारी किरणें आती है, अनंत से यहाँ पर सारी किरणें आएंगी और क्या होंगी, इस फोकस पर यहाँ पर क्या होंगी, यहाँ पर परावर्तन के पश्चात, क्या परावर्तन के पश्चात यहाँ पर इस फोकस बिंदु पर क्या हो जाएंगी, इकट्ठी हो जाएंगी। तो जब इस फोकस पर इकट्ठी होती है तभी आप लोगों को क्या होता है, टीवी में जो सिग्नल है बिल्कुल क्लियर दिखाई देता है। तो अब से अगर कभी सिग्नल चला जाएगा या कभी आप लोग इसको ठीक करने के लिए जाओगे तो याद रखना कि हर जगह फिजिक्स है। अगर फिजिक्स पढ़े हो तो लाइफ भी आसान हो जाती है, क्योंकि जिंदगी की बहुत सारी चीजें बिल्कुल फिजिक्स के कॉन्सेप्ट से आप लोगों के रिलेटेड है, ठीक है। तो बाइक चला रहे हो तो वहां पर भी फिजिक्स आनी चाहिए, डिश टीवी ठीक कर रहे हो तो वहां पर भी फिजिक्स आनी चाहिए। तो बहुत सारी जगह में बिल्कुल फिजिक्स आनी चाहिए। दांत के डॉक्टर के बन रहे हो, हो सकता है कि आप में से कोई दांत का डॉक्टर बन जाए, डेंटिस्ट बन जाए, तो बिल्कुल चीजें हैं बिल्कुल काम आएंगी आगे लाइफ में, तो ध्यान से पढ़ते जाना है। और इस तरह से बहुत सारे एग्जाम्पल्स आप लोग देख सकते हो। टॉर्च का एग्जाम्पल दिया मैंने, इन सभी जगह में किसका इस्तेमाल किया जा रहा है, अवतल दर्पण का इस्तेमाल किया जा रहा है, तो चाहे टॉर्च हो, चाहे कार की हेडलाइट हो, ठीक है, चाहे कार की हेडलाइट हो, चाहे डिश टीवी एंटीना हो, ठीक है। अब ये जो है, ये हम लोगों ने ये जो देखा ये डिश टीवी एंटीना है, पर ये जो है क्या है, ये सोलर कुकर है। बिल्कुल यहाँ पर जो है सोलर कुकर है, इतना बड़ा बर्तन रखा गया है। एक है मतलब साउथ में एक अन्न कुछ योजना है जहां पर बहुत सारे हजारों लाखों लोगों को जो है एक दिन में भोजन जो है खिलाया जाता है, तो बिल्कुल वहां पर सोलर कुकर का ही इस्तेमाल किया जाता है। मैंने देखा था एक बार डिस्कवरी चैनल पर देखा था, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोगों को वही पिक्चर मैं यहाँ पर दिखा रही हूँ कि इस तरह से बहुत बड़ा सा जो है मिरर लगाया जाता है, अवतल दर्पण लगाया जाता है, और यहाँ पर जो है बर्तन रखने का स्टैंड होता है जहां पर ये बर्तन रखा हुआ है, बिल्कुल ये पतीला यहाँ पर रखा हुआ है जिस पर क्या बनाया जाता है, बिल्कुल खाना बनाया जाता है, कुक किया जाता है। तो देखो क्या क्या इस्तेमाल है, ठीक है। और ये बर्निंग मिरर मतलब कि यहाँ पर जो है ये एक जो मिरर है, अगर यहाँ पर कोई भी वस्तु रखी तो वो क्या हो सकती है, जल जाएगी। यहाँ पर इकट्ठा मतलब धूप की किरणें, प्रकाश की किरणें इकट्ठी हो रही है और जो भी चीज यहाँ पर रखेगी वो वहां पर जो है उस चीज को जला देगी। और यहाँ पर डेंटिस्ट जो है बिल्कुल दांतों को देखो, आप देख सकते हो कि जो छोटे छोटे दांत है ये अवतल दर्पण की सहायता से जो पहला केस था हमारा, ये कौन सा केस था हमारा? पहला केस। अच्छा ये बताओ, ये तो पहला केस था, ये कौन सा केस है जल्दी से बताओ। ये हमारा छठा केस है, ये हमारा छठा केस है, ये भी हमारा छठा केस है। और ये कौन सा केस है? जब पैरेलल आ रहा था, कौन से केस में हम लोगों ने पढ़ा था? जब वस्तु जो है फोकस बिंदु पर रखी हो तो समानांतर जाती है। कैसे? बिल्कुल समानांतर प्रतिबिंब बनता है। तो ये वाला जो है हमारा फोकस बिंदु वाला केस है। कब? जब वस्तु जो है फोकस बिंदु पर रखी हो। बिल्कुल कहाँ गया भाई? ये ये लो, ये आ गया। ये जो है जब वस्तु फोकस बिंदु पर रखी हो, जब वस्तु फोकस बिंदु पर रखी हो, बिंदु पर हो, तो क्या होती है? बिल्कुल समानांतर जाती है और अनंत तक जाती है, अनंत तक जाती है। तो टॉर्च की Light और हेडलाइट दोनों का काम यही होता है। तो भाई उत्तर अवतल दर्पण के बारे में तो हम लोगों ने प्रतिबिंब किरण आरेख पढ़ लिया। अब बारी आती है उत्तल दर्पण के बारे में। तो उत्तल दर्पण में केवल दो ही केसेस हैं, इसमें छह केसेस नहीं बनते, तो टेंशन लेने की बात नहीं है, बहुत ही ज्यादा आसान है, इसमें केवल और केवल दो ही केसेस बन रहा है। तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो उत्तल दर्पण है तो ये कौन है? पेटू है। इसके अंदर का हिस्सा आप लोगों का जो है बिल्कुल पॉलिश किया गया है, सामने का हिस्सा चमकीला है। और यहाँ पर आप लोगों को पता है कि खोखले गोले के ये हिस्से हैं, तो इस खोखले गोले के हिस्से में जो वक्रता केंद्र है जो है इधर की ओर होता है, और यहाँ पर उत्तल दर्पण के लिए फोकस बिंदु और ध्रुव यहाँ पर हो गया। ठीक है, तो जाहिर सी बात है यार, यहाँ पर हम लोग अंदर की तरफ तो यहाँ पर कोई भी वस्तु को रखेंगे नहीं, हम किधर रखेंगे? बाहर की तरफ ही रखेंगे। तो ना तो हम लोगों को यहाँ पर ध्रुव पर रखना है, ना फोकस बिंदु पर, ना वक्रता केंद्र पर, बल्कि हम लोगों को सीधा सीधा यहाँ पर दर्पण के सामने किसको खड़े करा देना है। ये हमारा शिवा है, शिवा यहाँ पर खड़ा हुआ है बिल्कुल दर्पण के सामने। और ये जब दर्पण के सामने खड़ा हुआ है सामान्य रूप से, ठीक है, सामान्य रूप से ये दर्पण के सामने खड़ा हुआ है, तो जब हम लोगों को इसका प्रतिबिंब बनाना है तो दो किरण हम लेंगे। तो एक किरण हम लेंगे कैसे? मुख्य अक्ष के समानांतर हम लेंगे। दूसरा किरण हम कहाँ ले रहे हैं? वक्रता केंद्र से, जो वक्रता केंद्र पर आती हुई प्रतीत हो रही है पीछे की तरफ जब हम इसको बढ़ाएंगे तो आप लोग देख सकते हो कि ये बिल्कुल वक्रता केंद्र पर आती हुई प्रतीत हो रही है। तो वापस कैसे जाएगी? वक्रता केंद्र से आई है, वक्रता केंद्र से वापस जाएगी। अवतल और उत्तल दर्पण दोनों के लिए किरण आरेख का नियम तो एक ही जैसा है, है कि नहीं? अब जब मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही है तो कैसा होगा? ये फोकस से होकर के जाती हुई प्रतीत होगी। तो ये क्या हो गया? फोकस से होकर के जाती हुई प्रतीत हो रही है। ठीक है, बिल्कुल कहां से होकर के जाती हुई प्रतीत हो रही है? फोकस से होकर के जाती हुई प्रतीत हो रही है। अब देखो यहाँ पर जो है प्रतीत हो रही है, वास्तविकता में यहाँ पर मिल नहीं रही है। अगर हम इनको पीछे की ओर बढ़ाएंगे, ठीक है, क्या करेंगे, अगर हम इनको पीछे की ओर बढ़ाएंगे तो आप लोग देख सकते हो कि जब हम लोग इसको वक्रता केंद्र पर लेके जा रहे हैं और इसको हम लोग लेकर के जा रहे हैं फोकस बिंदु पर, तो आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पर जो शिवा बन रहा है हमारा, कौन, यहाँ पर जो हमारा शिवा बन रहा है, बेचारा छोटा सा हमारा शिवा बन रहा है। तो यहाँ पर प्रतिबिंब कैसा बन रहा है? वस्तु से छोटा प्रतिबिंब बन रहा है। और कहां पर बन रहा है? फोकस बिंदु के पहले। कहां पर बन रहा है? फोकस बिंदु के बिंदु और ध्रुव के बीच में, ध्रुव के बीच बन रहा है। अब भाई वास्तविक बन रहा है, आभासी बन रहा है, कैसा बन रहा है? देखो वस्तु से छोटा बन रहा है, ये तो हम लोगों को समझ में आ गया, पर यहाँ पर जो प्रतिबिंब बन रहा है सीधा बन रहा है, है ना। अगर सीधा प्रतिबिंब बन रहा है तो सीधे प्रतिबिंब का मतलब क्या है कि ये जो प्रतिबिंब है वो कैसा प्रतिबिंब है, वास्तविक प्रतिबिंब है। तो सारी चीजें हम लोगों ने बता दी क्या, उल्टा सीधा सब कुछ बता दिया। ऐसा नहीं होना चाहिए भाई कि उल्टा सीधा एक समान, मैम ने क्या पढ़ाया कुछ समझ में नहीं आया, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होना चाहिए। बिल्कुल आप लोगों को ये चीजें क्लियर होनी चाहिए। सीधा प्रतिबिंब बन रहा है, वास्तविक प्रतिबिंब बन रहा है, वस्तु से छोटा बन रहा है, दर्पण के पीछे बन रहा है, फोकस बिंदु और ध्रुव के बीच में बन रहा है। और कुछ बताना होता है क्या? एक बार देख लेते हैं भाई। वस्तु, हाँ ठीक है भाई, बस यही सारी चीजें बतानी होती है, तो बिल्कुल सारी चीजें हम लोगों ने बता दी। तो ये बिल्कुल आप लोगों का वो जो है गाड़ी का जो मिरर होता है ना, गाड़ी का जो मिरर होता है जो पीछे हम लोग देखते हैं, ठीक है, इसको रियर व्यू बोलते हैं। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रियर व्यू मिरर, दर्पण, ठीक है। मतलब कि गाड़ी से हम लोगों को पीछे की तरफ देखने के लिए जो दर्पण हम इस्तेमाल कर रहे थे, ठीक है, तो उसमें क्या होता है, ऐसे ही हम लोगों को छोटे-छोटे जो है आकार में दिखाई देते हैं, दूर की चीजें हम लोगों को छोटे होकर के दिखाई देती है, ठीक है। अब इसका दूसरा वाला अगर हम देखें, दूसरा वाला देखें तो जब वस्तु अनंत पर हो, ठीक है, वस्तु अनंत पर हो तो यहाँ पर बिल्कुल हम क्या कर रहे हैं, उत्तल दर्पण का यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं। और उत्तल दर्पण में आप लोग ये देख सकते हो कि यहाँ पर प्रकाश किरणें जब अनंत पर होंगी तो कैसे आएंगी, ये जो है बिल्कुल मुख्य अक्ष के समानांतर आएंगी। कैसे आएंगी, मुख्य अक्ष के समानांतर आएंगी। तो बिल्कुल ये परावर्तन के नियम का पालन करते हुए क्या हो जाएंगी, ये बिल्कुल जो है मुख्य अक्ष के समानांतर आएंगी तो परावर्तित हो जाएंगी, परावर्तन के नियम का और किरण आरेख के नियम का पालन करते हुए। तो आप लोग देख सकते हो कि मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही हैं, तो ये पीछे की ओर जब हम इनको मिलाएंगे, क्या करेंगे, जब हम इनको पीछे की ओर मिलाएंगे तो ये कहाँ पर मिलती हुई प्रतीत होंगी, हम लोगों को फोकस बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होंगी। तो अनंत से आती हुई वस्तुओं का जो प्रतिबिंब है फोकस बिंदु पर दर्पण के पीछे बनेगा, छोटे से आकार का बनेगा, ठीक है। तो बिल्कुल ये जो मैंने आप लोगों को बताया इसके पहले वाला और ये, ठीक है, जितनी भी दूरी पर हो, थोड़ा पास में हो या ज्यादा दूरी पर हो, ठीक है, तो बिल्कुल ये जो हम मिरर इस्तेमाल करते हैं, जो मैंने सबसे पहले आप लोगों को उदाहरण में बनाया बताया था, ये क्या है, उत्तल दर्पण, ठीक है, उत्तल दर्पण। तभी तो हम लोग दूर से एकदम अनंत से आ रही गाड़ियों को देख सकते हैं, एक्सीडेंट से बच सकते हैं। और बिल्कुल ठीक यही होता है यहाँ पर भी, दूर से आ रही हम लोग जो है वस्तुओं को बिल्कुल छोटे आकार में हम लोग देखते हैं, ठीक है। तो दोनों ही केस लगभग सिमिलर टाइप है, थोड़े पास आएंगे तो हम लोगों को थोड़ा छोटा आकार दिखेगा, बहुत दूर पर होंगे तो हम लोगों को क्या दिखेगा, फोकस बिंदु पर बिंदु आकार में दिखेगा। कैसा दिखेगा, फोकस बिंदु पर बिंदु आकार पे दिखेगा। तो आप लोग यहाँ पर लिख सकते हो, बिल्कुल यही सेम चीजें होंगी कि सीधा बनेगा, वास्तविक बनेगा, वस्तु से छोटा और यहाँ पर बिंदु आकार का बनेगा। कहां पर बनेगा, दर्पण के पीछे फोकस बिंदु पर बनेगा, ठीक है, दर्पण के पीछे फोकस बिंदु पर बनेगा। और बहुत सारे उदाहरण है भाई, बताओ अब बताओ कौन सा उत्तल है कौन सा अवतल, जल्दी से बताओ। बहुत सारे पिक्चर हैं आप लोगों के पास, कितने सारे पिक्चर है? एक, दो, तीन, चार, ये पांच, छह और सात पिक्चर्स हैं। जल्दी से बताओ, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, कौन सा अवतल कौन सा उत्तल, कौन सा अवतल कौन सा उत्तल, जल्दी जल्दी फटाफट फटाफट, कौन सा उत्तल कौन सा अवतल? हाँ कमेंट्स कौन करेगा? जल्दी आ रहे हैं कि नहीं कमेंट्स सभी बच्चों के? ये तो हम लोगों ने देख ही लिया था। ये कौन सा है? ये बिल्कुल उत्तल दर्पण है। ये कौन सा दर्पण है? बिल्कुल छठा नंबर का, तो उत्तल। ये भी मेरे ख्याल से उत्तल दर्पण ही है, ठीक है। ये सारे उत्तल दर्पण ही है क्या? हाँ हाँ बिल्कुल, ये सारे उत्तल दर्पण के ही उदाहरण हैं आप लोगों के, ठीक है। तो देख लिया आप लोगों ने, मजा आया आप लोगों को। उत्तल और अवतल में कंफ्यूज तो नहीं होगे, किसी को भी बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। और जब आप लोग किरण आरेख बना रहे होगे तो इसके बाद हम लोगों को अवतल और उत्तल मतलब गोलीय दर्पण में जो परावर्तन के बाद हम लोगों का जो प्रतिबिंब बन रहा है उसके लिए हम लोगों को चिन्ह परिपाटी भी समझना होगा, क्योंकि जब हम लोग जो है इसकी फोकस दूरी निकालेंगे, ठीक है, या फिर हम निकालेंगे कि वस्तु की दूरी कितनी है या प्रतिबिंब की दूरी कितनी है, तो ये तीन चीजें हम लोगों को निकालना होता है, गणित निकालना होता है, इसका हम लोगों को क्वेश्चन न्यूमेरिकल आंकिक प्रश्न सॉल्व करना होता है, तो उसके लिए हम लोगों को यहाँ पर चिन्ह परिपाटी समझने की आवश्यकता है, ठीक है। तो जो हम लोगों ने यहाँ पर अवतल और उत्तल दर्पण पढ़ा, इन सभी के लिए चिन्ह परिपाटी, तो सबसे पहले यहाँ पर वक्रता केंद्र, फोकस और ध्रुव तो आप लोगों को पता ही है, अवतल के लिए इस साइड में होगा, उत्तल के लिए उस साइड में होगा, क्योंकि दोनों ही खोखले कांच के गोले का हिस्सा होते हैं। और यहाँ पर देखो जैसे कि अवतल दर्पण है, ठीक है, तो जैसे कि वस्तु को हम लोगों ने कहां कहां पर रखा था, एक बार हम लोगों ने ध्रुव और फोकस के बीच में रखा था, दूसरी बार में हम लोगों ने फोकस के फोकस पर रखा था, तीसरी बार में हम लोगों ने फोकस और वक्रता केंद्र के बीच, चौथी बार वक्रता केंद्र पर हम लोगों ने रखा था, पांचवी बार हम लोगों ने वक्रता केंद्र से आगे रखा था, और छठी बार हम लोगों ने कहां पर रखा था, अनंत पर रखा था। तो इस तरीके से छह केस हम लोगों को मिले थे। क्या मिले थे हम लोगों को? छह केस मिले थे, ठीक है। तो यहां पर यहां पर अगर हम बात करें तो जैसे कि फोकस दूरी जो है या फिर जो वस्तु है, ये जो वस्तु की दूरी है कहां से, ध्रुव से, सारी दूरियां हम लोग कहां से निकालेंगे, ध्रुव से। तो ध्रुव से जो है फोकस की दूरी, जो ध्रुव से वस्तु की दूरी और ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी, कौन धनात्मक होगा कौन ऋणात्मक। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि अगर यहां पर जैसे कि आप लोग जो है चार क्वाड्रेंट पढ़ते हो, पहला दूसरा तीसरा, ठीक है, ये चार क्वाड्रेंट आप लोग पढ़ते हो, पहला दूसरा ये तीसरा और ये चौथा, ठीक है। ये एक्स अक्ष है, ये मुख्य अक्ष हमारा क्या है, एक्स अक्ष है, और ये वाला हिस्सा हमारा क्या हो जाएगा, माइनस एक्स अक्ष, और ये जो ऊपर का हिस्सा है ये हमारा वाई अक्ष और नीचे का हिस्सा ये माइनस वाई।
गणित में इतना तो सभी ने पढ़ा होगा, है कि नहीं भाई, पढ़े हो कि नहीं? देखो बहुत ही आसान कर रही हूं मैं आप लोगों के लिए चिन्ह परिपाटी। तो जाहिर सी बात है कि जो हमारा पहला क्वाड्रेंट होता है, ठीक है, यहाँ पर जो है क्या होता है, सभी चीजें धनात्मक होती है। क्या होती है? सभी चीजें हमारी धनात्मक होती है। तो मैं आप लोगों को बताना चाहूंगी कि जो दायां हिस्सा है, ठीक है, दाहिने हिस्से में, दाहिने हिस्से में सभी चीजें धनात्मक होती है और ऊपर की ओर वाली धनात्मक होती है, ठीक है, कहां पर? ऊपर की तरफ वाली। बाएं हिस्से में भी क्या होगा, ऊपर की ओर वाली सारे जितनी भी, मतलब कोई भी चिन्ह, मतलब कि, कि कोई कुछ भी अगर हम निकाले, वस्तु की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी या मुख्य फोकस बिंदु की दूरी, कोई भी दूरी निकाले, क्या होगा कि दाहिने साइड के इस वाले क्वाड्रेंट में सारे के सारे धनात्मक होंगे। अगर हम इधर की बात करें, ठीक है, बाएं साइड की बात करें, तो बाएं साइड में क्या होते हैं, बाएं साइड में ऋणात्मक होते हैं और ऊपर के तरफ जो है क्या होते हैं, धनात्मक होते हैं। नीचे की तरफ क्या होते हैं, ऋणात्मक होते हैं। नीचे की तरफ क्या होते हैं, ऋणात्मक होते हैं, है ना, नीचे की तरफ ऋणात्मक होते हैं। और यहां पर देखी जाए, यहां पर देखा जाए तो ये वाला जो हिस्सा है दाहिने साइड का, ठीक है, तो दाहिने साइड के नीचे वाले हिस्से के जो भी हम अगर निकालेंगे, जो भी दूरी हम निकालेंगे, तो वो भी क्या होंगे, ऋणात्मक होंगे। मतलब कि जब उल्टा प्रतिबिंब बन रहा होता है तो क्या बनता है, इधर नीचे की तरफ बनता है, ठीक है, और जब सीधा प्रतिबिंब बनता है तो या तो यहां पर बनता है या तो सीधा प्रतिबिंब यहां पर बनता है। तो इस तरीके से हम लोगों ने बहुत सारा चीज देखा था, ठीक है। तो चिन्ह परिपाटी को बिल्कुल आप लोगों को समझना है। एक बार फिर से देख लो ये, एक बार फिर से देख लो, ये तो हमारा अवतल दर्पण के लिए था, ठीक इसी प्रकार से उत्तल दर्पण के लिए भी होगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हो कि दाहिने तरफ धनात्मक, बाएं तरफ ऋणात्मक, दाहिने तरफ धनात्मक, देखो लिखा हुआ है धनात्मक दिशा और ऋणात्मक दिशा, ठीक है, और ऊपर की तरफ जो भी है वो क्या होता है, धनात्मक, और नीचे की ओर जो भी होता है ऋणात्मक। ठीक इसी प्रकार जो है अवतल दर्पण, उत्तल दर्पण के लिए भी होता है। तो आप लोग यहाँ पर उत्तल दर्पण के लिए देख सकते हो कि इसका वक्रता केंद्र, इसकी फोकस दूरी, इसका ध्रुव जो है बिल्कुल इस साइड पे होता है। और यहाँ पर भी होगा वही, दाहिने तरफ क्या होगा, दाहिने तरफ सारी चीजें जो है धनात्मक दिशा, धनात्मक दिशा को बताएगा, बाएं तरफ जो है सारा चीज क्या होगा, बायां हिस्सा जो है ऋणात्मक दिखाएगा। ऊपर की ओर वाला जितना भी दूरी है वो क्या होगा, धनात्मक होगा, नीचे की तरफ जो है ऋणात्मक होगा। तो ये चार क्वाड्रेंट की तरह ही कार्य करेगा जो आप लोगों ने गणित में पढ़ा था, और कुछ नहीं, ठीक है। इसके बाद हम दर्पण सूत्र की बात करते हैं। तो यहां पर दर्पण सूत्र अगर आप लोग देखना चाहोगे तो यहाँ पर अवतल दर्पण के लिए आपको दर्पण सूत्र बताया गया है। यही दर्पण सूत्र उत्तल दर्पण के लिए भी होता है, पर यहाँ पर हम लोगों को इसको सिद्ध नहीं करना है। सिद्ध करोगे आप कक्षा बारहवीं में जब आप किरण प्रकाश की पढ़ोगे तो वहां पर आपको ये चीजें सिद्ध करनी होंगी। यहां पर यहां पर आप लोग देख सकते हो कि जैसे कि अगर मान लो कि वस्तु यहाँ पर ए बी पोजीशन पर रखी हुई है तो वस्तु का जो प्रतिबिंब बन रहा है यहाँ पर A dash B dash position पर बन रहा है। कहां पर बन रहा है? A dash B dash position पर, फोकस बिंदु और वक्रता केंद्र के मध्य बन रहा है, ठीक है, फोकस बिंदु और वक्रता केंद्र के मध्य जहां पर भी बने, ठीक है, और यहां जहां पर भी बने, पर समझना हमको यह है कि जो वस्तु की जो दूरी है, ठीक है, कहां से? ध्रुव से। ध्रुव से जो वस्तु की जो दूरी है इसको हम लोग क्या मानते हैं? यू मानते हैं। ध्रुव से वस्तु की दूरी को हम लोग क्या मानते हैं? यू मानते हैं। और जो प्रतिबिंब की दूरी है ध्रुव से, इसको हम क्या मानते हैं? वी मानते हैं। और जो फोकस दूरी है उसको हम क्या करते हैं? स्मॉल एफ से प्रदर्शित करते हैं। और ये ध्रुव से फोकस की दूरी होती है। क्या होती है? ध्रुव से फोकस की दूरी होती है। ठीक है, बिल्कुल जल्दी से डायग्राम बना लेंगे और ये जो समीकरण है इसको भी फटाफट से लिख लो। बिल्कुल ये समीकरण आप लोगों को याद रहना चाहिए। क्या है यहाँ पर? एक बटे वी, वी का मतलब क्या हो गया? प्रतिबिंब की ध्रुव से दूरी। क्या? प्रतिबिंब की ध्रुव से दूरी। एक बटे यू मतलब कि वस्तु की ध्रुव से दूरी। लिखना है आपको वस्तु की ध्रुव से, लिख देती हूं मैं, वस्तु की ध्रुव से दूरी, और ये क्या है? प्रतिबिंब की ध्रुव से दूरी, और ये बराबर किसके हो जाएगा? एक बटे एफ के। तो ये एफ क्या है यहाँ पर? ये जो एफ है वो क्या है? फोकस दूरी। तो बिल्कुल ये निकालने के लिए हम लोगों को सवाल आते हैं और ये सवाल हम लोगों को हल करने होंगे। तो जल्दी से चित्र बना लो और यहाँ पर समीकरण भी लिख लो। बना लिया डायग्राम, कर लिया नोट, वेरी गुड। तो अब इसके आगे हम लोग दर्पण सूत्र के बाद आवर्धन के बारे में पढ़ेंगे। तो आवर्धन का मतलब होता है क्या? आवर्धन का मतलब होता है विस्तार, मतलब कि किसी भी चीज का विस्तार कितना हो रहा है। जैसे कि जो वस्तु का प्रतिबिंब बन रहा था, कहीं पर छोटा बन रहा था, कहीं पर बड़ा बन रहा था, उल्टा बन रहा था, सीधा बन रहा था, तो उसका आवर्धन कैसा हो रहा है, उसका विस्तार कैसा हो रहा है, इस चीज को हम लोग समझते हैं यहाँ पर दर्पण सूत्र के बाद आवर्धन के टॉपिक में। तो यहाँ पर हम लोगों ने जितने भी अभी अवतल के छह केसेस, उत्तल के दो केसेस हम लोगों ने पढ़े, तो यहाँ पर हम लोगों ने क्या ले लिया, अवतल का एक कोई सा केस ले लिया, जिस केस में यहाँ पर क्या रखा हुआ है, जो वस्तु है यहाँ पर ध्रुव और फोकस बिंदु के बीच में रखा हुआ है। कहां पर रखा हुआ है? ध्रुव और फोकस बिंदु के बीच। ये है हमारा अवतल दर्पण। अवतल दर्पण मतलब कि पतलू, पेट अंदर घुसा हुआ, और बिल्कुल जब यहाँ पर रखा हुआ है इस तरह से वस्तु, तो इस वस्तु का प्रतिबिंब यहाँ पर पीछे की तरफ बन रहा है, वस्तु से बड़ा बन रहा है, और कैसा बन रहा है, सीधा बन रहा है। सीधा बन रहा है मतलब क्या हो रहा है, सीधा प्रतिबिंब बन रहा है, मतलब कि आभासी प्रतिबिंब बन रहा है। ठीक है, आभासी प्रतिबिंब दर्पण के पीछे बन रहा है। किधर बन रहा है? दर्पण के पीछे बन रहा है। तो इसके लिए हम लोगों ने ऑलरेडी एक चीज समझा था। क्या समझा था कि अगर जो वस्तु यहाँ पर रखी हुई है ए बी जिसको हम लोग मान रहे हैं, तो ध्रुव से इस वस्तु की जो दूरी है, इस दूरी को हम लोग क्या मानते हैं, यू मानते हैं। और जो प्रतिबिंब की दूरी है, कहां से, ध्रुव से जो प्रतिबिंब की दूरी है उसको हम क्या मानते हैं, वी मानते हैं। और यहाँ पर जो फोकस दूरी है उसको हम क्या लेते हैं, यहाँ पर स्मॉल एफ लेते हैं। तो दर्पण सूत्र में ये हम लोगों ने नामांकन देख लिया था। जब हम आवर्धन की बात करते हैं तो किसी भी प्रतिबिंब का जो आवर्धन है, मतलब दर्पण के लिए आवर्धन है, वो कैसे निकलता है, तो सबसे पहली बात यहां पर हम आवर्धन को प्रदर्शित करते हैं स्मॉल एम से। और आवर्धन का सूत्र क्या होता है, तो आवर्धन का सूत्र होता है जो प्रतिबिंब की ऊंचाई है, ठीक है, ये ऊंचाई है, इसको हम लोग क्या मान लेते हैं, इस ऊंचाई को हम मानते हैं एच डैश, और जो वस्तु की ऊंचाई है उसको हम लोग क्या मानते हैं, एच मानते हैं। तो यहां से आवर्धन का सूत्र हो जाता है प्रतिबिंब की ऊंचाई, क्या, प्रतिबिंब की ऊंचाई, बिल्कुल ये बोर्ड भी मेरे से काफी ऊंचा हो जा रहा है और बिल्कुल कोई बात नहीं, फिर भी हम लिख देते हैं यहाँ पर प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे क्या हो जाएगा, वस्तु की ऊंचाई, ठीक है, वस्तु की ऊंचाई। तो बिल्कुल ये जो प्रतिबिंब की ऊंचाई है इसको हम लोगों ने एच डैश लिया है, वस्तु की ऊंचाई को हम लोगों ने क्या लिया है, एच लिया है। तो यहां से हमारा आवर्धन का सूत्र क्या हो गया, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई। और आवर्धन का जो है सूत्र हम इस प्रकार से भी लिख सकते हैं कि जिस तरह से हम लोगों ने यहाँ पर प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई लिखा है, उसी तरह से हम यहाँ पर जो प्रतिबिंब की दूरी, प्रतिबिंब की दूरी हम क्या ले रहे हैं, प्रतिबिंब की दूरी हम ले रहे हैं वी, और जो वस्तु है उसकी हम दूरी ले रहे हैं यू। अब ये धनात्मक होगा कि ऋणात्मक, धनात्मक होगा कि ऋणात्मक, ये निर्भर करता है जो मैंने आप लोगों को चिन्ह परिपाटी आप लोगों को बताई थी। तो मैंने आप लोगों को क्या बताया था कि दाहिने तरफ, दाहिने तरफ जो होता है सारा चीज क्या होता है, धनात्मक, और बाएं तरफ क्या होता है, सारा चीज ऋणात्मक। तो आप लोग देख पा रहे हो कि जो वस्तु है वो कहां पर रखी हुई है, बाएं तरफ रखी हुई है। कहां पर रखी हुई है, बाएं तरफ रखी हुई है, ठीक है। और यहाँ पर इसका जो प्रतिबिंब बन रहा है दर्पण के पीछे आभासी प्रतिबिंब बन रहा है, ठीक है। तो बिल्कुल आप लोग यहाँ पर लगा सकते हो क्या, ऋण चिन्ह लगा सकते हो चिन्ह परिपाटी के अनुसार। तो इस तरह से आप लोगों को आवर्धन का क्या मिल गया, यहाँ पर सूत्र मिल गया। तो बिल्कुल इसके रिलेटेड आप लोगों को सवाल आते हैं जिसमें आप लोगों को आवर्धन कैलकुलेट करना होता है। तो ये दर्पण सूत्र और आवर्धन का जो सूत्र है दोनों ही महत्वपूर्ण है, आप लोगों को न्यूमेरिकल में पूछेगा। चलो भाई, अब हम लोगों ने गोलीय दर्पण तो पूरा कर लिया, पूरा गोलीय दर्पण का सारा कॉन्सेप्ट हम लोगों ने पढ़ लिया।
और कॉन्सेप्ट पढ़ने के बाद हम कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस करेंगे, पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियोस दिखाना चाहूंगी, जिन वीडियोस में आप लोगों को जो भी अभी हम लोगों ने गोलीय दर्पण के बारे में पढ़ा है उसको आप लोगों को इमेजिन करना बहुत ही ज्यादा आसान हो जाएगा। तो यहां पर हम क्या ले रहे हैं, यहां पर हम एक स्रोत ले रहे हैं जहां से प्रकाश की किरणें आ रही है और यहां पर हम दर्पण के विभिन्न विभिन्न पोजीशंस रखेंगे। अलग अलग पोजीशन में हम लोग क्या रखेंगे, यहां पर हम दर्पण को रखेंगे और यहां पर आप देखोगे यहाँ पर आप देखोगे कि जब आप उत्तल और अवतल दोनों ही दर्पणों को रखोगे तो प्रतिबिंब इसका मतलब कैसा बनता है, यहाँ पर ये जो किरणें हैं कहाँ पर किस तरह से मिलती हुई प्रतीत होती है, तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी को दिखाने वाली हूँ। तो भाई ध्यान से देखना, मैं जल्दी से ही वीडियो शुरू कर रही हूँ। ये शुरू कर दिया मैंने, ये मैंने क्या ले लिया, एक दर्पण ले लिया। ये उत्तल और अवतल दोनों की तरह ही कार्य करेगा, हमको एक्सपेरिमेंट करके देखना है इसको। अभी हम लोगों ने क्या किया, अवतल दर्पण बना दिया। बिल्कुल देखो अवतल दर्पण पर यहाँ पर परा क्या हो रहा है, मुख्य अक्ष के समानांतर किरणें हम यहाँ पर क्या करा रहे हैं, आपतित करवा रहे हैं। और जब जैसे ही यहाँ पर दर्पण पर जब किरणें पड़ेंगी, ठीक है, तो हम देखेंगे। देखो अब इसको हम लोगों ने क्या बना दिया, उत्तल बना दिया, मतलब जो पेटू है वो क्या है, उत्तल है, जो अंदर घुसा हुआ है वो क्या है, अवतल है। देखो भाई अब देखना, अब इसको हम जल्दी से ही रखेंगे, उत्तल और अवतल आप लोगों ने दोनों ही यहाँ पर समझ लिया है, ठीक है। अब दर्पण को हम लोग यहाँ पर रख रहे हैं, अवतल के रूप में रखे, अवतल के रूप में रखे तो बिल्कुल इसको जो है हम इधर उधर हिला करके देख रहे हैं, जितना भी अभी हम लोगों ने सीखा है कि किस तरह से यहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है। जब मुख्य अक्ष के समानांतर आ रहा है तो बिल्कुल ये कहां पर मिल रहा है, फोकस बिंदु पर मिल रहा है। कहां पर मिल रहा है, फोकस बिंदु पर। पढ़ा है हमने ऑलरेडी, ठीक है, क्या पढ़ा है, पढ़ा है। अब अब इसको हम जब खसका रहे हैं तो आप लोग देख सकते हो किसका जो मिलान बिंदु है, किसका मिलान बिंदु है, सारी किरणों का अलग अलग पोजिशन पर बन रहा है, कभी वस्तु से छोटा बन रहा है, बिल्कुल आप लोग देख पा रहे हो। ये अवतल दर्पण के लिए आप लोग देख रहे हो, अवतल दर्पण के लिए बिल्कुल ट्राई करके देखो, मजा आ रहा है, बिल्कुल अच्छा लग रहा है, समझ में आ रहा है, इमेजिन कर पा रहे हो। अब तो आपको अवतल या उत्तल में बिल्कुल भी किसी भी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं होगा। ये कौन सा है, अवतल दर्पण है। क्या है, अवतल दर्पण। कहां पर मिल रहा है, फोकस बिंदु पर मिल रहा है। कभी कंफ्यूज हो गए, यस या नो, जल्दी से मुझे सारे बच्चे कमेंट्स करके बताएंगे। मजा आ रहा है? अगर मजा आ रहा है तो सारे बच्चे मुझे थम्स अप दिखाएंगे कमेंट पर। और बिल्कुल आप लोगों को एकदम क्लियर हो गया होगा कि अवतल दर्पण में किस प्रकार से जब मुख्य अक्ष के समानांतर किरणें आती है तो फोकस बिंदु पर मिलती है। और जब हम इसको उत्तल दर्पण की भांति यहां पर प्रयोग कर रहे हैं तो उत्तल दर्पण से क्या हो रही है, ये परावर्तन के पश्चात फैलती हुई प्रतीत हो रही है। कैसे, परावर्तन के अनुसार पश्चात क्या हो रही है, फैल रही है। अब इसको हम लोगों ने मुख्य अक्ष के समानांतर रख लिया था, फिर इसको हम हिला रहे हैं, वापस से इसको हम क्या करेंगे, देखो मुख्य अक्ष के समानांतर, देखो अभी तो इधर उधर हिला के देख रहे हैं, वापस से मुख्य अक्ष के समानांतर हम लोगों ने रख लिया तो हम लोगों को क्या हुआ, यहाँ पर वापस से देखो मुख्य अक्ष के जब समानांतर हम इसको रखेंगे तो हम लोगों को यहाँ पर जो है पीछे की तरफ क्या होंगी, बिल्कुल मिलती हुई प्रतीत होंगी, पीछे की तरफ मिलती हुई प्रतीत होंगी। सभी बच्चों को मजा आया?
अच्छा लगा? अवतल और उत्तल में क्या कोई कंफ्यूजन होगा? यस या नो, जल्दी से बताओ। कोई भी प्रकार का कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। समझ आ रहा है, इमेजिन कर पा रहे हो, मजा आ रहा है तो सभी को कमेंट्स में लिख करके बताना है। और इसी तरीके से एक और वीडियो दिखाऊंगी। जितना भी अभी हम लोगों ने किरण आरेख पढ़ा है अवतल और उत्तल के लिए, वो बहुत ही आसान हो जाएगा। शिवा, शिवा को मैंने जो है बिल्कुल इधर से उधर जो है पूरा हिला हिला करके इधर से उधर उसको जगह, उसका पोजीशन चेंज कर कर करके सारा आप लोगों को मैंने किरण आरेख समझा दिया है। और इसको भी हम एक वीडियो के माध्यम से समझेंगे कि कैसे यहाँ पर फॉर्मेशन होता है, ठीक है। तो हम अवतल और उत्तल दोनों ही दर्पण के लिए यहाँ पर समझेंगे। ध्यान से देखना, बहुत ही शॉर्ट वीडियो है। ये देखो, ये बिल्कुल हम शिवा को जो है यहाँ पर वक्रता केंद्र से दूर की तरफ, फिर केंद्र पर रखे, फिर फोकस पर रखे, फिर फोकस और ध्रुव के बीच में रखे, फिर हम इसको कहाँ ले गए, पीछे की तरफ ले गए। तो देख रहे हो कैसे बन रहा है, बिल्कुल इसको बार बार ध्यान से देखो। अब हम किसके लिए कर रहे हैं, उत्तल दर्पण के लिए कर रहे हैं, ठीक है। तो उत्तल दर्पण के लिए कर रहे हैं तो क्या हो रहा है, वापस से ये वीडियो दोबारा रिपीट होगी तो दोबारा से देखना, अब जल्द ही शुरू होगी ये, ठीक है। सबसे पहले हम देखेंगे अवतल दर्पण के लिए, किसके देखेंगे, किसके लिए देखेंगे, अवतल दर्पण के लिए। दोबारा देखो, अवतल दर्पण के लिए वक्रता केंद्र से दूर की तरफ, केंद्र पर, फिर फोकस पर, फिर फोकस और ध्रुव के बीच, ठीक है। फिर इसको हम क्या कर लिए, पीछे ले गए, ठीक है। तो कैसे इसका जो प्रतिबिंब बन रहा है, कैसे बन रहा है, ध्यान से देखो। ये देखो उत्तल के लिए, उत्तल के लिए बन रहा था, बिल्कुल दूर से आ रहा था, क्या बन रहा है यहाँ पर, जब फोकस पर रखा है तो पीछे की तरफ, मतलब यहाँ पर बन रहा था। वापस से मैं आप लोगों को दिखाऊंगी, बहुत ही अच्छी चीज है, मजा आ रहा होगा, बिल्कुल समझ में आ रहा होगा। तीसरी बार देखोगे तो बिल्कुल, तीसरी और आखिरी बार मैं आप लोगों को दिखा रही हूँ तो बिल्कुल ध्यान से देखना। ये देखो, केंद्र पर बराबर, फोकस पर तो वस्तु से बड़ा प्रतिबिंब और केंद्र के पीछे, और ध्रुव पर रखा है तो बिल्कुल कैसा बन रहा है देख पा रहे हो। अब यहाँ पर जब ये दर्पण के पीछे तो फोकस बिंदु पर। अब अवतल में देखो, ये देखो, देखो दूर था तो छोटा सा बन रहा था, दूर था तो कैसे बन रहा था, छोटा सा बन रहा था प्रतिबिंब, ठीक है। समझ में आ गया सभी को, बहुत अच्छे से समझ में आ गया। चलो बिल्कुल, अब यहाँ पर चलो भाई ये तो हो गया, आ, वो है लेंस का। जब लेंस हम पढ़ेंगे तब मैं आप लोगों को लेंस के बारे में दिखाऊंगी। अभी हम लोगों ने दर्पण के बारे में पढ़ा, तो जल्दी से सब बच्चे रेडी हो जाएंगे। अब आप लोगों को जो है यहाँ पर सवालों का जवाब देना है। अ ब स द कौन सा ऑप्शन आएगा, तो सबसे पहले मैं आप लोगों को प्रश्न को पढ़ के समझा देती हूँ। प्रश्न में क्या पूछ रहा है ध्यान से समझना है कि किसी प्रतिबिंब, किसी बिंब मतलब कि प्रतिबिंब अवतल दर्पण द्वारा बनाया बना प्रतिबिंब आभासी, सीधा और प्रतिबिंब से बड़ा पाया गया, वस्तु की स्थिति कहां पर होगी। सवाल पूछ रहा है कि वस्तु का जो प्रतिबिंब है आभासी, सीधा और वस्तु से बड़ा कब बनता है? क्या वह जब मुख्य फोकस या वक्रता केंद्र के बीच होता है? वक्रता केंद्र पर होता है तो ये तो नहीं आएगा, क्योंकि वक्रता केंद्र पर होता है तो वक्रता केंद्र पर ही बनता है और वक्रता केंद्र के बराबर और उल्टा बनता है, ठीक है। और वक्रता केंद्र से परे ध्रुव, दर्पण के ध्रुव तथा मुख्य फोकस के बीच में, ठीक है। किसकी बात कर रहा है? अवतल दर्पण की बात कर रहा है। तो ये हो गया हमारा क्या? अवतल दर्पण। और अवतल दर्पण के लिए ये हमारा क्या हो गया? वक्रता केंद्र हो गया, ये हमारा फोकस हो गया, ये हमारा क्या हो गया? ध्रुव हो गया। फटाफट से हम लोग देख रहे क्या बोल रहा है कि प्रतिबिंब अवतल दर्पण पर बना प्रतिबिंब आभासी और सीधा, आभासी और सीधा वस्तु से बड़ा पाया गया, आभासी सीधा और वस्तु से बड़ा, ठीक है, वस्तु से बड़ा आभासी और सीधा, वस्तु से बड़ा आभासी और सीधा। सीधा प्रतिबिंब किधर बनेगा? तो जाहिर सी बात है कि सीधा प्रतिबिंब आप लोगों को यहाँ पर दर्पण के पीछे की तरफ ही बनेगा। किधर बनेगा? यहाँ पर दर्पण के पीछे की तरफ बनेगा। तो कब बनेगा ये, तो देख लेते हैं हम। क्या हम लोग मुख्य फोकस तथा वक्रता केंद्र के बीच में रखेंगे? मुख्य फोकस या वक्रता केंद्र के बीच में, तो मतलब कि वस्तु यहाँ पर है, तो वस्तु अगर यहाँ पर है तो एक जो है यहाँ पर आती हुई प्रतीत हो रही है समानांतर, मुख्य अक्ष के समानांतर जो आएगी वो कहाँ से होकर के जाएगी? तो ये जाएगी फोकस से होकर के। कहां से होकर के जाएगी? ये फोकस से होकर के जाएगी। और दूसरी किरण हम लोग कहां पर लेंगे? वक्रता केंद्र तो आ नहीं रहा है यहाँ पर, ठीक है, वक्रता केंद्र तो आ नहीं रहा है। तो इस केस में क्या करेंगे हम, यहाँ पर एक किरण लेंगे जो फोकस से होकर के आ रही है, तो ये कहां से होकर के जाएगी? ये मुख्य अक्ष के समानांतर होकर के जाएगी। तो पहला वाला जो केस हमारा दिया है, तो इस पोजीशन में हमारा जो प्रतिबिंब बन रहा है वो हमारा वक्रता केंद्र के आगे उल्टा बन रहा है। कैसा बन रहा है? उल्टा बन रहा है वस्तु से। तो बड़ा तो बन रहा है पर उल्टा और वास्तविक बन रहा है, बड़ा तो बन रहा है पर उल्टा तो वास्तविक बन रहा है, तो ये वाला ऑप्शन हमारा गलत हो जाएगा, ठीक है। वक्रता केंद्र से परे की बात कर रहा है तो I think ये वाला भी नहीं ही होगा। हम दर्पण के ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच को एक बार ट्राई कर लेते हैं। तो दर्पण के ध्रुव और मुख्य फोकस के बीच में अगर हम क्या करें, यहां पर अगर हम वस्तु को रखें, ठीक है, यहां पर हम वस्तु को रखें, तो मान लो कि यहां पर आपतित किरण ये जो है समानांतर, मुख्य अक्ष के समानांतर कहां से होकर के जाएगी, तो ये होकर के जाएगी फोकस से। ये हमारा क्या है, फोकस है और ये पोल, तो फोकस से होकर के जाएगी, ठीक है। और दूसरी किरण जो लेंगे तो दूसरी किरण जो है हम यहाँ पर हमारा वक्रता केंद्र है अगर, ठीक है, तो यहां से हम क्या लेंगे, आता हुआ लेंगे, ठीक है, हाँ बिल्कुल ऐसे ही आता हुआ लेंगे तो क्या होगा, ये वापस जाएगा तो कहां से होकर के जाएगा, बिल्कुल यहां से ही होकर के वापस जाएगा। कहां से होकर के वापस जाएगा, तो ये बिल्कुल जो है आप लोग देख रहे हो कि वापस जा रहा है तो एक दूसरे से दूर हो रहा है, ठीक है। तो दर्पण के पीछे जब हम लोग क्या करेंगे, यहां पर दर्पण के पीछे जब हम लोग इसको बढ़ाएंगे, दर्पण के पीछे जब इस लाइन को हम बढ़ाएंगे तो यहाँ पर क्या होगा, दर्पण के पीछे ये मिलता हुआ प्रतीत होगा। तो ये बिल्कुल सीधा बन रहा है, सीधा मतलब कि आभासी होगा, है ना। क्या होगा, सीधा मतलब कि आभासी होगा और वस्तु से बड़ा होगा। तो यही हमको सवाल में दिया हुआ था। इसका मतलब हमारा सही उत्तर क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारा द, हमारा सही उत्तर हो जाएगा। कौन कौन बच्चों का सही उत्तर आया जल्दी से बताओ, किसका किसका सही उत्तर आया कमेंट करके सभी बच्चों को बताना है। आया समझ में है कि नहीं मजेदार? तो देखो भाई ये सब प्रैक्टिस से आएगा तो आसान है बिल्कुल। वैसे मैंने आप लोगों को वीडियो भी दिखाया था और इसके पहले जो मैंने आप लोगों को पढ़ाया है उसमें भी आप लोग देख सकते हो। ये देखो यहाँ पर हम लोगों ने ये अवतल दर्पण का जो केस दिया है, तो अवतल दर्पण के केस में हम लोगों ने पढ़ा था सबसे पहले ये, ठीक है, पहला केस तो बिल्कुल हम लोगों को पहले केस में ही मिल रहा था जो हमको सवाल में पूछा था, तो इसी से संबंधित हमारा जो है प्रश्न था। बिल्कुल दूसरा केस देख लो, हेडलाइट का जो एग्जाम्पल मैंने दिया था, तीसरा केस देख लो, है ना। तो जो पहला वाला ऑप्शन था वो हमारा तीसरा केस था जो कि गलत था, क्योंकि उल्टा नहीं बन चा-, उल्टा नहीं बनना चाहिए, वस्तु से बड़ा तो बन रहा है पर उल्टा बन रहा है, तो उल्टा नहीं चाहिए, सीधा चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा गलत हो गया था, है ना। अब ये वक्रता केंद्र वाला भी दिया था ऑप्शन में, पर ये भी गलत हो गया क्योंकि ये तो आएगा ही नहीं, उल्टा बनेगा, वस्तु के बराबर बनेगा, ठीक है। अब ये वाला केस यहाँ तो क्या बन रहा है, छोटा बन रहा है, तो बिल्कुल ये वाला भी मैंने पहले ही कट कर दिया था कि अगर वक्रता केंद्र से तो मेरे को नहीं लग रहा था कि वो होगा, ठीक है। तो जो थर्ड ऑप्शन दिया था ये आप लोगों का तीसरे ऑप्शन में दिया था, तो ये भी नहीं आएगा, ठीक है। कौन सा आया था हमारा, फर्स्ट वाला आया था, तो ये हमारा पहला ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन हो गया। दूसरा ट्राई करें, बनेगा? चलो दूसरा ट्राई करते हैं। तो दूसरा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन क्या दिया हुआ है आप लोगों को कि किसी समतल दर्पण पर प्रकाश की किरण अभिलंबवत आपतित होती है। ये हमारा समतल दर्पण है, प्रकाश की किरण अभिलंबवत आपतित होती है का मतलब यह है कि इस तरह से आपतित होती है, ठीक है। अभिलंबवत आपतित होती है तो परावर्तन कोण का मान क्या होगा, ठीक है, परावर्तन कोण का मान क्या होगा। देखो ये क्या हो गया, आपतन बिंदु। आपतन बिंदु के अभिलंबवत हम क्या करते हैं, आपतन बिंदु के ही अभिलंबवत हम क्या बनाते हैं, अभिलंब बनाते हैं, ठीक है। तो ये जो ग्रीन वाली लाइन है वो क्या है हमारा अभिलंब। इसका मतलब क्या हो रहा है कि जो किरण आपतित हो रही है, जो किरण आपतित हो रही है वो अभिलंब पर ही आपतित हो रही है। और इस आपतन बिंदु से ये जब परावर्तन कोण, मतलब कि ये क्योंकि अभिलंब से जीरो डिग्री के कोण पर आपतित हो रही है, तो यहाँ पर आपतन कोण का मान क्या हो गया, आपतन कोण का मान हो गया जीरो डिग्री, ठीक है। तो यहाँ पर आपतन कोण बराबर क्या होगा, परावर्तन कोण होगा। मतलब क्या होगा कि ये इसी रास्ते से वापस चली जाएगी, इसी रास्ते से वापस चली जाएगी, तो इसमें परावर्तन कोण का मान होगा क्या, शून्य डिग्री। यहाँ पर परावर्तन कोण का मान होगा, जिस कोण से आएगी उसी कोण से जाएगी, जीरो कोण से आ रही है जीरो कोण से जाएगी, क्योंकि अभिलंब पर ही आ रही है, है ना। यहाँ पर बोल रहे हैं कि अभिलंबवत आपतित हो रही है, मतलब कि आपतन बिंदु से जो अभिलंब बनाते हैं हम उस आपतन बिंदु के लंबवत बिंदु बनाते हैं। तो बिल्कुल यहाँ पर परावर्तन के नियम का जो है पालन हो रहा है। एक न्यूमेरिकल क्वेश्चन देख लेते हैं, तो बिल्कुल ये आप लोगों का जो है जो भी हम लोगों ने सूत्र पढ़ा है उसी से संबंधित क्वेश्चन है कि किसी वाहन के पीछे देखने वाले आईने, मतलब कि मैंने आप लोगों को बताया था रियर व्यू मिरर जो साइड में लगा होता है, कौन सा दर्पण होता है, उत्तल दर्पण। कौन सा दर्पण होता है, उत्तल दर्पण, ठीक है। तो उसका उपयोग किए जाने वाले उत्तल दर्पण, देखो मैंने कहा ना उत्तल दर्पण की वक्रता त्रिज्या आप लोगों को दी हुई है। वक्रता त्रिज्या मतलब कि आर का मान आप लोगों को दिया हुआ है 2.4 मीटर। यदि एक कार इस दर्पण से 6.0 मीटर दूर हो, मतलब कि मान लो कोई कार का यहाँ पर साइड का मिरर है और इससे 6 मीटर दूरी पर मान लो कि यहाँ पर क्या है, यहाँ पर कोई कार है, ठीक है, तो उसके प्रतिबिंब की स्थिति की प्रकृति और आकार का साइज निकाले। मतलब कि यहाँ पर मान लो कि कोई कार है, ठीक है, ये है कोई कार, इसके 6 मीटर दूरी पर कोई कार है और यहाँ पर क्या लगा हुआ है, साइड का मिरर लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है, साइड का मिरर लगा हुआ है। तो इस बड़े से साइड के मिरर पर वो वस्तु का प्रतिबिंब जो बनेगा उसकी स्थिति और उसकी साइज कितनी होगी, मतलब उसका जो एक्चुअल में मतलब वास्तविकता में उसका जितना साइज है, जैसे कि मान लो कि कार इतना बड़ा है, कितना बड़ा है, लगभग डेढ़ मीटर आ, मतलब होता है, ठीक है, तो लगभग मान लो कि डेढ़ मीटर या दो मीटर मान लो, ठीक है, इतने बड़े साइज का अगर आप लोगों का कार है तो वास्तविकता में उस कितने साइज का बनेगा, छह मीटर दूर है, अगर कितने दूर है, छह मीटर दूर है, और इस दर्पण की वक्रता त्रिज्या यहाँ पर दी हुई है दो दशमलव चार। तो कोशिश करेंगे कैसे सॉल्व करेंगे, कोई बता सकता है क्या, बता सकता है क्या? सबसे पहले हम लोगों को यहाँ पर जो है दो सूत्र का इस्तेमाल करना है। एक तो वक्रता त्रिज्या बराबर दो गुना होता है फोकस दूरी के, ठीक है, तो ये फोकस दूरी के जब दो गुना होता है तो इस चित्र को मैं मिटा रही हूँ, पहले इस चित्र को मैं मिटा रही हूँ, समझाने के लिए मैंने बता दिया था बिल्कुल। और यहाँ पर फोकस दूरी के दो गुना होता है, तो यहाँ पर अगर हमको फोकस दूरी चाहिए तो वक्रता त्रिज्या हमको दी गई है, तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, सबसे पहले तो फोकस दूरी निकाल सकते हैं। जल्दी से इस्तेमाल करो इस फॉर्मूले का और सॉल्व करो, इतना गणित तो आप लोगों को आता ही है। एक सूत्र हम लोगों ने क्या देखा था, दर्पण सूत्र देखा था, जहां पे हम लोगों ने एक बटे प्रतिबिंब की ध्रुव से दूरी और वस्तु की ध्रुव से दूरी बटे एक बटे फोकस दूरी। अब हम लोगों को निकालने क्या बोला है, प्रतिबिंब की स्थिति निकालने बोला है और वस्तु की दूरी हम लोगों को दिया हुआ है प्रश्न में, मतलब कि हम लोगों को u का मान दिया हुआ है कितना, छह मीटर, और हम लोगों को ज्ञात क्या करना है, प्रतिबिंब की दूरी ज्ञात करनी है। तो फोकस दूरी हम क्या कर सकते हैं, यहां से निकाल सकते हैं दो दशमलव चार, दो दशमलव चार बटे दो, ये क्या निकल जाएगा, दो दशमलव चार बटे दो कितना आ जाएगा, एक दशमलव दो एकम, एक दशमलव दो मीटर, ठीक है। तो यहाँ पे फोकस दूरी क्या हो गया, एक दशमलव दो मीटर, ठीक है। तो बिल्कुल निकल गया हमारा फोकस दूरी, बॉक्स बना के लिख लो।
ठीक है, और यहाँ पे हम लोगों को वस्तु की दूरी दी हुई है। यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, यहाँ पर हम लोगों को जो है इस दर्पण सूत्र का इस्तेमाल करना है। तो दर्पण सूत्र हमें ज्ञात है, निकालना क्या है, v निकालना है। तो एक काम करते हैं, इसको हम एक साइड में रख लेते हैं और जो हमें ज्ञात है उसको हम अलग साइड में कर लेते हैं। तो ये मैंने क्या कर दिया, अलग साइड में कर दिया। अब यहाँ पर अगर मैं क्या करूंगी, यहाँ पर मैं मान रखूंगी किसका, फोकस दूरी का मान एक दशमलव दो मीटर मैंने निकाला है और जो वस्तु की दूरी दी हुई है वो वस्तु की दूरी कितनी है हमारे पास यहाँ पर, ध्रुव से दूरी छह मीटर, ध्रुव से दूरी छह मीटर है। तो निकालो लघुत्तम समापवर्त, सॉल्व करो और निकालो, v का मान आपका आ जाएगा, आ जाएगा आसानी से v का मान। अच्छा, v का मान आ तो जाएगा, पर एक चीज आप लोगों को यहां पर ध्यान रखना है। किस चीज का ध्यान रखना है, चिन्ह परिपाटी। किसका ध्यान रखना है, चिन्ह परिपाटी। ठीक है, तो देखो सबसे पहले वाहन के पीछे देखने वाला आईना, वाहन के पीछे देखने वाला आईना, इसका मतलब क्या हो गया कि जो वस्तु है आपका, ये हमारा क्या हो गया, उत्तल दर्पण हो गया। क्या हो गया ये हमारा उत्तल दर्पण, और ये पीछे देखने का मिरर है। तो यहाँ पर हम लोगों ने पीछे देखने वाले केस में पढ़ा था, उत्तल दर्पण के लिए जो हम लोगों ने पढ़ा था वो वापस से आप लोगों को दिखा देती हूँ। ये देखो, मान लो कि ये वाला जो हमने पढ़ा था, ठीक है, तो यहाँ पर दर्पण से मान लो कि छह मीटर दूर पर, जैसे कि यहाँ पर शिवा है तो मान लो कि छह मीटर दूर पर कार है और दर्पण पे हम लोगों को यहाँ पर प्रतिबिंब दिखाई देगा। तो हम लोगों को ध्रुव से प्रतिबिंब की दूरी हम लोगों को ये v निकालना है, ये वाला v निकालना है और ये u हम लोगों को दिया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आप चित्र से समझ सकते हो कि हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि जितना भी यहाँ पर बाएं साइड का होगा चिन्ह परिपाटी के अनुसार ये क्या होगा, ऋणात्मक। क्या होगा, ऋणात्मक। ठीक इसी तरीके से जब हम लोग यहाँ पर बात कर रहे हैं इस सवाल में, किस सवाल में भाई, हम इस सवाल में बात कर रहे हैं, कहाँ गया भाई हमारा सवाल, ये ये हमारा सवाल है। और इस सवाल में जब हम बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जो आपकी वस्तु है ये जो है बिल्कुल बाएं साइड में रखी हुई है, तो चिन्ह परिपाटी के अनुसार यहाँ पर क्या होगा, ऋण चिन्ह का इस्तेमाल होगा और इसका प्रतिबिंब कहाँ पर बनेगा, बिल्कुल यहाँ पर बनेगा। ठीक है, प्रतिबिंब वस्तु से छोटा और इस तरीके से बनेगा। तो ये वाला जो दूरी है वो क्या है हमारा v है, और फोकस दूरी भी किधर होगी हम लोगों की, क्योंकि हमारा ये उत्तल दर्पण है तो उत्तल दर्पण के लिए फोकस दूरी किधर होता है, उत्तल दर्पण के लिए फोकस दूरी तो बिल्कुल इधर ही साइड होता है, मतलब इधर साइड होता है। इसका मतलब क्या हो गया कि यहाँ पर कहीं पर आपका फोकस दूरी होगा तो ये फोकस दूरी भी क्या होगा, एफ जो है धनात्मक होगा। तो चिन्ह परिपाटी का ध्यान आप लोगों को जरूर देना है। तो इसके अनुसार ये फोकस दूरी आप लोगों की क्या हो गई, फोकस दूरी यहाँ पर जो है धनात्मक हो गई।
परंतु आप लोगों को यहाँ पर चिन्ह परिपाटी के अनुसार यहाँ पर इसको क्या लगाना है, ऋण चिन्ह लगाना है। ऋण चिन्ह लगाना है, इसका मतलब यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऋण चिन्ह हो जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा आप लोगों का, एक बटे वी बराबर एक बटे एक दशमलव दो, ऋण ऋण धन हो जाएगा, एक बटे छह हो जाएगा। अब सॉल्व करो, समझ में आ गया चिन्ह परिपाटी क्यों महत्वपूर्ण है, समझना है। देखो एक बार नहीं, बार बार प्रैक्टिस से ही ये चीजें आती है। तो जो भी मैंने अभी तक आप लोगों को बताया इसको आप लोगों को बार बार प्रैक्टिस करना है। जल्दी से ये न्यूमेरिकल को आप लोगों को सॉल्व करना है और अगर, अगर इसको आप सॉल्व करोगे तो बिल्कुल आप सॉल्व कर लेना। यहाँ पर प्रतिबिंब की दूरी आएगी क्या, एक मीटर दर्पण के पीछे और वस्तु से छोटा बनेगा। तो कितना छोटा बनेगा, देखो प्रतिबिंब की स्थिति तो हमको पता चल गई कि प्रतिबिंब की स्थिति जो है कहां पर होगी, दर्पण के पीछे बनेगी, सीधा बनेगा। ठीक है, यहां पर लिख देती हूं मैं, जो ये बनेगा प्रतिबिंब कैसा बनेगा, दर्पण के पीछे, दर्पण के पीछे, और कैसा बनेगा, सीधा बनेगा। सीधा बना मतलब क्या होगा, आभासी होगा। ठीक है, आकार में कैसा होगा, आकार में होगा वस्तु से छोटा, वस्तु से छोटा। ठीक है, अब वस्तु से कितना छोटा होगा, वस्तु से कितना छोटा होगा, उसका विस्तार क्या होगा, तो ये हम निकाल सकते हैं किससे, आवर्धन के माध्यम से। तो आवर्धन में हम लोगों ने क्या पढ़ा था, आवर्धन m बराबर जो हमारा प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे हम लोगों ने वस्तु की ऊंचाई, तो ऊंचाई तो अभी हम लोगों को पता नहीं है, बट हम लोगों ने यहाँ पर क्या पढ़ा था, माइनस प्रतिबिंब, प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी। क्या पढ़ा था हम लोगों ने, माइनस प्रतिबिंब की दूरी और वस्तु की दूरी। तो हमारे पास यहाँ पर प्रतिबिंब की दूरी निकल गई है कितनी, एक मीटर। वस्तु की दूरी हम लोगों को पता है छह मीटर, पर ये कैसी है, बाएं तरफ है, तो यहाँ पर चिन्ह परिपाटी के अनुसार हम लोगों को क्या लगाना पड़ेगा, ऋणात्मक चिन्ह लगाना पड़ेगा। सूत्र में भी हमारे पास पहले से क्या है, यहाँ पर ऋण चिन्ह है, तो यहाँ पर दो ऋणात्मक चिन्ह आ गए, तो ये ऋण ऋण कट जाएगा और ये क्या आ जाएगा, एक बटे छह। मतलब कि यहाँ पर क्या है, वस्तु का जो आवर्धन है एक बटे छह, मतलब कि जो उसका वास्तविक साइज है, ठीक है, वास्तविक जो उसका साइज है वस्तु का वास्तविक आकार जो है उससे छह गुना छोटा मिलेगा। क्या मिलेगा, छह गुना छोटा बनेगा, छह गुना छोटा बनेगा। समझ में आ रहा है? तो भाई इस तरह के आप लोगों को पांच नंबर के सवाल प्रश्न पूछे जाते हैं और बिल्कुल ये आगे आने वाली कक्षा में, कक्षा बारहवीं में भी आपके लिए महत्वपूर्ण है, तो बहुत अच्छे से इन सारी चीजों को समझना है। इसके बाद ये न्यूमेरिकल तो हम लोगों ने कर लिया, अब बारी है प्रकाश के अपवर्तन की। प्रकाश का परावर्तन हम लोगों ने पूरा पढ़ लिया है, कंप्लीट हो गया है प्रकाश का परावर्तन। अब हम प्रकाश के अपवर्तन को पढ़ेंगे। तो भाई अभी हम दर्पण पढ़ रहे थे, अब हम लोगों को क्या पढ़ना होगा, आगे हम लोगों को लेंस पढ़ना होगा। ठीक है, तो प्रकाश के परावर्तन में क्या हो रहा था कि एक माध्यम से किरण आ रही थी और उसी माध्यम में वापस जा रही थी, मतलब माध्यम क्या था वहां पर, वायु था। अभी तक के जितने भी उदाहरण देखे हम लोगों ने, वायु में ही क्या हो रहा था, प्रकाश की किरण आ रही थी, वायु में ही वापस लौट रही थी। यहां पर आप लोग चित्र में देख पा रहे हो कि यहां पर एक पानी का गिलास लिया गया है, तो एक माध्यम पानी है और एक माध्यम क्या है, हवा। ठीक है, एक माध्यम पानी है, एक माध्यम है क्या, हवा। तो यहाँ पर जब प्रकाश की किरण आ रही है तो आप लोग बिल्कुल देख पा रहे हो कि यहाँ पर वायु का माध्यम है और अंदर में जो प्रकाश की किरण आ जा रही है, जिससे हम लोगों को ये जो है, हम लोगों ने यहाँ पर एक संतरे को यहाँ पर जो है नीम, नींबू या संतरा जो भी है, इसको हम लोगों ने क्या किया है, ग्लास में डुबो करके दिखाया है। तो ये अपने आकार से हमको बड़ा दिखाई दे रहा है, अपने जो मतलब वास्तविक आकार है उससे बड़ा दिखाई दे रहा है। और बिल्कुल अगर इसको हम पानी से निकाल लेंगे इस नींबू को, इसको ये हमको सामान्य साइज में दिखाई देगा। तो यहाँ पर कौन कौन से माध्यम है, यहाँ पर जो है दो माध्यम है। इसका मतलब क्या हुआ कि जब भी हम प्रकाश के अपवर्तन को पढ़ते हैं तो वहां पर दो माध्यम होना चाहिए, एक है यहाँ पर माध्यम हवा और दूसरा माध्यम है यहाँ पर क्या, पानी का ग्लास। ठीक है, पानी का ग्लास। तो बिल्कुल उसी तरह से यहां पर आप लोग देख सकते हो कि यहां पर भी हमारे पास क्या है, एक है हमारे पास हवा, जैसे कि ये लेंस जैसे होता है कि हम लोग मतलब कभी-कभी ये जो हस्तरेखाएं देखने वाले लोग होते हैं या जो हमारे बुजुर्ग लोग होते हैं जिनको जो होता है कि पास का दिखाई नहीं देता, तो उनको जो चश्मा लगा होता है तो बिल्कुल वहां पर लेंस लगा होता है तो वो बड़ा होकर के दिखाई देता है। या फिर छोटे-छोटे अक्षरों को पढ़ने के लिए क्या करा जाता है, लेंस का इस्तेमाल किया जाता है। तो क्या है, ये लेंस है। और ये लेंस क्या होता है, तो ये लेंस जो होता है ना, मोटा ग्लास होता है, दोनों तरफ से उभरा या अंदर घुसा हुआ मोटा ग्लास होता है। पढ़ेंगे हम लोग यहाँ पर उत्तल लेंस और अवतल लेंस, पर पहले प्रकाश के अपवर्तन को समझ लेते हैं कि यहाँ पर भी दो माध्यम है। कितने माध्यम है, यहाँ पर भी दो माध्यम है। तो एक माध्यम है हवा और दूसरा माध्यम है क्या, ग्लास। हवा और ग्लास। यहाँ पर क्या था, एक माध्यम पानी था और दूसरा माध्यम क्या था, आ, हवा। ठीक है, तो बिल्कुल मैं आप लोगों के सामने एक प्रैक्टिकल करके दिखाना चाहूंगी कि जैसे मैं यहाँ पर ले रही हूँ क्या, यहाँ पर एक मैं पानी का ग्लास ले रही हूँ आप लोगों के सामने, और यहाँ पर इस पानी के ग्लास में मैं क्या करूंगी, इस पानी के ग्लास में मैं पेन को यहाँ पर डुबाऊंगी। ठीक है, तो पेन को यहाँ पर आप लोग देखो, ध्यान से देख लो कि ये पेन है एकदम पतला सा। कैसा है पेन, काफी पतला सा है पेन। और जब मैं इसको ग्लास के पानी में डुबो रही हूँ, ग्लास के पानी में डुबो रही हूं, तो आप लोग देख पा रहे होंगे कि काफी मोटा दिखाई दे रहा है। बिल्कुल मैं अपना हाथ अगर हटाऊं तो ऊपर का हिस्सा आप लोग देख सकते हो, यहाँ पर ऊपर का हिस्सा जो है पतला दिखाई दे रहा है, जबकि नीचे का हिस्सा जो है मोटा दिखाई दे रहा है। बिल्कुल इस तरीके से। क्यों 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 हो रहा है ऐसा? प्रकाश का अपवर्तन क्या है, क्यों ऐसा हो रहा है कि ग्लास के अंदर जो है पेन काफी मोटा सा दिखाई दे रहा है और ग्लास के बाहर जब हम इसको निकाल रहे हैं, ग्लास के बाहर जब हम इसको निकाल रहे हैं तो पेन काफी पतला सा दिखाई दे रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? तो इसी चीज को हम लोग समझेंगे प्रकाश के अपवर्तन में। ठीक है बेटा, तो बिल्कुल ध्यान से पढ़ना है। तो प्रकाश का अपवर्तन क्यों हो रहा है ऐसा, इसका कारण मैं अभी आप लोगों को समझा रही हूं। जैसे कि यहाँ पर जैसे पानी के ग्लास में मैंने पेन डाला, यहाँ पर हम प्रकाश की किरण डाल रहे हैं, तो हो क्या रहा है, पहले जो प्रकाश की किरण है वो कहाँ पर थी, यहाँ पर हवा में थी, ठीक है, जिसकी वजह से, और जैसे कि अंदर में मान लो कि मैंने पेन डाला या पेंसिल डाला, कुछ भी डाला, तो यहाँ पर ये जो है अपना मार्ग बदल लेता है। तो क्यों बदल लेता है, ये जो है पानी का ग्लास है, तो बिल्कुल मैं ये ग्लास लिख लेती हूँ क्योंकि कांच भी है यहाँ पर, अंदर में पानी भी है, ठीक है, कांच भी है, अंदर में पानी भी है, यहाँ पर क्या है, पानी, ग्लास में क्या है, पानी है, ठीक है। तो होता क्या है कि जो प्रकाश है वो सीधी और सरल रेखा में गति करती है, और प्रकाश की जो गति होती है सबसे अधिक निर्वात में होती है। तो हम लोगों ने जब सबसे पहले इस अध्याय का शुरुआत किया था तब वहां पर हम लोगों ने देखा था प्रकाश की चाल, ठीक है, क्या देखा था हम लोगों ने, प्रकाश की चाल देखा था, जिसको हम लोग क्या करते हैं, सी से प्रदर्शित करते हैं, जिसका मान क्या होता है, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड का। क्या होता है इसका मान, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड का। सबसे अधिक होता है किसके लिए, वायु के लिए। किसके लिए अधिक होता है, सबसे ज्यादा वायु के लिए। तो जब ये वायु से यहाँ पर ये मान लो कि क्या है, ग्लास है, जब ये क्या करता है, वायु से ग्लास में जब प्रवेश करता है, वायु से जब ग्लास में प्रवेश करता है तो जो प्रकाश की चाल है, क्या, जो प्रकाश की चाल है वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है। प्रकाश की चाल जो है धीमी हो जाती है। कैसी हो जाती है, धीमी हो जाती है। कितनी हो जाती है, दो गुणा दस की घात आठ ग्लास के लिए, ठीक है, ग्लास के लिए। किसके लिए दिया हुआ है ये, ग्लास के लिए दिया हुआ है आप लोगों को दो गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड प्रकाश की चाल। हुआ क्या यहाँ पर, प्रकाश की चाल कम हो गई। क्यों कम हो गई, क्योंकि वायु जो है यहाँ पर विरल माध्यम है। अब विरल का मतलब क्या होता है कि वायु में जो अणु के कण होते हैं वो फैले हुए होते हैं, जबकि ग्लास या फिर ग्लास या फिर पानी में क्या होता है, जो उनके कण होते हैं वो सघन होते हैं, वहां पर घनत्व ज्यादा होता है। तो यहां पर जो ग्लास में जो माध्यम है ये कैसा है, सघन माध्यम है, जबकि यहां पर जो हवा में माध्यम था वो कैसा माध्यम था, विरल माध्यम था। और विरल माध्यम में क्या होता है कि प्रकाश की किरणों को आगे बढ़ने के लिए आसानी से रास्ता मिलता है, रास्ता साफ है, तेज गति से चल लिया। कितनी गति से चल लिया, तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकंड की गति से चल लिया। जब ग्लास में गया तो रास्ता साफ नहीं है, ट्रैफिक जाम है। क्या है, ट्रैफिक जाम है, घनत्व ज्यादा है, सघन ज्यादा है, ठीक है। तो यहां पर जो है सघनता है, तो जहां जिस माध्यम में सघनता ज्यादा होगी तो वहां पर प्रकाश की चाल क्या हो जाएगी, स्पीड कम हो जाएगी, है ना। स्पीड क्या हो गई यहां पर, कम हो गई। तो यहां पर धीरे गति करने लग गया। अब धीरे गति किया तो हुआ क्या, रास्ता बदल गया बेचारा, रास्ता बदल गया, मतलब सरल रेखा में गति ना करके क्या हो गया, यहाँ पर सरल रेखा में ना गति करके ये क्या कर गया, यहाँ पर मुड़ गया। क्या हो गया यहाँ पर, सरल रेखा में गति ना करके यहाँ पर मुड़ गया, ठीक है, सरल रेखा में गति ना करके मुड़ गया, अपना रास्ता बदल लिया। रास्ता बदल लिया तो कैसे रास्ता बदला, अगर मैं यहां पर क्या करूं, अगर मैं यहाँ पर एक अभिलंब बनाऊं, ठीक है, अगर मैं एक यहाँ पे अभिलंब, तो अभिलंब हम लोग कैसे बनाते हैं, तो अभिलंब हम लोग बनाते हैं कि आपतन जो बिंदु रहता है, है ना, आपतन जो बिंदु रहता है उसके लंबवत हम अभिलंब बनाते हैं 90 डिग्री के कोण पे। ये हमारा क्या है, आपतन बिंदु है, जहां पर प्रकाश की किरण यहाँ पर एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रही है, तो इस आपतन बिंदु पर क्या हो रहा है, आपतन बिंदु पर ये अपवर्तित हो रही है। तो ये किरण क्या कहलाती है, ये जो ग्रीन कलर की किरण है ये किरण कहलाती है अपवर्तित किरण। दिखाई दे रहा है आप लोगों को? अगर दिखाई नहीं दे रहा है तो बिल्कुल मैं कलर चेंज कर लेती हूँ। ये किरण क्या कहलाती है, अपवर्तित किरण, ठीक है। तो ये जो है आपतित किरण है, जैसे कि पहले भी होता था आपतित किरण। और यहां पर क्या हो रहा है, अपवर्तन की घटना हो रही है। क्या हो रहा है यहां पर, अपवर्तन, यहां लिख देती हूं अपवर्तन हो रहा है। और जहां पर अपवर्तन की घटना हो रही है तो यहां पर अपवर्तित किरण जा रही है, और ये अपवर्तित किरण जो है कहां क्या कर रही है, अभिलंब की तरफ झुक जा रही है। क्या कर रही है ये अपवर्तित किरण, ये अपवर्तित किरण क्या हो रही है, अभिलंब की तरफ, किसकी तरफ, अभिलंब की ओर, अभिलंब की ओर क्या हो रही है, झुक रही है, झुक रही है। देख पा रहे हो? और अच्छे से समझेंगे, चिंता की कोई बात नहीं है। यहाँ पर पानी के ग्लास में अगर हम समझे तो यहाँ पर प्रकाश की किरण जो है वायु में आ रही थी, जब ये ग्लास के पानी में गई तो क्या हुआ, ग्लास के पानी में गई तो इसने रास्ता बदल लिया और ये जो है सीधा रास्ते में जाना चाहिए था, तो सीधे रास्ते में ना जाकर के क्या हुई, ये अलग रास्ते में गई। और जब वापस निकली, पानी के ग्लास से वापस बाहर निकली, तो फिर से इसने रास्ता बदल लिया। तो ये वाला जो रास्ता है ना, इस, ये रास्ता सेम होगा, जो वायु वाला रास्ता है वो सेम होगा, बस यहाँ पर इसने रास्ता बदल लिया। अंदर में क्या कर लिया, यहाँ पर इसने रास्ता बदल लिया। इस चीज को और देखते हैं इसका उदाहरण, जैसे कि मैंने आप लोगों को पेन रख करके दिखाया, बिल्कुल इसी तरह से अगर आप क्या करोगे, ग्लास में यहाँ पर जो है स्पून रख करके देखोगे, चम्मच आप रख करके देखोगे, तो यहाँ पर चम्मच को हम लोगों ने रख करके देखा तो बिल्कुल ये देखो, ये इसका शेप था, पर ये इससे हट करके दिखाई दिया। क्या दिखाई दिया, ये इससे हट करके यहाँ पर पानी का चम्मच और थोड़ा मोटा भी दिखाई दिया, हट करके दिखाई दिया, अपना रास्ता बदल लिया। जबकि एक्चुअल में क्या है, एक्चुअल में असलियत में जो है सीधा आना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, यहाँ पर हम लोगों को आभासी प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है। कैसा प्रतिबिंब दिखाई दे रहा है, आभासी, ठीक है। क्यों दिखाई दे रहा है आभासी? क्योंकि प्रकाश की किरणें जो है सघन माध्यम में, ये क्या है, सघन माध्यम है, और सघन माध्यम में क्या हो जाती है, जो प्रकाश की चाल है वो क्या हो जाती है, धीमी हो जाती है। तो उसी तरह से जब हम लोग स्विमिंग पूल में अंदर का जो हिस्सा देखते हैं, ठीक है, तो जो अंदर का जो ये हिस्सा है, ये जो टाइल्स ब्लू कलर की लगी हुई है, ये अपने पोजीशन में थोड़ा हटकर दिखाई देती है, ठीक है। तो इसी वजह से ध्यान से अगर कभी पानी में उतरोगे, स्विमिंग पूल में जब कभी उतरोगे तो ध्यान से उतरना, क्योंकि जो असलियत में है वो दिखाई नहीं देता, बिल्कुल आभासी दिखाई देता है, तो ध्यान रखना। इसी तरीके से अगर हम एक्वेरियम की बात करें, ठीक है, अगर मान लो कि किसी एक्वेरियम में मछली रखी हुई है तो वो मछली भी क्या दिखाई देगी, आभासी प्रतिबिंब दिखाई देगा, उसका भी अपने पोजीशन से दूर हट करके दिखाई देगी, अलग जगह पे दिखाई देगी, क्योंकि प्रकाश की चाल सघन माध्यम में बदल जा रही है। तो अब हम अपवर्तन के नियम को समझेंगे। जैसे हम लोगों ने परावर्तन का नियम पढ़ा था तो परावर्तन के दो नियम थे, यहां पर हम वन बाय वन अपवर्तन के सारे नियमों को पढ़ेंगे। तो ये जो पहला नियम है ना, ये आपका जो परावर्तन में आपने दूसरा नियम जो पढ़ा था ना, परावर्तन में जो आपने दूसरा नियम पढ़ा था, वही नियम यहां पर अपवर्तन का पहला नियम है। क्या आपतित किरण और परावर्तन के जगह में यहाँ पे क्या हो गया, अपवर्तित किरण, आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा दोनों माध्यम, दोनों माध्यम एक सघन और एक विरल। कौन कौन से दो माध्यम है, एक सघन माध्यम होगा और एक कौन सा माध्यम होगा, विरल माध्यम, ठीक है, को पृथक करने वाले पृष्ठ, ठीक है, इन सभी को पृथक करने वाले पृष्ठ आपतन बिंदु पर अभिलंब खींचा जाए तो यह तीनों एक ही तल में होंगे, ठीक है। अभिलंब खींचा जाए कहां पर, आपतन बिंदु पर, जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया था, तो ये तीनों क्या होंगे, एक ही तल पर होंगे। जैसे कि ये क्या है, आपतित किरण है, ठीक है, ये क्या है, आपतित किरण, और ये क्या है, अपवर्तित किरण, ठीक है, और ये क्या है, आपतन बिंदु है तीसरा, और ये क्या है, अभिलंब, ठीक है। और ये सभी क्या होंगे, एक ही तल पर होंगे। क्या होंगे, ये सभी एक ही तल पर होंगे। तो ये जो है पहला नियम है अपवर्तन का। तो भाई जैसे हम लोगों ने उत्तल और अवतल दर्पण के बारे में जब पढ़ा था तो वहां पर जो है परावर्तन के नियमों का पालन हो रहा था, तो वैसे ही यहाँ पर जब हम अपवर्तन के बारे में पढ़ेंगे तो अपवर्तन के नियमों का भी पालन होगा। अपवर्तन की घटना तभी संभव है जब प्रकाश किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम पर जाती है। कहां पर जाती है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम पर। तो मतलब दो माध्यम का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है, ठीक है, दो माध्यम का होना बहुत ही ज्यादा जरूरी है। जैसे कि आप लोगों ने इस डायग्राम में देखा, हर जगह दो माध्यम है, एक हवा, एक पानी या फिर ग्लास। हवा है, पानी है, ग्लास है, ठीक है। सभी को समझ में आ रहा है? देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, बहुत ही मजेदार टॉपिक है और इसको भी मैं आप लोगों को बहुत ही आसान करके पढ़ाने वाली हूँ और इसका वीडियो भी दिखाने वाली हूँ। तो वीडियो अगर देखना चाहते हो, अगर बहुत अच्छे से आप इमेजिन करना चाहते हो तो शुरू से लेकर आखिरी तक आप लोगों को वीडियो में बने रहना है, कहीं नहीं जाना है। बिल्कुल हम जो है आज एक शॉट में ही हम प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन का ये चैप्टर One Shot में हम पूरा कर रहे हैं, तो कहीं नहीं जाएंगे भाई, सभी बने रहेंगे हमारी इस क्लास में। और बिल्कुल दो माध्यम के बारे में हम लोग पढ़ रहे हैं, तो दो माध्यम में क्या होता है, प्रकाश का अपवर्तन होता है, ठीक है। तो जब दो माध्यम होगा तभी अपवर्तन की घटना संभव है। तीसरा नियम क्या कहलाता है कि यदि प्रकाश किरण सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाती है, कहां से कहां, सघन से विरल में, कहां जाती है, सघन से विरल में जाएगी, तो अब ये देखना है कि ये जो है चाल इसकी बढ़ेगी कि कम होगी, चाल इसकी बढ़ेगी कि कम होगी। तो भाई चाल जो है बढ़ जाएगी, क्योंकि जाहिर सी बात है कि सघन से विरल में गई तो विरल में क्या है, विरल में रास्ता साफ है। क्या है, रास्ता साफ है। साफ है तो क्या होगा, स्पीड बढ़ जाएगा, स्पीड बढ़ जाएगा और क्या होगा, अभिलंब से दूर हट जाएगा। क्या होगा, स्पीड बढ़ जाएगा, अभिलंब से दूर हट जाएगा। और इसके ठीक विपरीत जब सघन, अ, क्या होगा, जब विरल से सघन में जाएगी तो यहां पर क्या है, ट्रैफिक है, यहां पर क्या है, सघन है, मतलब कि ट्रैफिक है। और ट्रैफिक में जब जाएगी तो क्या होगा, बिल्कुल उसकी चाल जो है घट जाएगी, कम हो जाएगी। फलस्वरूप ये क्या होगा, अभिलंब की ओर झुक जाएगी, ठीक है। तो इसके पहले जो हम लोगों ने देखा था यहां पर, तो इसके पहले यहां पर क्या था, ये जो है कहां से कहां पर जा रही थी, ये जो है, आ, विरल से विरल से सघन पर जा रही थी। तो जब विरल से सघन पर जा रही थी तो क्या हो रहा था, अभिलंब की ओर झुक जा रही थी और इसकी चाल कम हो जा रही थी। और इसके विपरीत जब यहां पर क्या हो रहा था, यहां पर जब क्या हो रहा था कि ये सघन से विरल में जब जा रही थी, कहां से कहां, सघन से जब विरल पे जा रही थी, तो विरल पे जाएगी तो क्या होगा, रास्ता साफ हो जाएगा, गति बढ़ जाएगी, स्पीड बढ़ जाएगी, अभिलंब से दूर हटेगी। क्या होगी, अभिलंब से दूर हटेगी। तो और भी बहुत सारी चीजें हम पढ़ेंगे, देख लेते हैं। यहाँ पर जो प्रकाश के अपवर्तन के नियम हम लोगों ने पढ़े हैं, तो पहला नियम तो मैंने आप लोगों को बता दिया कि एक ही तल पर रहेगा, ठीक है। और दूसरा नियम तो बस इतना ही था कि भाई दो माध्यम होंगे तो दो माध्यम तो तीनों चित्र में आप लोगों को दिखाई दे रहे हैं। तीसरा नियम क्या बोल रहा था कि जब ये जो है सघन से विरल में जाएगी, कहां से कहां, सघन से जब विरल पे जाएगी तो क्या होगी, विरल पे जाएगी तो रास्ता साफ होगा। क्या होगा, रास्ता साफ होगा। रास्ता साफ होगा मतलब क्या होगा, स्पीड जो है, स्पीड जो है बढ़ जाएगा, ठीक है, स्पीड बढ़ जाएगा। और क्या होगा, ये अभिलंब से दूर हट जाएगा। क्या हो जाएगा, अभिलंब से दूर हट जाएगा। मतलब कि यहां पर जो है आपतन कोण बन रहा है आई, और यहां पर बन रहा है आर, इसको हम लोग बोलते हैं रिफ्रैक्शन। आर फॉर यहां पर क्या है, देखो इसके पहले रिफ्लेक्शन था, ये क्या है, रिफ्रैक्शन है। तो आर फॉर रिफ्रैक्शन मतलब कि होता है क्या, अपवर्तन। क्या होता है इसका मतलब, अपवर्तन। और यहां पर जो आर कोण बन रहा है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, अपवर्तन कोण बोलते हैं। और जब अभिलंब से दूर हटेगा मतलब कि यहां पर क्या होगा, अपवर्तन कोण का मान जो है बड़ा होगा किससे, आपतन कोण से। अपवर्तन कोण का मान बड़ा होगा आपतन कोण से। ठीक इसके विपरीत, ठीक इसके विपरीत क्या होगा कि जब ये, जब ये क्या होगा, यहां पर देख लो, यहां पर क्या हो रहा है, विरल से, विरल से सघन में आ रहा है, ठीक है, क्या कर रहा है ये, यहाँ पर विरल से सघन में आ रहा है, ठीक है। तो जब विरल से सघन में आ रहा है तो क्या हो रहा है, ये हमारा हो गया क्या, आपतन कोण हो गया। और यहाँ पर ये अपवर्तित किरण जो है अभिलंब की तरफ क्या हो रही है, झुक रही है, अभिलंब की तरफ झुक रही है। और यहाँ पर क्या हो जा रही है, स्पीड कम हो रही है। क्या हो रही है यहाँ पर, स्पीड जो है कम हो रही है। और यहाँ पर जो अपवर्तित कोण है, इस अपवर्तित कोण का मान क्या हो रहा है, कम हो रहा है। किससे, आपतन कोण से। क्या हो रहा है, अपवर्तित कोण का मान कम हो रहा है आपतन कोण से, ठीक है। अब तीसरा केस हम लोग देखते हैं यहाँ पर कि ये जो है बिल्कुल हम लोगों का आपतन बिंदु, और आपतन बिंदु के अभिलंबवत 90 डिग्री पर ही हम क्या करते हैं, आपतन बिंदु के अभिलंबवत 90 डिग्री पर हम लोग अभिलंब बनाते हैं। तो जब आपतित किरण, अगर मान लो कि क्या हुआ यहाँ पर, आपतित किरण अभिलंब से ही होकर आ रही है, आपतन बिंदु पर सीधे सीधे अभिलंबवत आ रही है, ठीक है, और बिल्कुल ये अंदर घुसेगा तो क्या होगा, तो यहाँ पर देखो आपतन कोण का मान क्या था, आपतन कोण का मान शून्य था, तो यहाँ पर अपवर्तन कोण का मान भी क्या होगा, अपवर्तन कोण का मान भी यहाँ पर शून्य होगा, ठीक है। आपतन कोण का मान शून्य है, अपवर्तन कोण का मान शून्य है, और बिल्कुल सीधे सीधे ही चला जाएगा वो, क्या चला जाएगा, सीधे सीधे ही चला जाएगा। जबकि ये जो है विरल से सघन में जा रहा है, ये माध्यम क्या है, विरल है, और ये माध्यम क्या है, सघन है, क्योंकि ये क्या हो रहा है, अभिलंब, अभिलंब के से के साथ साथ आ रहा है, तो अभिलंब के साथ साथ चला जाएगा। तो फिलहाल हम लोगों को वैसे ये दोनों केस ज्यादातर पढ़ने हैं, तो जल्दी से आप लोगों को ये डायग्राम बनाना है, जो भी चीजें मैंने बताई है उसको जल्दी से नोट कर लेना है। कर लिया note? Very good. I hope कि आप सभी बच्चों ने नोट कर लिया होगा। इसके आगे हम लोगों को अपवर्तनांक के बारे में पढ़ना है। तो अपवर्तन के नियम हम लोगों ने देख लिए, सघनता और विरलता के माध्यम में किस तरह से जो है प्रकाश की किरण जो है गति कर रही है, स्पीड बढ़ रही है, घट रही है, सारा कुछ हम लोगों ने देख लिया। अब बात जब हम अपवर्तनांक की करेंगे तो एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जब प्रकाश की किरण जा रही है और माध्यम में परिवर्तन की वजह से जब उसकी चाल बदल रही है, स्पीड में परिवर्तन जब हो रहा है, ठीक है, तो बिल्कुल उसकी स्पीड में जो परिवर्तन होता है उसका जब हम अनुपात देखते हैं तो उसी अनुपात को हम क्या कहते हैं, अपवर्तनांक कहते हैं। और यहां पर इस अपवर्तनांक जो है म्यू अक्षर से प्रदर्शित किया जाता है। परिभाषा क्या बोलता है कि प्रकाश की चाल, क्या प्रकाश की चाल मतलब कि सी तीन गुणा दस की घात आठ मीटर पर सेकेंड, जो प्रकाश की चाल वायु में होती है, ठीक है, प्रकाश की चाल माध्यम में माध्यम की सघनता और विरलता पर निर्भर करती है। तो बिल्कुल भाई वायु में तीन गुणा दस की घात आठ और ग्लास के लिए हम लोगों ने देखा था दो गुणा दस की घात आठ, मतलब कि कम हो रही थी और सघनता और विरलता पर निर्भर कर रही थी। तो बिल्कुल ये बात हमको पता है। यदि कोई प्रकाश अपने माध्यम में परिवर्तन करे, क्या करे? अगर कोई प्रकाश अपने माध्यम में परिवर्तन करे तो प्रकाश की चाल, प्रकाश की चाल में क्या होता है, ये वर्ड काट दो, प्रकाश की चाल में आमूल चूल परिवर्तन होता है। मतलब कि जब प्रकाश जो है एक माध्यम से कहा जाता है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम पे जाता है तो इसके चाल में परिवर्तन होता है, या फिर स्पीड बढ़ता है या तो फिर स्पीड घटता है। किस पर निर्भर करता है? सघनता और विरलता पर निर्भर करता है। और बिल्कुल यहां पर ही हम लोगों ने पढ़ लिया था कि जब विरल से सघन पर जाता है तो क्या होता है, स्पीड कम हो जाता है। जब सघन से विरल में आ रहा है तो क्या हो रहा है, स्पीड बढ़ रहा है, रास्ता साफ है तो स्पीड क्या हो जाएगा, स्पीड जो है बढ़ जाएगा। बिल्कुल निर्भर कर रहा है, आमूलचूल परिवर्तन हम लोगों ने देख लिया है। चाल घट जाती है, चाल बढ़ जाती है, और सर्वाधिक चाल कहां पर होती है, तो निर्वात में होती है। तो ये निर्वात में जो है प्रकाश की चाल है। और जब हम अगर जैसे कि बात करें, जैसे कि अभी हम लोगों ने क्या किया था, यहां पर जो है ग्लास के लिए और एयर के लिए देखा था। तो जैसे कि मान लो कि यहां पर मुझे ग्लास और एयर के लिए यहां पर अपवर्तनांक अगर निकालना है, तो अगर मैं यहां पर क्या करूंगी, वायु के सापेक्ष क्या करूंगी, अगर मैं यहां पर वायु के सापेक्ष ग्लास का अपवर्तनांक, यहां पर क्या है ये अपवर्तनांक वायु के सापेक्ष, तो जिसके सापेक्ष हमको निकालना है, जो माध्यम के सापेक्ष हमको निकालना है उसको हम बाद में लिखेंगे। और वा, वायु के सापेक्ष हम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं, ग्लास का अपवर्तनांक निकाल रहे हैं, ग्लास का अपवर्तनांक, तो इसको इस प्रकार से लिखते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, अपवर्तनांक, ये हो जाएगा कि जो वायु के सापेक्ष जो आ, आ, स्पीड होती है, मतलब कि यहां पर वायु में प्रकाश की चाल, वायु या फिर निर्वात में, निर्वात में प्रकाश की चाल बटे क्या हो जाएगा यहां पर वायु या प्रकाश में चाल, और यहां पर हो जाएगा ग्लास में, ग्लास में प्रकाश की चाल, ठीक है, ग्लास में, या फिर यहां पर हम क्या लिख सकते हैं, कोई भी कोई भी माध्यम हो तो यहां पे हम लिख सकते हैं क्या, माध्यम में प्रकाश की चाल, ठीक है। तो माध्यम में प्रकाश की चाल को हम प्रदर्शित करते हैं वी अक्षर से, और वायु में प्रकाश की चाल को हम प्रदर्शित करते हैं सी अक्षर से। मतलब कि अगर हम लोगों को यहाँ पर किसी भी चीज का अपवर्तनांक निकालना होगा तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, निर्वात में प्रकाश की चाल बटे माध्यम में प्रकाश की चाल। तो जैसे अभी हम लोगों ने वायु के सापेक्ष ग्लास का निकाला, ठीक है, तो इसी तरीके से आप लोगों को जो है सूत्र दिया होगा बिल्कुल आ, माध्यम एक के सापेक्ष दो का अपवर्तनांक और माध्यम दो के सापेक्ष एक का अपवर्तनांक, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर दो माध्यम है तो माध्यम एक के सापेक्ष दो का अपवर्तनांक, माध्यम दो के सापेक्ष एक का अपवर्तनांक। तो उम्मीद करती हूँ कि अभी तो मैंने समझा दिया है, आप लिख लोगे अपवर्तनांक, ये आप लोगों को खुद से लिखना है, पुस्तक जरूर आप लोगों को पढ़ना है और बिल्कुल इसी कॉन्सेप्ट पर, इसी पर निर्भर करता है आप लोगों का स्नेल का नियम। यहाँ पर आप चित्र में देख सकते हो कि यहाँ पर क्या हो रहा है कि चित्र में प्रकाश की जो किरण है क्या हो रहा है, यहाँ पर आपतन बिंदु है, क्या है यहाँ पर आपतन बिंदु है और बिल्कुल यहाँ पर एरो का साइन गलत दिया हुआ है तो प्लीज इसको सुधार लो, ठीक है। आपतन बिंदु है, आपतन कोण बन रहा है, ये आपतन कोण है, आई से प्रदर्शित करते हैं। इंसिडेंट रे मतलब कि प्रकाश जो है यहाँ से आ रहा है, ठीक है, प्रकाश जो है यहाँ से आ रहा है और प्रकाश की किरण अंदर में इस तरफ जा रही है। और मान लो कि पानी के अंदर कोई वस्तु रखी हुई है, वो हम लोगों को जो है आ, मतलब कि यहाँ पर आ, मतलब है एक्चुअल में, ठीक है। तो बिल्कुल यहाँ पर स्नेल का नियम लागू होता है, स्नेल अपवर्तन के नियम के अनुसार, ठीक है। स्नेल का अपवर्तन का नियम है, अपवर्तन के नियम के अनुसार समझते हैं हम इस नियम को। क्या बोल रहा है कि प्रकाश के किसी निश्चित रंग, मान लो लाल, पीला, हरा, नीला, कोई सा भी रंग हुआ, कोई भी एक रंग मान लो रेड कलर ही ले लिए, ठीक है, निश्चित माध्यमों के जोड़े के लिए यदि आपतन कोण की ज्या, आपतन कोण की ज्या का मतलब ये हो गया, ये है हमारा आपतन कोण, क्या है ये हमारा आपतन कोण, और इस आपतन कोण की ज्या मतलब कि साइन आई, और यहाँ पर क्या बोल रहा है अपवर्तन कोण की ज्या मतलब कि ये हमारा अपवर्तन कोण है जो यहाँ पर अपना मार्ग से विचलित हो रहा है, विरल से सघन माध्यम में जा रहा है तो अभिलंब की तरफ झुक जा रहा है। अपवर्तन कोण की ज्या मतलब कि यहाँ पर साइन are हो गया, इन दोनों का जो अनुपात है वो क्या होता है, सदैव निश्चित रहता है, नियत रहता है, फिक्स रहता है। पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का इसको क्या कहते हैं, अपवर्तनांक कहते हैं। अभी अभी हम लोगों ने अपवर्तनांक के बारे में पढ़ा था, पहले माध्यम के सापेक्ष दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक, दूसरे माध्यम का अपवर्तनांक, तो बिल्कुल जो है ये साइन आई बटे साइन are के बराबर होता है, ये फिक्स होता है, हमेशा निश्चित होता है। इसका फिक्स मान, इसका टेबल भी आप लोग देखोगे, यही क्या कहलाता है, स्नेल का नियम, बहुत इंपॉर्टेंट है। और बिल्कुल एक इस आ, मतलब कि ये अपवर्तनांक का टेबल हम देखेंगे आगे, पर बिल्कुल उससे पहले हम लोग देख लेते हैं कि यहाँ पर कांच की आयताकार स्लैब ली गई है, तो जाहिर सी बात है यहाँ पर दो चीजें हो रही हैं। यहाँ पर जो है देख पा रहे हो आप लोग कि प्रकाश की किरण आपतित हो रही है कांच के आयताकार स्लैब में, और यहाँ पर ये आपतित किरण है, तो बिल्कुल ये आपतित किरण जो है अगर हम यहाँ पर इस अभी आपतन बिंदु के सापेक्ष अभिलंब बनाएं तो ये हमारा क्या आपतन कोण हो जाएगा, और यहाँ पर क्या हो रहा है बिल्कुल अभिलंब की तरफ क्या हो रही है, झुक रही है, तो यहाँ पर ये क्या हो जाएगा, परावर्तन कोण हो जाएगा। और यहाँ पर ये वापस से क्या हो रही है, ग्लास से बाहर निकल रही है, क्या हो रही है, वापस से ग्लास से बाहर निकल रही है, तो सघन से विरल में जा रही है। तो दो घटनाएं यहाँ पर घट रही है, पहले विरल से सघन में जा रहा है, फिर सघन से विरल में जा रहा है तो इसका पूरा डेरिवेशन हम लोगों को आ, मतलब बिल्कुल इसका देखना है। इसका डेरिवेशन तो नहीं, डेरिवेशन आप लोग पढ़ोगे कक्षा बारहवीं में, पर यहाँ पर इसको पूरा अच्छे से समझ लेना है। तो जो अभी तक पढ़ा है वही है, कुछ भी नहीं है। दो हिस्से थे, उसके एक हिस्से हम लोगों ने मतलब एक मिला करके पूरा पढ़ रहे हैं, सघन से विरल, विरल से सघन, दोनों चीजें हम ऑलरेडी पढ़ लिए हैं। उसको ही यहाँ पर स्नेल के नियम के अनुसार अपवर्तन, स्नेल के अपवर्तन के नियम के अनुसार समझना है। ये चित्र है आपके पास, यहाँ पर आपतित हो रही है किरण, ठीक है, वायु से विरल माध्यम से यहाँ पर कहां पर आ रही है, विरल से सघन माध्यम पे आ रही है, हमारी कांच की आयताकार स्लैब में आ रही है। बिल्कुल यहाँ पर जब सघन माध्यम पे आ रही है तो स्पीड कम हो रही है, अभिलंब की तरफ जो है अपवर्तित किरण झुक रही है और ये क्या बन रहा है, अपवर्तन कोण बन रहा है, है ना। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि कांच वायु के सापेक्ष अधिक सघन होता है, पता है हमको, इसलिए जब भी प्रकाश की किरणें वायु से कांच में प्रवेश करती है तो प्रकाश की चाल कांच में वायु के सापेक्ष क्या हो जाती है, कम हो जाती है, अल्प हो जाती है, ठीक है। इसलिए प्रकाश की किरणें अभिलंब की तरफ क्या होती है, झुक जाती है। समझ चुके हैं इसको ऑलरेडी हम, तो बिल्कुल यही चीज आपको कांच की आयताकार स्लैब में अपवर्तन से रिलेटेड सवाल जब आएगा तो वहां पे आपको बिल्कुल डायग्राम बनाना है और सारी चीजें जो मैंने आपको बताई है एक्सप्लेन करना है। आगे वही एक्सप्लेन करोगे कि लेकिन वही प्रकाश की किरण कांच में जब गमन करती है और कांच के दूसरे सिरे पर क्या हो रही है, बिल्कुल कांच के यहां पर देख सकते हो, कांच के दूसरे सिरे पर क्या हो रही है, वापस से वायु में जा रही है, मतलब कि विरल माध्यम से निकल रही है। तब क्या होगा कि कांच से बाहर वायु की ओर जब गमन करती है तो अभिलंब से क्या हो जाती है, दूर हट जाती है। तो बिल्कुल यहां पर क्या हो रहा है, अभिलंब से दूर हट रही है और अपेक्षाकृत विरल माध्यम में क्या करती है, मतलब कि बिल्कुल स्पीड से गति करेगी। जाहिर सी बात है स्पीड से गति करेगी तो हर बार दो माध्यम है, तो कांच के आयताकार स्लैब के लिए भी अपवर्तन हम लोगों ने देख लिया और जो अपवर्तनांक हम लोगों ने देखा है तो बिल्कुल माध्यम की बात हो रही है, कोई भी दो माध्यम पर यहाँ पर होगा, हर माध्यम के लिए अपवर्तनांक का मान जो है वो नियत होगा। ये सारे म्यू के मान यहाँ पर आप लोगों को दिए गए हैं, सारे म्यू के मान आप लोग टेबल से देख सकते हो। वैसे आप लोगों को जब भी सवाल आएगा या परीक्षा में कुछ भी पूछेगा तो वहां पर अपवर्तनांक का मान आप लोगों को दिया रहेगा। ज्यादातर कांच की बात होती है, ज्यादातर हीरे या फिर किसकी बात होती है, हीरे या फिर कांच की बात होती है, क्राउन कांच, ठीक है, तो या फिर जल की बात होगी, ठीक है। तो ये तीन जो है बहुत ज्यादा कॉमन इस्तेमाल किए जाने वाले चीज है। इसके अलावा हम आगे जब बात करेंगे तो अभी हम प्रकाश का अपवर्तन पढ़ रहे थे, तो प्रकाश का अपवर्तन कहां पर होता है, तो ये होता है गोलीय लेंस पर। तो बिल्कुल आपकी आंखों में भी गोलीय लेंस लगा हुआ है और उसी के आधार पर कैमरे का लेंस और बिल्कुल ये जो मेरा मोबाइल है, सभी का मोबाइल, मेरा ही नहीं आपका मोबाइल, मेरा मोबाइल, हम सबका मोबाइल, इस मोबाइल का जो कैमरा है आप लोग देख सकते हो। और इसके अलावा ये जो है कैमरे का लेंस है बिल्कुल, जिसकी वजह से मैं आप लोगों को दिखाई दे रही हूं, आप लोगों के सामने फोन की स्क्रीन पर, मोबाइल की स्क्रीन पर दिखाई दे रही हूँ, तो कैमरे से यहाँ पर रिकॉर्डिंग हो रही है, बिल्कुल इस वजह से ही मैं दिखाई दे रही हूँ। तो वहां पर भी क्या होता है, लेंस लगा होता है फोटोग्राफी में, आप लोगों ने देखा होगा लेंस को बिल्कुल जो है सेट किया जाता है, फोकस उसका मेंटेन किया जाता है, बार बार फोकस पॉइंट बदला जाता है।
आंखों का जो लेंस होता है, मानव नेत्र का जो टॉपिक आप लोगों ने पढ़ा होगा, तो हमारा मानव नेत्र प्राकृतिक लेंस है, प्राकृतिक उत्तल लेंस है, जो क्या करता है, बिल्कुल जो है अपने आप जो है कंट्रोल करता है, मेंटेन कर लेता है। तो बिल्कुल यही लेंसेज के बारे में हम लोगों को पढ़ना है, क्या होता है ये लेंस, ठीक है। तो बिल्कुल टॉर्च के सिरे पर कांच से बना एक पदार्थ आप लोगों ने देखा ही होगा, वो क्या होता है, लेंस होता है। बिल्कुल टॉर्च के सिरे पर ये जो पदार्थ होता है वो क्या होता है, लेंस होता है। आप लोगों ने देखा होगा मोटा सा कांच वहां पर लगा होता है। मानव नेत्र की दृष्टि दोष भी बिल्कुल लेंस, मतलब मैंने जो चश्मा लगा रखा है ये भी लेंस ही है, और ये जो है ये वाला लेंस है, क्योंकि मेरे को दूर का नहीं दिखता है, दूर का नहीं दिखता है। और वहां पर ये जो है अवतल लेंस होता है, जैसे कि हम लोगों ने अवतल दर्पण पढ़ा, पेट अंदर पतलू, पेट अंदर अवतल, यहां पर अवतल लेंस है, वो अवतल दर्पण था, ये अवतल लेंस है, और इसका बीच का सिरा जो होता है अंदर की ओर घुसा हुआ होता है, और यहाँ पर ये जो होता है वो क्या होता है, उभरा हुआ रहता है। ये क्या कहलाता है, उत्तल लेंस। ये उत्तल लेंस है और ये क्या है, अवतल लेंस है। तो ये बिल्कुल बहुत ही मोटे होते हैं, अवतल, ठीक है। ये मोटे क्यों होते हैं, क्योंकि ये बिल्कुल जो है आ, मतलब इसके दो सिरे हैं, दो सिरे हैं, दो तरफ से ये उभरा हुआ है, ये दो तरफ से अंदर घुसा हुआ है। दर्पण में एक ही सिरा था, यहाँ पर क्या है, दो सिरे हैं। तो जो लेंस है वो दो पृष्ठों का घिरा हुआ होता है, किसी पारदर्शी माध्यम से बना होता है, प्लास्टिक का, कांच का, किसी भी पारदर्शी माध्यम का बना होता है। और इसका जो दोनों सिरा है अल्प गोलीय होता है, मतलब कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पर भी गोलीय सिरा है और यहाँ पर भी गोलीय सिरा, अंदर की तरफ है गोला, ये उभरा हुआ गोला है। तो इस तरह से हम लोगों ने लेंस के दो प्रकार देखे, उत्तल लेंस और अवतल लेंस, और इसी का पूरा डिटेल हम लोगों को पढ़ना है। बहुत ही आसान है, आप लोगों ने उत्तल दर्पण और अवतल दर्पण जैसे पढ़ा, वैसे ही आप लोगों को यहाँ पर उत्तल लेंस और अवतल लेंस आप लोगों को पढ़ना है। तो उत्तल लेंस में क्या हो रहा है कि उत्तल लेंस में जो गोलीय भाग है उभरा हुआ है, वो तो हमको डायग्राम में ही दिख रहा है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और किनारे जो है क्या है, बिल्कुल किनारे जो है मध्य की अपेक्षा कम मोटे हैं, ठीक है, किनारे जो है पतले हैं, बीच का हिस्सा मोटा है। बिल्कुल उत्तल लेंस प्रकाश की किरणों को क्या करता है, अभिसरित कर देता है, इसलिए जो है इसको हम अभिसारी लेंस बोलते हैं। अब ये अभिसरित क्या होता है ये मैं आपको बिल्कुल प्रैक्टिकल करके दिखाऊंगी, तो चिंता की कोई भी बात नहीं है, वीडियो के माध्यम से आप लोगों को मैं दिखाऊंगी। अवतल लेंस की बात करते हैं तो उत्तल लेंस के विपरीत होता है। कैसा होता है, ऊपर लेंस के विपरीत, मध्य का भाग क्या होता है, गहरा होता है, पेट इसका अंदर घुसा हुआ है, ठीक है। ये सेठ जी नहीं है, ये बेचारा काम कर रहा होता है, इतना काम करता है कि पेट अंदर घुस जाता है, ठीक है। बीच का हिस्सा आ, क्या बोलते हैं, अर्थात बीच का भाग किनारों की अपेक्षा पतला होता है और इसके किनारे चौड़े होते हैं, किनारे चौड़े होते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं, अपसारी। तो ये अभिसारी और अपसारी को बिल्कुल आप लोगों को ध्यान में रखना है। उत्तल मोटू अभिसारी, ठीक है, और अवतल पतलू अपसारी, तो बिल्कुल ध्यान रखना है। और बिल्कुल ये अवतल और उत्तल लेंस जो बनते हैं इसके दो सिरे होते हैं, तो इसके दो सिरे जो है यहाँ पर दो गोले के हिस्से हैं।
दर्पण पढ़ रहे थे तो एक गोले का हिस्सा था, एक कांच के खोखले गोले का हिस्सा, ये कांच के दो खोखले गोले का, खोखले गोले तो नहीं, यहाँ पर ये वाला हिस्सा भरा हुआ है, ये वाला हिस्सा मोटा सा है, बिल्कुल मेरे चश्मे जो है यहाँ पर ये है जो है अवतल लेंस है, ये तो शेप से ही दिखाई देते हैं। आप अपने दोस्त का कोई चश्मा लगा रहा होगा या आप खुद चश्मा लगा रहे होगे तो देखना अंदर का जो बीच का हिस्सा है वो इस तरीके से अंदर घुसा हुआ है। अवतल लेंस हम अपने कांच आंखों में पहनते हैं, जिनको दूर का दिखाई नहीं देता, जिनको पास का दिखाई नहीं देता वो उत्तल लेंस पर पहनते, तो बिल्कुल आप जो है छू कर पहचान सकते हो, छू कर आसानी से पहचान सकते हो। और उत्तल लेंस और अवतल लेंस के लिए यहाँ पर अगर रेखा चित्र देखोगे, जैसे हम लोगों ने दर्पण में प्रिंसिपल फोकस के बारे में पढ़ा था, वैसे ही यहाँ पर आप लोगों को प्रिंसिपल फोकस के बारे में देखना है। तो जब यहाँ पर मुख्य अक्ष, देखो वही सारी चीजें होंगी, मुख्य अक्ष, फोकस बिंदु, फोकस दूरी, वक्रता केंद्र पर हर चीज दो होंगे यहाँ पर, क्योंकि यहाँ पर हर चीज दो क्यों होंगे, क्योंकि ये दो गोले का हिस्सा है। तो जैसे ये जो हो गया आपका मुख्य अक्ष हो गया, ठीक है, ये जो हो गया बीच का आपका ध्रुव हो गया, ये जो हो गया क्या हो गया, ये त्रिज्या है, मतलब कि ये आपका वक्रता, वक्रता त्रिज्या हो गई, दो त्रिज्या है, एक R1 और एक R2, same इसके लिए भी है, दो त्रिज्या है R1 और R2, और वक्रता केंद्र है, और इन वक्रता केंद्र और ध्रुव के बीच में जो एक बिंदु होगा वो क्या होगा, फोकस बिंदु होगा, ठीक है। तो बिल्कुल वैसे ही यहाँ पर जो होगा, यहाँ पर जो है समानांतर जो किरणें आपतित हो रही है, ठीक है, वो क्या हो रही है, बिल्कुल जो है यहाँ पर, यहाँ पर क्या हो रहा है, अपवर्तन हो रहा है। अपवर्तन हो रहा है मतलब कि यहाँ पर जो है विरल माध्यम से सघन माध्यम में प्रवेश किया, सघन माध्यम से फिर से क्या किया, ये विरल माध्यम में मतलब कि कांच को पार करते हुए वायु में प्रवेश किया। तो जैसे हम लोगों ने कांच के आयताकार स्लैब के लिए देखा था, वैसे ही हम यहाँ पर उत्तल और अवतल लेंस के लिए देख रहे हैं। तो अपवर्तन हो रहा है, यहाँ पर क्या हो रहा है, प्रकाश का अपवर्तन, ठीक है, प्रकाश का अपवर्तन की वजह से ये क्या कर रहा है, अपना जो है रास्ता बदल रहा है। रास्ता बदलने के कारण ये क्या करता है, यहां पर फोकस बिंदु पर आकर के सारी किरणें जो है मिल रही है उत्तल लेंस के लिए। जब हम अवतल लेंस की बात करते हैं तो अवतल लेंस में भी यहाँ पर क्या हो रही है, प्रकाश की किरणें जो है मुख्य अक्ष के समानांतर आपतित हो रही है, और यहाँ पर भी क्या हो रहा है, अपवर्तन हो रहा है, जिसकी वजह से ये क्या कर रही है, अपना रास्ता इस तरह से बदल दे रही है। जब सघन से विरल पे जा रही है तो अपना रास्ता बदल रही है और फैल रही है। यहाँ पर क्या हो रही थी, एक जगह इकट्ठी हो रही थी, यहाँ पर क्या हो रही है, फैल रही है। तो जब ये फैल रही है तो हम क्या करेंगे, इसको पीछे की ओर जब हम क्या करेंगे, आगे की आगे पीछे की ओर जब हम इसको बढ़ाएंगे तो ये एक बिंदु पर मिलती हुई प्रतीत होंगी, जो बिंदु क्या कहलाएगा, फोकस बिंदु कहलाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल जो मैंने समझाया है, इस यही थ्योरी यहाँ पे लिखी हुई है कि किसी लेंस पर यदि प्रकाश किरणें समानांतर आपतित होती हैं तो मुख्य फोकस से होकर गुजरेंगी या गुजरती हुई प्रतीत होंगी। तो उसमें गुजरती हुई प्रतीत हो रही है, इसमें जो है वास्तविकता में गुजर रही है।
उत्तल लेंस के लिए देखा जा सकता है कि प्रकाश की किरणें मुख्य अक्ष को प्रतिच्छेद करती हुई गुजरती है। बिल्कुल मुख्य अक्ष को प्रतिच्छेद करती हुई क्या हो रही है, गुजर रही है। उत्तल लेंस का फोकस बिंदु यही होगा जहां से बिंदु गुजरे, जहां से किरणें गुजरेंगी। और अवतल लेंस की स्थिति में प्रकाश की किरणें आपस में एक दूसरे को कभी प्रतिच्छेद नहीं करती है, क्योंकि ये क्या हो रही है, यहाँ पर ये फैल रही हैं, ठीक है। ये जो फैल रही हैं ये केवल क्या होंगी, प्रतिच्छेद करती हुई प्रतीत होंगी। अगर किरणों को पीछे की ओर बढ़ाया जाए तो प्रतिच्छेद करती हुई प्रतीत होंगी। फोकस बिंदु पर पीछे की तरफ क्या होगी, यहाँ पर प्रतिच्छेद करती हुई प्रतीत होंगी। समझ आ रही है बात, क्योंकि यहाँ पर क्या हो रहा है, फैल रहा है, यहाँ पर एक जगह इकट्ठा हो रहा है, इसको कन्वर्जेंट, इसको डाइवर्जेंट, अंग्रेजी में बोलते हैं इसको कन्वर्जेंट, इसको डाइवर्जेंट, ठीक है। अब हमको बात करना है उत्तल लेंस के किरण आरेख के बारे में। तो बिल्कुल उत्तल लेंस और अवतल दोनों के लिए हम किरण आरेख तो देखेंगे, पर हम उसके नियम देख लेते हैं। जैसे इसके पहले भी हम लोगों ने उत्तल और अवतल दर्पण के चार नियम पढ़े थे, वैसे ही यहाँ पर भी उत्तल और अवतल के लिए जो है तीन नियम है, ठीक है। तो तीन नियम में पहला नियम क्या बोलता है कि अगर किरण मुख्य अक्ष के समानांतर यहाँ पर आती है, ठीक है, तो यहाँ पर जो है ये वाले फोकस बिंदु, जैसे कि ये वाला पहला गोला था तो ये पहला फोकस बिंदु, और ये वाला गोला दूसरा गोला था तो ये दूसरा फोकस बिंदु। तो क्या हो रहा है, यहाँ से किरण आपतित हो रही है तो यहाँ पर जो है फोकस बिंदु से होकर के जाएंगी, ठीक है, फोकस बिंदु से होकर के जाएगी। तो मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही थी तो उसके पहले भी दर्पण में फोकस बिंदु से ही जा रही थी, पर वहां पर एक ही फोकस बिंदु था, यहां पर दो फोकस बिंदु है, यहां पर पार कर रही है क्योंकि ये पारदर्शी तत्व है, यहाँ पे परावर्तन नहीं, यहाँ पे अपवर्तन हो रहा है, एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जा रहा है, ठीक है। दूसरा नियम क्या कहता है कि अगर यहाँ पर क्या होता है, अगर यहाँ पर प्रकाश की किरण है, क्या होता है, अगर फोकस बिंदु से आती है तो क्या होती है, अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समानांतर जाएंगी, ठीक है, क्या होंगी, मुख्य अक्ष के समानांतर जाएंगी। अगर सेम इसका उल्टा होगा तब भी यही होगा कि यहां पर से अगर आएंगी, क्या होगा, अगर मान लो कि यहां पर से आएगी तो यहां पर से जाएगी, ठीक है। ठीक उसी प्रकार यहां होगा कि यहां पर से आएगी तो यहां पर से जाएगी। डायग्राम देख के आपको पूरा क्लियर हो पा रहा होगा। सेम यही थ्योरी जो है यहां पर लिखी हुई है, तो आप लोग चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। अगर यहां पर मुख्य अक्ष के इस बिंदु पर, ये जो है हमारा जो है बीच का बिंदु है, ठीक है, तो यहां से अगर आएगा तो यहीं से जाएगा। जैसे वक्रता केंद्र से आ रहा था तो वक्रता केंद्र से ही जा रहा था, ठीक उसी प्रकार सेम ऐसे ही अवतल लेंस में भी होगा, ठीक है, पर अवतल लेंस में हम लोगों को पीछे की तरफ बढ़ाना पड़ेगा, ठीक है। जैसे मुख्य अक्ष के समानांतर आ रही है तो क्या हो रही है, ये जो है इधर इस तरीके से जा रही है और बिल्कुल फोकस से जाती हुई क्या हो रही है, प्रतीत हो रही है। और बिल्कुल यहाँ पर प्रतीत होगा, वहां पे एक्चुअल में होगा, वास्तविकता में होगा, यहाँ पर आभासी होगा, है कि नहीं। तो बिल्कुल सारे ही नियम सेम है, आप लोग देख सकते हो। मुख्य अक्ष के समानांतर आ रहा है तो अपवर्तन के पश्चात क्या हो रहा है, यहाँ पर फोकस से जाता हुआ प्रतीत हो रहा है। अपवर्तन के पश्चात फोकस से जाता हुआ प्रतीत हो रहा है। ये दूसरा फोकस, बिल्कुल तीसरा वाला भी वैसा ही है कि बिल्कुल ओ बिंदु के ओ बिंदु से होकर के मुख्य अक्ष से अगर गुजर रहा है तो मुख्य अक्ष से ही क्या हो रहा है, वापस, मतलब वो मुख्य अक्ष से ही आगे जा रहा है। तो बिल्कुल यहाँ से आ रहा है, अपवर्तन के पश्चात सीधा सीधा यहाँ से जा रहा है। अगर दोनों को कंपैरिजन करके हम लोग यहाँ पर देखें तो कंपैरिजन में और भी आसान हो जाएगा। देख सकते हो आप लोग यहाँ पर हम लोगों ने यही चीज अभी पढ़ा, ठीक है, सेम चीज पढ़ा, दोनों के लिए देख सकते हो, दोनों के लिए यहाँ पर तुलना कर सकते हो। बिल्कुल इसी वजह से मैं ये डायग्राम आप लोगों के लिए लेकर के आई हूँ। चाहो तो जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, दोनों को कंपेयर करके देख सकते हो किरण आरेख कैसे बनेगा। किरण आरेख बनाने के लिए जो नियम है, बस इन्हीं नियमों का पालन करते हुए हमें जो है लेंसों के द्वारा प्रतिबिंब हम लोगों को देखना है। तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पर अवतल लेंस के लिए प्रतिबिंब देखेंगे, जैसे अवतल दर्पण के लिए हम लोगों ने देखा था वैसे ही, पर यहाँ पर क्या अंतर होगा कि यहाँ पर अवतल लेंस के हमको दो केसेस मिलेंगे, जबकि हमको उत्तल लेंस के छह केसेस मिलेंगे। वहाँ पर क्या हुआ था, अवतल दर्पण के लिए छह केसेस मिला था, उत्तल के लिए दो, ठीक है। तो ध्यान रखना है अवतल का केवल दो ही केस होगा, जिसमें से पहला केस यहाँ पर आप लोगों का है कि मान लो आप लोगों यहाँ पर कौन खड़ा है, शिवा। भाई वापस से शिवा हमारा यहाँ पर आ गया है, शिवा खड़ा है यहाँ पर हमारा। ये जो है मान लो कि ये वाले गोले का वक्रता केंद्र है, ठीक है, वक्रता केंद्र है, वक्रता त्रिज्या दो दूरी है वो क्या होगी, फोकस की दो गुना होगी, ठीक है। तो यहाँ पर इसको F2 और इसको माना है R2, है ना, तो उधर R1 R2 किधर भी मान सकते हो, R1 R2 कोई भी गोला एक R1 ले लो R2 ले लो, ठीक है। तो बिल्कुल हम लोगों ने इसको क्या किया है, वक्रता त्रिज्या के पहले, मतलब वक्रता केंद्र के पहले इसको जो है हम लोगों ने खड़ा करके रखा है। तो आप लोग देख सकते हो कि अवतल लेंस की सहायता से जब यहाँ पर प्रकाश की किरण आपतित हो रही है तो अपवर्तन के पश्चात एक किरण तो कहाँ जाएगी, अपवर्तन के पश्चात एक किरण जो है इधर जा रही है और एक किरण यहाँ पर जो है ओ बिंदु के सापेक्ष आपतित हो रही है, तो बिल्कुल वो क्या होगी, सीधी चले जाएगी। और इस किरण को हम लोग क्या करेंगे, पीछे की ओर जब मिलाएँगे तो इधर पीछे की ओर जब मिलाएँगे तो ये एक दूसरे को कहाँ पर क्रॉस कर रही है, यहाँ पर। तो प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, बिल्कुल यहाँ पर प्रतिबिंब सीधा बन रहा है। और ये सीधा प्रतिबिंब कैसा बन रहा है, आभासी प्रतिबिंब बन रहा है, आभासी बन रहा है और कैसा बन रहा है, वस्तु से छोटा बन रहा है, वस्तु से छोटा बन रहा है, ठीक है, वस्तु से छोटा बन रहा है। और बिल्कुल ये ओ बिंदु और इस फोकस बिंदु के बीच में बन रहा है। तो ये तो अवतल लेंस का पहला हो गया। ये जो अवतल लेंस का पहला ये वाला हम लोगों ने देखा, अभी क्या देखा हम लोगों ने, ये वाला देखा, ठीक है। ये वाला हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि फोकस बिंदु पर क्या होता है, मिलता हुआ प्रतीत होता है। तो सिर्फ यही दो केस है, ये केस हम लोगों ने पहले ही देख लिया था अवतल लेंस के लिए, जब हम लोगों ने किसके बारे में पढ़ा था, यहाँ पर ये देखो, ये ये यहाँ पे हम लोगों ने देख लिया था, ये पहला केस ऑलरेडी देख लिया है। वैसे ही छह केस में से एक केस ये है, तो ये उत्तल लेंस का एक केस, ठीक है, दोनों एक एक केस हम लोगों ने देख लिया है। और बिल्कुल एक केस देखने के बाद हम दूसरा केस देख रहे हैं और दोनों की समरी एक बार फिर से देख रहे हैं।
और इसका टेबल अगर हम देखेंगे तो जब वस्तु यहाँ पर कैसी है, अनंत पर है, ठीक है, जब वस्तु यहाँ पर अनंत पर है तो कहाँ पर प्रतिबिंब बन रहा है, यहाँ पर इस फोकस पर प्रतिबिंब बन रहा है। तो मान लो कि हमने इसको F1 माना, ठीक है, किसी को भी F1 या F2 मान सकते हो, ठीक है। कैसा बन रहा है, अत्यधिक छोटा बिंदु आकार का बन रहा है, ठीक है। और कैसा बन रहा है, आभासी और सीधा बन रहा है। कैसा बन रहा है, आभासी बन रहा है और सीधा बन रहा है, ठीक है, क्योंकि हम लोगों को मिलता हुआ प्रतीत हो रहा है, प्रतीत होता है तो आभासी बनता है और सीधा बनता है। ठीक, इसके अगले वाले केस में क्या है, अनंत और लेंस के प्रकाशिक केंद्र के बीच में अगर रखा जाए, ठीक है, ये अनंत है, अनंत और लेंस के ये जो है हमारा क्या कहलाता है, प्रकाशिक केंद्र कहलाता है। क्या कहलाता है, प्रकाशिक केंद्र, मतलब कि क्या हो गया, लेंस का केंद्र, ठीक है। तो जब यहाँ पर वस्तु रखी हुई है तो क्या बनता है, बिल्कुल जो है छोटा प्रतिबिंब बन रहा है, छोटा बन, प्रतिबिंब बन रहा है, आभासी और सीधा। अवतल लेंस के केस में दोनों ही प्रतिबिंब हम लोगों को कैसे मिल रहे हैं, आभासी और सीधा मिल रहा है, और दोनों ही प्रतिबिंब छोटा मिल रहा है। कैसा मिल रहा है, दोनों ही प्रतिबिंब छोटा मिल रहा है। तो इसका इस्तेमाल कहां पर किया जाता होगा, बड़े आकार की चीजों को छोटा करके देखने के लिए। बिल्कुल जैसे कि घरों पर मैंने ये एग्जाम्पल आप लोगों को दिया था, घर के दरवाजे पर भी क्या लगा होता है, इस तरह से लेंस लगा होता है, बिल्कुल कौन आया है, कौन खटखटा रहा है, बिल्कुल देखने के लिए। उसी तरीके से हम जो है कैमरे का लेंस देखते हैं तो कैमरे में भी बिल्कुल इसी तरह से लेंस लगा हुआ होता है। और ये जो है इसकी इमेज दिखाई दे रही है कि अगर अंदर से कोई देखेगा कि बाहर कौन खड़ा है तो बिल्कुल इस प्रकार से दिखाई देता है। ये कैमरे का लेंस है, ये हमारा प्रोजेक्टर है, तो प्रोजेक्टर में भी बिल्कुल इसी तरीके का लगा होता है, ठीक है। प्रोजेक्टर में भी आ, जो है हम इसको क्या कर सकते हैं, बिल्कुल प्रोजेक्टर में हम लोग जो है इस तरह के लेंस का इस्तेमाल करते हैं। जो कौन सा लेंस होता है, अवतल लेंस होता है। और जिसको दूर का चीज नहीं दिखता, मतलब कि जिसको निकट दृष्टि दोष होता है, वो भी अवतल लेंस का ही इस्तेमाल करता है, जैसे कि मैंने किया है। मानव नेत्र पढ़ोगे तो वहां पर अवतल और उत्तल का आप लोगों को जो है उपयोग दिखने के लिए मिलेगा, तो बिल्कुल वहां पर भी ध्यान देना, ठीक है। अब हम उत्तल लेंस के किरण आरेख पर आते हैं। तो उत्तल लेंस के किरण आरेख पे पहला केस हम यहाँ पर ले रहे हैं कि देखो, जैसे कि हम लोगों ने इसके पहले भी वैसा ही किया था, बिल्कुल यहाँ पर ध्रुव से हम लोगों ने शुरू किया था, यहाँ पे हम किससे शुरू कर रहे हैं, इस प्रकाशिक केंद्र से शुरू कर रहे हैं। कहां से शुरू कर रहे हैं, इस प्रकाशिक केंद्र से शुरू कर रहे हैं। तो प्रकाशिक केंद्र और यहाँ पर फोकस के बीच में अगर हम क्या रखते हैं, यहाँ पर शिवा को हमने क्या करा दिया, शिवा को हमने यहाँ पर खड़े करा दिया, तो बिल्कुल इसका जो है किरण आरेख बन रहा है। किरण आरेख के लिए हम लोगों ने एक जो है मुख्य अक्ष के समानांतर किरण लिया, दूसरा हम लोगों ने क्या लिया, प्रकाशिक केंद्र से होकर के जा रहा है, प्रकाशिक केंद्र से होकर के जा रहा है। तो अपवर्तन के पश्चात जो है आ, ये जो है जो समानांतर आ रहा है मुख्य अक्ष के, तो जो हम लोगों ने अपवर्तन का नियम पढ़ा था अवतल और उत्तल के लिए, तो वो फोकस से जाएगा और यहाँ पर प्रकाशिक केंद्र से जो जा रहा है वो उसी लाइन में आगे बढ़ेगा। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ये फैल रहा है, ठीक है, कहीं पर मिल नहीं रहा है, तो ये क्या होगा, मिलता हुआ प्रतीत होगा।
क्या होगा, मिलता हुआ प्रतीत होगा। तो जब पीछे की ओर इस आरेख को हम बढ़ाएंगे तो हम लोगों को यहाँ पर शिवा का जो प्रतिबिंब है मिलता हुआ प्रतीत हो रहा है, बड़ा सा शिवा हमको दिखाई दे रहा है, बड़ा सा शिवा, ठीक है। तो बिल्कुल जिन लोगों को पास की चीजें जो है दिखाई नहीं देती है, बिल्कुल आप लोग देख रहे हो लेंस के एकदम पास में रखा हुआ है ये, पास की चीजें दिखाई नहीं देती है ना, जो जिनको एक उम्र के बाद जो है आंखों की रोशनी का इशू होता है तो उनको पास का दिखाई नहीं देता, तो उनके चश्मे में ना उत्तल लेंस लगा होता है। क्या लगा होता है उनके चश्मे में? उत्तल लेंस लगा होता है। या तो फिर इस तरह से मतलब किसी छोटी-छोटी चीजों को, माइक्रो चीज को जो है बिल्कुल बड़ा करके देखने के लिए हम इस तरह से एक जो है ग्लास का इस्तेमाल करते हैं जो उत्तल लेंस का बना होता है, ठीक है। तो ये तो हो गया हमारा पहला केस। दूसरा केस हम देख लेते हैं। यहाँ पर ये सेकेंड केस कहाँ पर रखा हुआ है, शिवा जो है फोकस बिंदु पर रखा हुआ है। ये हमारा क्या है, उत्तल लेंस का सेकंड केस है। किसका? उत्तल लेंस का सेकंड केस, जहां पर जो है आपका वस्तु कहां पर रखा हुआ है, प्रकाशिक केंद्र से फोकस दूरी पर यहां पर रखा, फोकस बिंदु पर यहां पर रखा हुआ है। किसी एक तरफ फोकस बिंदु पर जब हम इसको रख लेते हैं तो होता क्या है, बिल्कुल अक्ष के समानांतर फोकस से जाएगी, है ना, और बिल्कुल यहाँ पर प्रकाशिक केंद्र से जाएगी, तो दोनों ही क्या जा रही है, देख रहे हो, एकदम एक दूसरे के समानांतर जाएंगी। समानांतर जा रही है तो कहां पर जाकर के मिलेगी, समानांतर जाएगी और अनंत पर, बिल्कुल कहीं पर भी नहीं मिलेगी, समानांतर इसी तरह से आगे जाएगी। तो बिल्कुल आप लोगों ने देखा होगा टॉर्च का, तो बिल्कुल वहां पर देखो, जब हम लोगों ने दर्पण पढ़ा था तो वहां पे दर्पण और एक लेंस दोनों ही लगा होता है, तो बिल्कुल इस तरह से लेंस लगा होता है और जो है समानांतर जाता है और सीधी जो है प्रकाश की किरणें जो है निकल आती है। और बिल्कुल तीसरा केस हम लोग यहाँ पर देख सकते हैं, ये बहुत ही आसान है। और देखो सबसे पहले हम लोगों ने यहाँ रखा पहले केस में, फिर दूसरे केस में हम लोगों ने यहाँ रखा फोकस पर, तीसरे केस में हम लोगों ने शिवा को कहां पर खड़े कर दिया, शिवा को हम लोगों ने तीसरे केस में यहाँ पर, तीसरे केस में जो है दो मतलब कि फोकस और ये बिल, बिल्कुल आप लोगों का वक्रता केंद्र या फिर वक्रता त्रिज्या, ये वक्रता त्रिज्या है आपकी जो क्या है फोकस का डबल है। तो हम लोगों ने यहाँ पर वक्रता केंद्र पर रख दिया है। दो गोले का हिस्सा, दो दो गोले के हिस्से हैं ये, है ना, दो सतहें हैं इसमें, तो इस सतह के वक्रता केंद्र पर हम लोगों ने रख दिया, ठीक है। तो जब इस तरह से रखा तो हुआ क्या, प्रतिबिंब बना। बिल्कुल यहाँ पर जो नियम मैंने आप लोगों को बताए हैं, मुख्य अक्ष के समानांतर आती है, फोकस से होकर के जाती है, प्रकाशिक केंद्र से आती है तो प्रकाशिक केंद्र से ही जाती है, और यहाँ पर जो है जा करके वास्तविकता में मिलती है। तो यहाँ पर पे कैसा प्रतिबिंब बन रहा है, वास्तविक उल्टा बड़ा, वस्तु से बड़ा बन रहा है, बिल्कुल ठीक है। जब हम लोगों ने यहाँ पर फोकस और यहाँ पर वक्रता केंद्र के मध्य जब यहाँ पर रखा था, या F1 और 2F1 के मध्य जब रखा था, तो यहाँ पर जो है 2F2 के आगे उल्टा बन रहा है। बियॉन्ड टू एफ टू मतलब टू एफ टू के आगे बन रहा है और काफी ज्यादा बड़ा बन रहा है। और चौथा केस हम लोग देख लेते हैं, बहुत ही आसान है, जैसे कि हम लोगों ने अवतल दर्पण के लिए पढ़ा था, ठीक उसी प्रकार यहाँ पर हम लोग जो है उत्तल लेंस के लिए देख रहे हैं। और जब हम लोग इसको वक्रता केंद्र या फिर टू एफ वन पर जब हम लोग रखेंगे तो इसका प्रतिबिंब बराबर बनेगा, विपरीत बनेगा और कहां पर बनेगा, टू एफ टू पर बनेगा, ठीक है। एक एफ, एक साइड एफ वन, किसी भी साइड को ले सकते हो, कोई जरूरी नहीं है, आप इधर को एफ वन इधर को एफ टू, जो भी लोगे, नामांकन जो भी करोगे उसी के अनुसार आपको थ्योरी लिखनी है परीक्षा में। और यहाँ पर देखो अपवर्तन के पश्चात बिल्कुल सभी नियमों का पालन करते हुए जा रही है, जितने साइज का है तो एक जैसा साइज का बनेगा, उल्टा बन रहा है, ठीक है, और वास्तविक बन रहा है, उल्टा बन रहा है, वास्तविक बन रहा है और वस्तु के आकार के बराबर बन रहा है। पांचवा केस हम देख लेते हैं उत्तल लेंस के लिए। तो पांचवा केस में हम लोगों ने क्या किया, देखो पहले हमने यहां रखा, फिर यहां रखा, फिर यहां रखा, फिर यहां रखा। अब ये पांचवा केस है। अब हम लोगों ने क्या किया, टू एफ टू के आगे रख दिया शिवा को। कहां रख दिया, शिवा को हम लोगों ने टू एफ टू के आगे रख दिया। तो जब हम टू एफ टू के आगे रखेंगे शिवा को तो यहां पर कहां पर बनेगा, F two, two F one के आगे रखे हैं तो यहां पर एफ टू और टू एफ टू के बीच में, मतलब कि यहां पर ये, ये वाली दूरी के जब आगे हम लोगों ने रखा तो कहां पर बना, ये इन दोनों के बीच में बना, ठीक है, इन दोनों के बीच में बना, वस्तु से छोटा, उल्टा और वास्तविक, वस्तु से छोटा, उल्टा और वास्तविक। तो ध्यान रखो जब हम अवतल की बात कर रहे थे ना तो दोनों बार हम लोगों को आभासी और सीधा मिला था, है ना। और यहाँ पर उत्तल में क्या हो रहा है, यहाँ पर उत्तल में हम लोगों को आभासी और उल्टा मिल रहा है, ठीक है। हर बार क्या मिल रहा है हम लोगों को, सॉरी वास्तविक और उल्टा मिल रहा है। हर बार हम लोगों को क्या मिल रहा है, वास्तविक और उल्टा मिल रहा है। हाँ, कभी छोटा कभी बड़ा है, पर हर बार क्या है, वास्तविक और उल्टा है, ठीक है। तो बिल्कुल हमने पांच केसेस देखे, छठवां केस एक केस ये है, यहीं से शुरू करते हैं। तो ये केस सबसे पहले हम लोगों ने देख लिया था, ऑलरेडी हम लोगों ने देख लिया है। फिर उसके बाद हमने ये केस देखा, ये, ये सारे केसेस हम लोगों ने देख लिए हैं। एक बार समराइज आप कर सकते हो, स्क्रीनशॉट ले लो, इसकी प्रैक्टिस करो। किरण आरेख बनाने की आप लोगों को क्या करनी है, बार बार आपको प्रैक्टिस करनी है। तो ये चीज आप लोगों को बिल्कुल प्रैक्टिस से ही क्लियर होगी। बस अगर आप लोगों को नियम पता है तो वही नियम अगर लागू करोगे तो किरण आरेख आसानी से बन जाएगा। किरण आरेख बनाने के लिए कम से कम दो आप लोगों को प्रकाश की किरण चाहिए बस। उत्तल और अवतल दोनों के लिए ही हम लोगों ने पढ़ लिया। अगर इसका आप टेबल देखोगे, देखो तो सबसे पहले जब अनंत पर थी, ठीक है, ये वाला केस जो जब ये क्या था, अनंत पर था, ठीक है, तो यहां से शुरू हो रहा है, फोकस पर बन रहा है अत्यधिक छोटा और बिंदु आकार का, फोकस पर बन रहा है अत्यधिक छोटा और बिंदु आकार का, बिल्कुल बन रहा है। और कैसा बन रहा है, वास्तविक और उल्टा बन रहा है। कैसा बन रहा है, वास्तविक और उल्टा बन रहा है, ठीक है। और बिल्कुल यही चीजें आप लोगों को जब टू एफ वन से परे है, ठीक है, ये क्या है, टू एफ वन से परे। जब टू एफ वन से परे मतलब ये देखो सेकंड केस, जब टू एफ वन से परे है और दूर रखा हुआ है तो कहां पर बन रहा है, एफ टू और टू एफ टू के बीच पे बन रहा है, छोटा बन रहा है, वास्तविक और उल्टा। देखो यहाँ पर सारे ही केस में वास्तविक और उल्टा मिल रहा है, केवल एक ही केस है जिसमें आभासी और सीधा बन रहा है, जबकि अवतल में हम लोगों को दोनों ही केस में आभासी और सीधा बन रहा था। ठीक है, तो बिल्कुल ये देखो और देख लो, हाँ ये बिल्कुल, ये देखो जब टू एफ पर है तो ये टू एफ पर ही बन रहा है। ठीक है, तो ये हमारा थर्ड वाला देख सकते हो आप, जब टू एफ पर है तो कहां पर बन रहा है, टू एफ पर ही बन रहा है, एक जैसा साइज का बन रहा है, वास्तविक और उल्टा बन रहा है। पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा केस है ना, चौथा केस, और बिल्कुल क्या है दोनों के बीच में आ जाएगा, है ना, एफ और टू एफ के बीच में आ जाएगा तो टू एफ से परे बनेगा। बिल्कुल इसका विपरीत केस है, टू एफ से परे बनेगा, विपरीत केस है, और ये कैसा बनेगा, बड़ा बनेगा और वास्तविक और उल्टा बनेगा। ठीक है, इसके बाद वाला केस, इसके बाद वाले केस में आप देख सकते हो यहां पर जब एफ पर है तो कहां पर बनेगा, यहां पर अनंत पर बनेगा, है ना, जब एफ पर है तो कहां पर बनेगा, अनंत पर। देखो जब अनंत पर था, जब अनंत पर था तो कहां पर बन रहा था, फोकस पर बन रहा था। जब फोकस है तो कहां पर बन रहा है, अनंत पर बन रहा है। तो ये इसका उल्टा हो गया। अब जाहिर सी बात है बचा कौन, बचा ये, तो ये इसका उल्टा हो जाएगा, है ना। तो यहां पर क्या हो रहा है कि जब क्या है, फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में है, ठीक है, जब फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में है तो कहां पर बन रहा है ये, फोकस और प्रकाशिक केंद्र के बीच में है तो ये प्रतिबिंब इन दोनों के बीच बन रहा है, ठीक है, एफ और टू एफ के बीच में, ठीक है, एफ और टू एफ के बीच में बनेगा, बड़ा बनेगा, आभासी और सीधा बनेगा। कैसा बनेगा, आभासी और सीधा बनेगा। जो हम लोगों ने मतलब वो न्यूज़पेपर वाला जो केस देखा था ना, कहाँ गया भाई न्यूज़पेपर वाला केस, मिल जाओ, ये आभासी और सीधा, केवल इसी केस में आभासी और सीधा बन रहा है, वस्तु से बड़ा बन रहा है, बाकी केसेस में सब में अवास्तविक और उल्टा बना था। और बिल्कुल इसके प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस आप देख सकते हो, ये जो हम लोगों ने आभासी और सीधा वाला जो देखा उसका है। और कैमरे का लेंस, आंखों में भी जो है लेंस लगाते हैं, जो हमारा रियल लेंस है प्राकृतिक रूप में जो मिला है वो हमारा उत्तल लेंस ही मिला है। और बिल्कुल इस तरह से दूरदर्शी में जो हम लेंस लगाते हैं दूर की वस्तुओं को बड़ा करके देखने के लिए, तो वहां पर भी क्या होता है, उत्तल लेंस का ही प्रयोग होता है। चिन्ह परिपाटी बिल्कुल उसी तरह से है जैसे आप लोगों ने दर्पण के केस में चिन्ह परिपाटी पढ़ा था उसी तरह से। और इसका लेंस सूत्र, आवर्धन सूत्र, बस यहाँ पर ये जो है ये ही अंतर है आप लोगों को। लेंस सूत्र, आवर्धन सूत्र, देखो इसका डेरिवेशन पढ़ना है आप लोगों को आगे की कक्षाओं में, बस यहाँ पे आपको सूत्र याद रखना है। ये सूत्र में अंतर है, देखो वहां पे धन था, यहाँ पर ऋण है, ठीक है, तो यही बदलाव है लेंस में, तो इस चीज को आप लोगों को याद रखना है। चिन्ह परिपाटी भी बिल्कुल वैसे ही रहेगी, दाएं तरफ धनात्मक, बाएं तरफ ऋणात्मक, ऊपर की तरफ धनात्मक, नीचे की तरफ ऋणात्मक, तो बिल्कुल वैसे ही जैसे कि लेंस दर्पण में मैंने आपको समझाया था।
आवर्धन भी ठीक उसी प्रकार ही होगा, प्रतिबिंब की ऊंचाई बटे वस्तु की ऊंचाई, तो बिल्कुल उसी तरह प्रकार से। और यहाँ पर भी आप लोगों का माइनस we बटे यू जैसे वहां पर होता था। चिन्ह परिपाटी को लेना है, याद रखना है इस बात को, चिन्ह परिपाटी को छोड़ना नहीं है। लेंस की क्षमता मतलब कि पावर ऑफ लेंस, मतलब कितना पावर होता है, तो ये क्या कर सकता है, बड़ा या छोटा कर सकता है आराम से, तभी तो हम क्या करते हैं, कैमरे का इस्तेमाल करते हैं। और लेंस की क्षमता जो पावर होती है, इसको हम एक बटे फोकस दूरी, जो कि किसमें होती है, मीटर में होती है, एक बटे फोकस दूरी। देखो अगर सेंटीमीटर में दिया रहेगा तो मीटर में कन्वर्ट करना, ठीक है। और इसका जो मात्रक होता है वो क्या होता है, डायोप्टर, इसका मात्रक होता है डायोप्टर। बिल्कुल ये याद रखना, पूछा जाता है ये सवाल। लेंस प्रकाश को अपवर्तित करके उसके मार्ग से क्या करता है, कुछ विचलित कर देता है। पता है भाई विचलन होता है, तो प्रकाश को उसके मार्ग में विचलित करना या मोड़ना ही लेंस का काम है। हाँ, लेंस का काम है। उत्तल लेंस की क्षमता अधिक तब होगी जब लेंस के प्रकाश को अधिक मोड़ पाए, तो उसकी क्षमता जो है उसकी किस पर निर्भर करती है, क्षमता मतलब कि लेंस का जो पावर है फोकस दूरी पर निर्भर करता है। तो जब हम फोकस दूरी पर बदल, फोकस दूरी को बदलते हैं, बिल्कुल हमारी आंखें भी क्या करती है, फोकस दूरी को बदलती है, तो उसकी क्षमता बदलती है, ठीक है। दूर की चीजों को देख पाना, पास की चीजों को देख पाना, तो जब हम लोगों को पास की चीजें देखनी होती है तो लेंस बड़ी छोटी दूर की चीजों को और पास की चीजों को देखने के लिए जो हमारा प्राकृतिक लेंस है आंखों का बड़ा छोटा होता है। मानव नेत्र में पढ़ोगे या फिर पढ़ चुके होगे तो ध्यान देना इस बात को। मोटा पतला भी होता है लेंस, यहां पर देख सकते हो मोटा हो रहा है, वहां पे पतला है, ठीक है, पतला है, मोटा है, बड़ा छोटा, ये लेंस का जो क्षमता है प्राकृतिक रूप से जो है कैमरे का लेंस, हमारी आंखों का लेंस बदलता घटता है। और बिल्कुल देख पा रहे हो फोकस दूरी को क्या कर रहा है, यहाँ पे फोकस दूरी कम है, यहाँ पे फोकस दूरी ज्यादा है, ठीक है। ऐसे ही अवतल लेंस के लिए यहाँ पर फोकस दूरी कम है, यहाँ पर फोकस दूरी ज्यादा है। तो कैमरे में और हमारी आंखों में बिल्कुल वैसे ही होता है जैसे आप लोगों को यहाँ पे दिखाया गया है। उत्तल लेंस और अवतल लेंस हम लोगों ने पढ़ा है, तो ये जो है आप लोगों के बहुत ही इंपॉर्टेंट है अंतर, तो बिल्कुल आप चाहो तो स्क्रीनशॉट ले सकते हो। सारी चीजें मैंने आप लोगों को बता दी है, अभिसारी, अपसारी, किनारों से पतला, बीच में मोटा, जो भी है आप लोगों को देख करके लिख लेना है। कुल छह स्थितियां बनती है, कुल दो स्थितियां बनती है, तो बिल्कुल स्क्रीनशॉट ले सकते हो। सारा कुछ मैंने पढ़ाया हुआ है, पर आप लोगों के लिए एक कलेक्शन लेकर के मैं आ गई। प्रकाश का परावर्तन और अपवर्तन के लिए भी इसी प्रकार से आपको देखो डायग्राम बना दोगे तो अच्छा होगा। यहां पर भी डायग्राम बनाया है, अंतर पूछेगा, पूछेगा ही परीक्षा में, ये सवाल आएगा ही आएगा, ठीक है। तो जल्दी से स्क्रीनशॉट लेना, डायग्राम भी बनाना है, सब कुछ समझाया हुआ है मेरा, पढ़ के समझ में आ जाएगा। I hope कि आप लोगों ने फटाफट सारे स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, नहीं लिया तो वीडियो खत्म होने के बाद वीडियो रोक करके स्क्रीनशॉट ले लेना। बिल्कुल मैं साइड हो रही हूं, चाहो तो वीडियो रोक के स्क्रीनशॉट ले सकते हो।
अब आगे जो भी हम लोगों ने पढ़ा है इसके संबंधित हम लोग जल्दी से जो है यहाँ पर क्वेश्चंस कर लेते हैं। इन क्वेश्चंस को करने से पहले आप लोगों के लिए जल्दी से मैं यहाँ पर जो है एक वीडियो दिखा देती हूँ। बड़ा ही इंटरेस्टिंग वीडियो है। यहाँ पर जैसे हम लोगों ने दर्पण के लिए सीखा था वैसे ही हम लोग क्विक वीडियो यहाँ पर देखेंगे। ध्यान से देखना, यहाँ पर अलग-अलग प्रकार के लेंस आपको दिखाई देंगे और उन लेंस से जो है प्रकाशिक किरण मुख्य बिंदु से जो है मुख्य अक्ष से समानांतर आ रही है और कैसे मिल रही है। बहुत ही शॉर्ट वीडियो है और काफी लंबा समय हो चुका है, तो क्विकली आप लोगों को मैं ये वीडियो दिखा रही हूँ और देख सकते हो आसानी से। ये रहा लेंस, उत्तल लेंस, ये प्लेन आयताकार स्लैब, ये क्या है उत्तल, और ये जो है अवतल। बिल्कुल इस तरह से सारे अलग-अलग लेंस को यहाँ पर रख के आप लोगों को दिखाया जा रहा है कि किस तरह से जो प्रकाश की किरण जो है आ, मिल रही है, आयताकार स्लैब में अलग हो रहा है, ठीक है, और यहाँ पर जो है ये अवतल लेंस में फैल रहा है। तो I hope कि आप लोगों ने बिल्कुल अच्छे से देख लिया होगा। जल्दी से हम यहाँ पर जो है ये सवाल कर लेते हैं। सवाल में क्या पूछ रहा है कि किसी प्रतिबिंब का वास्तविक तथा समान साइज का प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए प्रतिबिंब को उत्तल लेंस के सामने कहां पर रखना है, कहां पर रखना है, जल्दी से बताओ फटाफट। लेंस के मुख्य फोकस पर रखेंगे, फोकस दूरी से दोगुनी पर रखेंगे, अनंत पर रखेंगे, लेंस के प्रकाशिक केंद्र तथा मुख्य फोकस पर। फटाफट सभी बच्चों के आंसर आ जाने चाहिए। तो भाई इसका आंसर होगा फोकस दूरी की दोगुनी दूरी पर रखना है। तो डिटेल नहीं एक्सप्लेन करूंगी, बहुत समय हो चुका है, खुद से करना होगा आपको, मैंने सारा कुछ समझा दिया है। डायग्राम में आप लोग देख सकते हो, यहां पर ये डायग्राम जो मैंने आप लोगों को बताया था, बिल्कुल यहां से आप लोगों को आंसर मिल जाएगा, तो देख लेना भाई। अगला सवाल है आप लोगों के सामने, अवतल लेंस के सामने रखी वस्तु का प्रतिबिंब सदैव कैसा होता है? मैंने पहले ही बताया था, हमेशा आभासी और सीधा होता है, जबकि उत्तल के केस में पांच बार हम लोगों को वास्तविक और उल्टा मिल रहा था, ठीक है, वास्तविक और उल्टा मिल रहा था और एक ही बार आभासी और सीधा मिल रहा था, पर जबकि अवतल के केस में हमको हर बार आभासी और सीधा ही मिल रहा था। उस लेंस की फोकस दूरी ज्ञात कीजिए जिसकी क्षमता माइनस दो माइनस दो डाईऑप्टर है, मतलब कि यहाँ पर आपको P का मान दिया हुआ है माइनस दो डाईऑप्टर, आपको निकालना क्या है, फोकस दूरी ज्ञात करना है। तो बिल्कुल यहां से आपको ज्ञात हो जाएगी एक बटे फोकस दूरी मीटर में, मीटर में और सेंटीमीटर में बस ध्यान रखना है आप लोगों को, और माइनस प्लस का ध्यान रखना है। तो यहां पर आप लोगों का जो आंसर आएगा बिल्कुल माइनस फिफ्टी सेंटीमीटर आएगा, और क्या आएगा, अवतल लेंस, क्योंकि माइनस में है मतलब कि क्या हो जाएगा, अवतल लेंस हो जाएगा, ठीक है। तो बिल्कुल इस तरह से हम लोगों ने जो है ऑब्जेक्टिव सवाल भी पूरे कर लिए, उत्तल लेंस अवतल लेंस भी खत्म कर लिया, प्रकाश का परावर्तन प्रकाश का अपवर्तन पूरा कर लिया। अगर कोई भी सवाल है तो सभी बच्चे कमेंट के माध्यम से पूछ सकते हैं। और बिल्कुल इसी के साथ आज के इस वीडियो को, इस लेक्चर को, इस One Shot को मैं समाप्त करती हूं। मिलते हैं हम अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बच्चों।